हेलो दोस्तों आज हम जिस्ट ड्रामा को एक्स्प्रेइन करने वाले ये एक हिस्टोरिकल ड्रामा है इसमें आपको कहानी दिखाए जाएगी इम्मॉर्टल गॉड और डेमन किंग की डाटर की लाव स्टोरी चलिए बिना किसी देर के कहानी को शुरू करते हैं कहानी की शुर और गॉड से वो लगवग लड़ाई को जीती चुके हैं लेकिन तभी यहां पर डेमन किंग की डाटर आती है इसका नाम सूजी है और यह इम्मॉर्टल गॉड नीलुन के वाइफ है कि हाँ पर वो अपने पावर्स का यूज करती है नीलुन उसे रुकने की कोश्चिश मे और अब कहानी कुछ साल आके आती है जहां पर एक लड़की को भागते हो दिखाया जाता है और कुछ लोग इसे भकर लेते हैं क्योंकि यह चोरी कर रही थी और इसे बोलते हैं कि आज तो तुम्हां सजा दे कर रहेंगे इसे इस तरह उपर लटका दिया जाता है टेवन ट दुनिया का दर्वासा बंदो गया था और सारे डेवन उसी में मर गये थे और लोग को बिस्वाश नहीं है कि आज भी इमोर्टल है लेकिन कुछ लोग मानते हैं कि इमोर्टल सांस भी है और यह लड़के हमारी फीमेल लीडिट चॉंग जी है यह भी इमोर्टल पर आने नहीं आया तो वह मान लेगी कि इमोर्टल से दुनिया में अब नहीं है और इधर इमोर्टल को दिखाया जाता है जो कि बात कर रहे होते हैं इनका नाम लूफ है है और यह इस ट्रामा के में लीड है और इसे चॉंग जी के आवाज आती है जो कि हल्प के लिए इमोर् गौड है अकर आप इमोर्टल गौड है तो क्या मेरी एक विश्पूरी कर सकते हैं लेकिन लूफ है उसके चोट को ठीक कर देते हैं और बोलते हैं कि तुम्हें आराम करना चाहिए और वह वहोश हो जाती है और यहां से वह चला जाता है और अगली सुबच चैंग जी कि आ लोग बापस आजाते हैं और वह इसे परिशान करने लगते हैं लेकिन चैंग जी मुलती है कि इमोर्टल कोड सच में है नोही कल उसे बचाया है तो यहां यह सब उसे माचने लगते हैं तभी यहां पर दुसरे कोड आते हैं जो कि चैंग जी को पास evil powers हैं, या immortal God, उसकी help करतीएُ, उसके सारे चोटे को ठीक कर देते हैं, और वो उसे बोलते हैं कि खुद पे कावजु रखो, बुराई के वारे में कभी मत सोचना, और वो बोलती है कि आप immortal God है और एक immortal God उसके हाथो ने एक power ही तुम ऐसा कर सकती है लेकिन इसके लिए तुम इम backup के लिए जो नहों मांटनें के ठेस्ट होता है उसे करना होका और मुझे लगते हैं तुम इसके लिए नहों मांटनेंश सब्सक्राइब कर सकती है जो एक पर कोई बात नहीं अगर तुम ऐसा कर सकती हो तो मैं तुमारे इसमें हल्प जरूर करूंगी और ये दोनों मिठाई खाने ही वाले होते हैं तब ही यहाँ पर वो लोग बापस आजाते हैं जो कि चंग जी को मरने वाले होते हैं लेकिन यहाँ पर चंग जी अपने हाथों को आगे करती हैं जिससे इसके अंदर पावर्स आजाते हैं और अपनी पावर्स यहाँ से वो उन कि अब मौंटन पे जाना ही होगा इंदर इम इवल्ट में दिखाया जाता है यहाँ रजद सबीड़ और यहाँ पर मुझे ऑर सब्सक्राबर के निकालना के बात चल रही होती हैं वो लुफई को बोलते हैं कि मुझे पता है तुम्हारा उससे close relation है पर अगर उसने गल्दी किया तो तुम्हें उससे सजा देनी होगी और चौंग जी अपने ज़ड़ी पर निकल जाती है वो नाहो मांटेंस की तरफ चल देती है यहां वो एक आदमी से पूछती है क्या यह नहों मांटेंस है लेकिन वो आदमी बोलता है क्या यह लड़की पागल हो गई है कोई भी मांटें नहीं है कि चेंग जी को समच में आता है कि ये मांटन सिर्फ उसे ही दिख रहा है और अब वो उस मांटन पे पहुचती है तो यहाँ पे बहुत सारी लोग होते हैं बहुत सारे स्टुडेंस हैं जो कि इम्मोर्टल टेस्ट देने के लिए ही आये हैं ये यहाँ के केंग का बेटा है यानि कि प्रेंस है जो कि इम्मोर्टल टेस्ट को देने आया है और यहाँ सब लोग चौंग जी को देखते हैं और चौंग जी की हालत देकर सब बोलते हैं क्या ये भी immortal का टेस्ट देने वाली है क्या ऐसी bigger लड़की immortal बनेगी तब उसका मज़ा कुराते हैं तो सौंग जी भी यहाँ सबको जवाब देती है immortal बनने के लिए हमें अमीर नहीं होना चाहिए बिल्कि हमारे दिल में अच्छाए होनी चाहिए और दयालुता तभी आपर एक औरलर की आती है तो ये दूसरे स्टेट के वैए यानि कि ये प्रेंस को पहले से ही जानती है तो यहाँ ये भी चॉंग जी का मिज़ा कुण खो राती है लेकिन चॉंग जी सबको बोलती है कि अब वो immortal चलूर बनेगी और यहाँ यह सब लोग बात करी रहे हो तो यह लेकि नहों माउंटेंस यहां से गायब हो जाता है तो चौंग जिन सब लोगों को बोलती है कि देखा आप लोगों की ऐसी बाते सुनकर तो नहों माउंटेंस खोदी गायब हो गया है तो प्रिंस चौंग जी को बोलता है अगर तुम्हें लगता है कि तुम इम्मोर्टल्स बन सकती हो तुम ये टेस्ट पार करके दिखाओं तुम बोलती बहुत हो चौंग जी को फिसे गसा आता है और तभी यहाँ पर एक ब्रेस आ जाता है और अब जितने भी इसे इमटल्स में सभी टेख और यहाँ यह सब बात कर रहे होते हैं कि जो भी बच्चे कर लेंगे और यहीं अब जो कि डैमन्स से पूरी दुनिया को बचाएंगी और अब यह सारे पार्टिसिपेंट्स प्रिस को पार कर चुके हैं यहां चैंग जी पानी में अपना हाट डालती है यहां जाते हैं और अब सब आगे का रास्ता देखते हैं यहां जगा जगा पर पथर होते हैं लेकिन यह स सब को इसी पर जड़कर आगे का रास्ता पार और अब सब आगे का रास्ता देखते हैं यहां जगा जगा पर पथर होते हैं लेकिन यह सभी हिल रहे होते हैं और सब को इसी पर जड़कर आगे का रास्ता पार करना है जो प्रिंस होता है सब यह पार्टिसिपेंट्स को बो को बोलती है कि तुम्हें इसके हल्प करने चाहिए क्योंकि इसे मेरे हाथों से तो बद्बू आती है और इदर इम्मोर्टल वर्ट में दिखाया जाता है जहां सभी गॉड्स बात कर रहे होते हैं चैंग जी प्रेंस और यह प्रेंसिस की तीनों जो कंटेस्टंट है कि तीनो स्ट्रॉंग है डेफिनिटली यह तीनों इस टेस्ट को पार कर लेंगे और उधर लीफए को भी देखते हैं वह चैंग जिसे इंप्रेंस होता है क्योंकि वह यहां सब की हल्प कर रही होती है और अब यह सब इसे पार कर लेते हैं और आगे का रास्ता शुरू होता है चान होती है वो टाइगर वहां से चला जाता है लेकिन यहां सभी को पैदा चलता है री चैन्ग जी के पास इवील प्रबर्स है और आव यहां इंस दिहां को बोलता है कि आप सब इम्र्टल हॉल में लाए चाहता है और यहां पर जो सीनियर कोड होते हैं वह बोलते हैं कि कोई भी मास्टर आप लोगों को अपना शिष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष से रोक लेते हैं और बोलते हैं तुम इम्मोर्टल बर्ड में नहीं सकती हो नहीं तुम मुझे आज ही निकाला जाएगा और तुम जहां रहती हूं औप पहुँचा दिया जाएगा तो चेंग जी जी बोलती है आप यह गलत कर रहे हैं मैंने तो यहां पर लूख़े आ जाते हैं वो चैंग जी को बचाते हैं और Senior God को बोलते हैं कि चैंग जी आज ततना मास्टर मानती है और लूफ ही यहां उसका हाथ पफगड़कर आपने पैलस में वह चेहं जी को कर अुग रोम दिखाए समय जिघ्ए सब्सक्राइब निक डरीट इसक तौन बात हीं कि तुम नहीं है तो अब वह बोलते हैं कि यानि कि सभसे बुद्धू स्टुडेंट मेरी ही है वो दूसरी बुक लाते हैं उसमें ड्रोइंग के जरीए है बताया गया है और चैंक जी को बोलते है कि जाकर इस बुक को ध्यान से पढ़ना शेंक जी पोलते हैं ठीक है मास्टर मैं इसे यहाँ एक मचली मिलती है वो सोचती है मुझे तो भोग लगी है क्यों ना इस मचली को पकाया जाए अब वह यहाँ पर किछ में धूर कुछ झूंत रही होती है और किछ दो तेर यहां आँ चैंग जी ने पुकशे छिवा शहें देखते कुछी इस में से अब आग लगाई था सक्वाज चीह आपी म가ल की अत्र विसक्था को चला दिया और यहां पर कच्छा भी फला दिया और यहां पर मास्टर चॉंग जी को काफी डाटते हैं तो को चॉंग जी मास्टर को सारी बोलती है और आप मास्टर से ब्रेफिंग मेथट सिखा रहे होते हैं लेकिन तब भी चॉंग जी का ध्यान नहीं होता है वो बस मास्टर को देखे तो मास्टर से बोलती है कि आप बहुत हैं समय मास्टर बोलते हैं तुम अभी चूटी बच्ची हो तो अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो और आप मास्टर धीरी धीरे उसे चूटी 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 चीरे सिखाते हैं लिखना से कैसे वैभार करना चाहिए यह सब किन चौंग जिए तो काफ़ी नॉट्टी है तो मास्टर को काफ़ी परेशान करती है और अब इसे तरह तीन साल पूरे हो जाते हैं और चैंग जी की लर्णिंग कम्पलीट हो चुकी है मास्टर यहां आथे तो दीख़ा है जो होता है कि चैंग जी ऑभी उतने हिसली शाटान है यह उस उसे रोक लेते हैं और उसे बोलते हैं कि अब तुम छोटी बच्ची नहीं हो नहीं हो हुँआरी लर्णिंग कम्प्लीट हो चुकी है और इधर दिखाया जाता है प्रेंस्स और उस प्रेंसस को वह दोनों फाइटिंग स्किल में काफी अच्छे हो चुके हैं यहां जो को भोलती है कि मैं थी साल से मैं पूरी तीज बोर रहे हूं मुझे इम्मोर्टल बॉल्ट में बागी सारी चीज़े देखनी है और मुझे उन स्थाइब ने मेरे साथ आये थे लेकिन शेसे तो चॉंग जी थोड़ी उतास हो जाती है। और इधर चॉंग जी पिना मास्टर को बताए, घुमते खुमते पहले से बाहर आ जाती है। तो मास्टर को प्रनाम कर थी और वहाँ प्रंसेस उसे बूलती है कि मुझे नहीं लगता कि तुम्हें कुछ भी सिखाया गया होगा इन तीन सालों में कि सारे स्टूडिन्स तो यहां हर साल एंसेस्टर के मंदर में पूजा के लिए आते थी लेकिन तुम्हारे मास्टर ने कभी भी तुम्हें यहां नहीं लाया तो मुझे नहीं लगता कि तुम्हें immortal बने की training भी दी गई होगी तुम्हें कुछ भी सिखाया गया होगा जिससे कि चैंग जी को बड़ा लगता है और आप चैंग जी दीखती है कि यह तो वही prince है शो की तलवारवासी का ध्यास कर रहा था वो अपनी powers को लर्ण कर रहा था तब है या चैंग जी आदी है और वो उसे बोल ती है क्या तुम वही prince हो प्रेंस उसे बोलता है तो तुम वही अगली लड़की हो जो की विशा मुझसे गुसे में बात करती थी और तुम तीन सालों तक बाहर क्यों नहीं आई पैलस से तो चौंग जी बोलती है मुझे नहीं पता मास्टर ने मुझे कभी बाहर नहीं आने दिया और अपनी फाइटिंग स्किल दिखाता है चौंग जी को चौंग जो से काफी इंप्रेस होती है लिए उसे बुरा भी लगता है क्योंकि उसे ये सब नहीं आता है प्रेंस उसे बोलता है कि आखिर मास्टर ने तुम्हें ये सब क्यों नहीं सिखाया और वो बोलता है कि मुझे तो मास्टर ने बहुत सारी पावर्स को उसकरना सिखाया वो अपनी तलवार पे खाड़ा हो गया था और वो चंग जी को बलाता है ओर अब वो उसे बोलता है कि चलो मैं तुम्हें पूरा इमोर्टर बर्ल खुमाता हूँ और तुम्हें पता है यहाँ पे जो Jisoo Mountain है वो सबसे ज़ादा famous है तो मैं तुम्हें वहाँ लेकर चलता हूँ शांग जैसे बूलती है तो तुम उर भे सकते हो और प्रेंस उसे बोलता है कि आखिर मास्टर ने तुम्हें उड़ना भी नहीं सिखाया और अब ये दोनों इंच्वाई करते हैं और अब ये दोनों जीसे मांटर पर पहुचते हैं प्रेंस उसे बोलता है यहां कि जो फ्रूट्स होते हैं बहुत ही मीठे होते हैं चौंग जी यह सब देकर काफी खुश थी और जैसा कि उठोड़ी नॉटी है वो बिना बताई ही फ्रूट को तोड़ लेती है प्रेस उसे रुकना चाहता था तब यहां पर गार्स आ जाते हैं और बोलते हैं कौन है यहां पर प्रेस यहां चौंग चौंग जी चुपा必धा है कार्स चले जाते हैं और पर परेस चौंग जी को डूट को ना पताया इस हुना मास्टि ने यह नहीं बताया धे लह dua通ुट मेरे में नहीं होता तोम आज भी वह बाले में नहीं पंदा था और बीक्राइच फूब्कल ही ओश जां मैंने प्रिंस के सामने से तोड़ा था और मुझे इस बारे में नहीं पता था प्रिंसस बोलती कि अब तो तुम्हें सजा मिलनी चाहिए पर तो मैं मास्टर के सामने लेकर चाहूंगी और तब यहां मास्टर आ जाते हैं और यह डाटते हैं चौंग जी को बिना बताया फ्रूर तोड़ने के लिए लेकिन प्रिंस मास्टर को बताते हैं कि चौंग जी को इस बारे में नहीं पता था मास्टर उसे माफ करते हैं तो प्रिंसस को बोलते हैं और प्रेस पिना कोछ कर यहाँ से चला जाताई यजि मास्टर को बोलती है कि इसमास्टर मुझे माफ कर दीजिए सच में मुझे इस बारे में नहीं पता था तो अब यहां मास्टर में सोचय होते हैं काकी लुफए ने चॉंग्जी को इतनी छोटी-छोटी बातों के पारे में भी क्यूं नहीं बताया और अप मास्टर उसे Immortals Temple में लेकर जाते हैं यहां वो चैंग्जी को बता दी हैं यहां वो चैंग्जी को एक सिल्ग दिखाते हैं वो बोलते हैं एक Demon King का अंश है अगर इस पर किसी डेमन का ब्लड चला जाएगा जितने भी डेमन्स हैं वो सभी जिन्दा हो जाएगे और उनकी पावर्स बहुत जादा बढ़ जाएगी चैंग जिससे डर जाती है लेकिन मास्टर से बोलते हैं तो जिन्दा मत करो और ये जो सेल्ड है वो चैंग जी से अट्रेक्ट हो रही होती है और चैंग जी लूफे के सामने होती है और वो मास्टर को स्वरी बोल रही होती है तो कि उन्हें पता चल गए होता है कि चंग से बिना बताय पहले से बाहर गई है मास्टर को बोलती है कि मैं आपसे प्रामिस करती हूँ कि आपको बिना बताय दुबारा कभी नहीं जाओंगी और मास्टर यहाप एक इगट स्वेश्स होते हैं चंग जी को देदे हैं मास्टर को यह बहुत आचा लगता है लेकिन उसके फेस पे लगा होता है तो मास्टर से साफ करते हैं तो बिलकुल चुड़ी बच्ची ही हो चौंग जी यहां सुई हो दी है लेकिन उसे बहुत ही बुरे सपने आ रहे थे वो डेमुंस को देख्ती है और आप नेक्स मॉर्निंग प्रिंस और प्रिंस को दिखाया जाता है जो, कि दोनों प्यातवित अभ्यास कर रहे होते हैं। जो प्रंसिस होती है वो प्रंस को हराने वाली होती है। प्रंस उसे हरा देता है। तो प्रंस उससे बोल दी है, आखर तुम चूंवादि को कल क्यू실 कर गए थे। हुए उसके इतनी कि युए है कि इसके बज़े से तुम्हें इतनी पइनिश्मेनट मिली कि प्रफ़़ता है में इसनिकी पॉत बहु आज है कि उसके सता समय ने हैं कि अभी तक नहीं सिखाया है तो प्रंसे को तो मैं क्या पोलता है है नहीं तुमने उसे fighting skills लगाया दो चाहिए तो सकी सेफटी के- मैं हमेशा उसके साथ रहूंगा सकी तो इसने इन पावर्स की ज़रुत नहीं है इदर चांगसी को दीखते हैं को गूम रही होती यह अब ऐसके सामने एक बड़ा सा लायन आजाता है वो उसपर हमला करने वाला होता है और च报द सी भी उसे मारने वाली होती है लेकिन उसे यॉदर आता है कि मास्टर नससे सिखाया था जो वो कभी भी किसी को हाम नहीं कर सकती है तो वो बस वहीं पे रुक जाती है के साथ होते हैं और उसे बताते हैं कि अभी जो कुछ भी हुआ है तुम किन सिन बोलते हैं यह वागी में चौंग सी तुम्हें एक अच्छे मास्टर मिले हैं भले इनोंने तुम्हें मैस्किल फार्मर्स को युज़ करना ना सिखाया हो लेकिन खुद पर कैसे कंच्रोल रखा जाए यह तुम्हें वक्षो भी बताया है और यहां पर मास्टर श्रंग जी को परमिशन दे देते हैं कि वह इम्मर्टल बर्ट में कहीं भी आ जा सकती है उसे आप बस पैलस में नहीं रहना होगा और अभी धर श्रंग जी को दिखते हैं जो कि थोड़ी उदास होती है और सबसे जरूरी आप तो सबको बचाते हैं पर मैं आपको बचाना चाहती हूं अगर आपके कभी कोई प्रॉब्लम आए तो मैं नहीं चाहती है अगर आपके कोई मुसीवत आए तो मैं बस देखती रह जाऊं तो मास्टर से बोलते हैं मैं हमिशा तुम्हारे साथ हूं तो त से छोड़कर वो इम्मोर्टल बोल्ट में आ गई है वो से मिलना चाहती है वो जाना चाहती है कि उसकी फ्रेंड अप कैसी है और दिखाया जाता है कि कुछ इम्मोर्टल एक टीमन को रोकने की कोशिश कर जाए और आप देखते हैं कि मास्टर और चौंग सी धरती पर आच तब यहांपर कुछ लोग एक लेडी को परिशान कर रहे होते हैं तो चौंग जी उन लोगों को रोकती है और यहां मास्टर अपनी पावर्स को यूज करते हैं और उन लोगों को पनिश करते हैं और चौंग सी अस लेडी को बोलती है कि आपका चेहरा लगता है मैंने पहल लेते हैं और वो उसके पीछे जाते हैं तो चौंग जी भी अब मास्टर के पीछे चली जाती है और यह देमन हार जाता तो यहां से भाग जाता है और मास्टर लूफे को देखते हैं जो की सीनियर गौट और किंस्शिन को बताते हैं यहां जो ने वैंसे को देखा था यहां जो सीनियर गौट होते हैं वो परिख्षान हो जाते हैं और वो मास्टर लूफे को बोलते हैं कि शायद वो चौंग जी को यहां से लेसाने आया था वो अंदर आती है और Senior God को बोलते है कि नहीं मैं अपने Master को छोड़कर कहीं नहीं जाओंगी और मैं कभी भी किसी को नुकसान नहीं पहुचाती हूँ तो आप मुझे कैसे निकाल सकते हैं और मास्टर को बोलते हैं कि मैं आपको छोड़कर नहीं जाओंगी तो सीनियर गॉट कुसा हो जाते हैं और वो किंस्टिन के साथ चले चाते हैं और चौंग से मास्टर से माफी मांगती है बीच में इंटरप्ट करने के लिए और वो मास्टर को बोल दिये तो अपने फ्रेंड को ढूटने के लिए दुवारा जाना चाती है यहां मास्टर उसे एक स्टोन देते हैं और बोलते हैं कि यह मेस्कल स्टोन है तुम हमेशा इससे पने पास रखना तुम कहीं भी रोगी तो इससे मुझे पता चल जाएगा और वो उसे मॉर्टल बर्ड यानि के धरते पर आने के परमिशन दे देते हैं और अब इधर डीमन बर्ड में दिखाया जाता है यह डीमन किंग है और यह वांजी है डीमन किंग वांजी को बोलता है तुम डीमन दो बन गए हो लेकिन पूरी तरह से नहीं और अब कहानी तीन साल पीछे दिखाया जाती है जहां immortal world में नीलून की जो तलवार है उसे पाने के लिए demons ने अटेक किया था जहां पे सबी immortal स्कायल थे और जो वांजी है वो भी एक immortal ही था और उस वक्त उसका नाम बूफे था और senior court में उसे तलवार बचाने के जिम्मेदारी दी थी उसने तलवार को बचा भी लिया था डीमन से फाइट करके लेकिन जो डीमन किंग था उसने उसकी वाइफ केरन को कैप्चर में लिया हुआ था और उसके पास उतने पाबर्स नहीं थी कि वो diamond king से fight कर सके लेकिन उसके पास nylon की तलवार थी इसमें बहुत सारे demons powers और अब उसके पास सर्फ एक रास्ता बचा था कि वो nylon की तलवार का use करे लेकिन जो सके wife हो थी वो उसे ऐसा करने से रोप दिये क्योंकि एक वार अगर उसने निलुन की तलवार का यूस कर लिया तलवार की जितनी भी इवल पावर्स है वो उसे पसेस्स कर लेंगी वो पावर्स उसे अपने कब से मिले लेगी और वो चाहकर भी वो भी एक डीमन बन जाएगा लेकिन वो अपनी वाइफ को बचाने के लिए निलुन की तलवार का यूस करता है जिससे उसके पास बहुत सारी पावर्स आजाती है और यहां वो डीमन किंग से फाइट करता है और वो अपनी वाइफ की रान को तो बचा लेता है और यहां में पता चलता है कि जो वाइफ हूँ था वो मास्टर लूफ है का सबसे अच्छा दोस्त था और शायद यही बज़ा थी कि उसने चौंग जी को हाम नहीं एक दीमन है और अब इदर मास्टर लूफ है और चौंग जी को देखते है चौंग से यहां थोड़ी अफसेट होती है क्योंकि वो अपनी फ्रेंड को नहीं धुन पाई है अब तक और अब मास्टर बोल दे तुम्हें भूख लगी होगी लिकिन इनके पास तो पैसे है नहीं तो चौंग जी यहां कुछ दुकान दारों की हेल्प कर दी है उनका समान बीचने में और इस तरह वो मास्टर के लिए खाना ले आती है तब ही यहां पर एक पीकर आ जाता है तो चौंग जी उसे वो खाना दे देती है लेकिन उसे याद आता है यह तो वही आदमी है चौकि हमेशा उसे परिशान करता था और वो आपमी भी आप चौंग सी को पहचान लेता है और चौंग जी से पुछती है कि क्या तुमने मेरी फ्रेंड को देखा है मैं चौंग सी को बहुत टाइम से जून रही हूँ पर मैं उससे नहीं मिल पाई हूँ चौंग सी को पता चलता है कि ऊसकी मौत हो चुकी है और अब जॉनक होने की वज़े से नहीं पहचान पाई और यहां काऊनर बताता है ओम उसे ज़वरदशती साधी करने के लिएं परिशान कर रहा था जब गौन्ग सी ने मना किया तो उसने उससे मार दी चौंगसी अपनी फ्रेंड के मौट से काफी दुखी होती है वो बस रोई जा रही होती है अभी वहाँ पर वो आदमी आ जाता है उसने कौंगसी को मारा है पर यहाँ चौंगसी खुत पर कंच्रोल नहीं कर पाती है और वो उस आदमी को बहुत बीटती है वो अपनी पाबर से उसे परिश कर रही होती है लेकिन मास्टर उसे रोक लेते है और अब वो बेकर चौंगसी को उसकी फ्रेंड का घर दिखाता है और यहाँ पर चौंगसी अपनी दोस को बहुत मिस करती है वो मास्टर को बोलती है कि अगर कल वो ज्रंक ना होती तो शायद उसकी दोस्त बच जाती उसकी जान ना जाती लेकिन मास्टर से बोलते कि इसमें तुम्हारी गलती नहीं है यह उसका भागे था पर तुम्हारी फ्रेंड हवेशा तुम्हें खुश देखना चाहती है तो तुम रोना बंद करो मास्टर से गले लगाते हैं और अब यह दोनों जा रहे होते हैं तो यहाँ एक लेड़ी अपनी डाटर को परिशान कर रही हूँ वो अपनी डाटर को बेचने जा रही होती है मास्टर उससे रोकते हैं यहां पताचलता है कि यह लिडी उस लड़की की स्टेप मादर ईड Обस्ट यहां था कूसा लडहएं के इस फालाती थे δсьकर स्वादर की मौथ चलाई उगहाई थो चांगसी को भी बोलती है कि प्लीज मुझे अपने साथ ले चलो चांगसी भी मास्टर को बोलती है कि हम इसके हल्प करनी चाहिए लेकिन मास्टर बोलती है कि यहलर की बहुत ही चालाक है हमें इसके जितनी हल्प करनी चाहिए थे उतनी हमने कर दी है और फिर भी चांगसी मास काफी खुश होती है और मास्टर चैंगजी को बोलते हैं तुम यहां घूम सकती हो कहीं और अब इससे लड़की दिखाया जाता है जिसे कि मास्टर चैंगजी के कहने पर इमर्टर बॉट में लेकर रहा है यह जाओ हौँ है योकि कुलून का प्रिंस है यह कुलून केंग के बेटे यह इक इमर्टर इसके पास भी बहुत सारी पावर से ने के लिए बहुत ही शरार दी है और यह सवसे शराट करता है आये तेंश्रूआ से फ्लर्ट कर रहा था तव ही यहां पर चॉंग सी आ जाती है जो कि उससे रोक लेती है बोलती है मेरी दोस्त से तुर रहना त किस्टूडेंट तो जाहों बूलता है तो तुम वहीं स्टूडेंट हूं जिसे कि उसके मास्टर ने अब तक कुछ भी नहीं सिखाया है और इसे चौंग जी को से गुशा भी आता है और अपिस चाहब बोलता है यगर मैं दोट्स को छोड़ रहा हूं तो तुम्हें मेरे सास चलना होगा औरहा हो चौंग जीको लेकर चला जाता है औरहा भी और यहां वह चौंग फोरा वैलेस दिखा था करूंग भी भी तो तो नहीं डवीपने मैस्टर से नहीं शीकायत near और मैं उनसे बहुत आरी मेसकल स्केल्स सीखूंगी और तुम्हें दिखाऊंगे कि मैं कितीग पावरफुल हूँ तो प्रस जाओ बोलते हैं कि ना तो तुम्हारे पास कोई मेसकल पावर्स हैं नहीं तुम तेर सकती हो और तुम्हारा नाम भी कुछ खास नहीं है तुम्हारा फेस बहुत सुन्दर है तो क्यों ना तो मुझसे शादी कर लो तो मैं तुम्हें सबसे बचाऊंगा और मैं तुम्हें अपनी मेसकल पावर्स पे सिखाऊंगा तो चैंग जी उसे बोलती है अपनी बखवास बंद करो तब ही यहां पर और अब चैंग सी बोलती है मैं जारी हुए सब मास्टर को बताने तो प्लस चाओ बोलता है कि रुख जाओ तो चैंग सी बोलती है अगर तुम मुझे पनी पावर्स दिखाओ तो मैं यह मास्टर को नहीं बताऊंगी अब वो अपनी मेडिटेशन सुरू करता है और जैसा कि चैंग सी बहुत ही सरारती है तो यहां वो उसकी पीट पर ट्रटल का डिसाइन बना देती है तो यहां पर तुम दोनों का अंदर बुलाया जा रहा है तो चैंग सी यहां मास्टर को बोलती है कि प्रस चाओ अपसे मिलने यहां आया था अगर आप इससे मिलना नहीं चाहते है तो मैं इसे यहां से भगा देती हूं और यहां इन दोनों की फाइट चली रही हुती है तो मास्टर बो तूम दोस्ट बना सकती हो और आफ जोलती है सब बिल्कुल चाप चाप की है तूम आस्टर को बिपाक्षा मास्टर को कोई बुलाता है तो नहीं जाना पड़ता है बोलती है अब चले जांगे तो मुझे यह dvd लेकिन मास्टर बोलते हैं यहां बहुत से लोग हैं तो तुम आराम से इंचुई करो मास्टर के चाहते हैं यहां बहुत सारी लड़के आ जाती हैं और यह सब चंगसे से भात कर रहे होते हैं और देखते हैं कि एक लेडी जिसे मास्टर साइथ पहले से ही जानते हैं को बोलती है कि मशधें प्रह सकते हुँआ है कि मैप को पसंद करतीं आप मास्टर से शादी नहीं कर सकतीं तो जांग से बलते है कि मैं मास्टर के स्टिट हीुअग करेंगे कि मैं भी छोटी हूं लेकिन इतना तो मैं भी दानती हूं कि मास्टर कैसी इसे श्रादी करेंगे सी लेटी जिसके पास पाउट सारी क्वालिटीस 26搭ी संधर हो और भाइस लेकिन मुझे नहीं लगता है कि आप इन सब में से हैं और यहां पर बाकी लोग आ जाते हैं और वो लेडी कुसा कर चली जाती है और एक इमर्टल मास्टर को यहां बोलते हैं आपके डिसाइबल यानि कि आपके स्टुडेंटों वो अथी अच्छे से सबको जवाब देती है और अब यह दोनों दुवारा खाना शुरू करते हैं तब ही यहां पर खोलीन किंगे सन यानि की प्रंस चाओ यहां पर आता है और यहां पर वो चंगसी को भी देखता है तो वो चंगसी को हाय करता है वो चंगसी को बोलता है तुम मेरे साथ चलो लेकिन चंगसी से मना कर वह बोलता है अब तो मेरी लीडी हो चौंग से बोलती है कौन है तुम्हारी लीडी तो प्रशाक उसके फादर बुलाते हैं और यह अपने फादर को ग्रीट करता है और जैसे वह नीचे चुपता है तब उसके पीट पर बना टर्टल देख रहे होते हैं और सब यहां बहुत की अपने संको बाट देख बोलते हैं यहां कैसे आया जाता है और वह सुचता है कि आखी क्या हो गया वह दिखता कि चौंग से काफी हस रही है तो उसे याद आता कि चौंग ची पीट पर कुछ बना रही थी अरब मास्टर को भी समझ में आजाता है कि चौंग सी की नहीं कि मेरे स्टुडेंट थोड़ी से नौटी है तो उसे माफ कर दीजिए लेकिन जो कोलोन कींग हो थे वो बोलते हैं मेरा वेटा थोड़ा बदमाश है इसलिए चौंग जी ने उसे सवक सिखाया होगा चौंग जी ही है जो इसे सुधार सकती है तो यह प्रस जाओ बोलते हैं त इसलिए इसके मुझें करवानी हैं और चौंग जी माश्टर को बोलते हैं कि मुझे शादी नहीं करनी तो मास्टर से बोलते कोई भी तुम्हें फ़ोर्स नहीं करेगा तो आप परह जाओ जाओ बुढ़ते हैं जाओ को बहुत डाटते हैं और दबी यह एक लेडी आ दिया इसका नाम siya heya ли SpaceX को समझा ती मास्टर रूनियसा क्यों किया है और हमें बड़ा चलता है कि इस मेश जाओ करती इसे मास्टर फैक Designer की इंटेडूश करवाते हैं रहे हैं यहाँ फार्स विह होंगी और आप यहाँ पे सबमें बना रहे होते हैं द्रीन इस करनें का और सब बोलते हैं, जो किरान है वो उसरे शादी करने वाली है किरान था है वांज इनॉसें जो कि वांजी के लिए इम्मोर्टल बॉल्ड से तो आप से जैन को खतरा था तौ यहां पर चॉंगजी इस सबको बोलती है कि नहीं आ ऐसा नहीं कर सकते क्यान तो आप कैसे झाद सकते हैं और यहां जाहं से उसकी बात इसलिकर्टी और मास्टर भी तो यहां कुछे मारी टैट तु में कैसे बोल सकती हो तुम सिर्फ एक स्टुडेंट हो तो आप मास्टर चांग जी का डिफेंड करते हैं और बोलते हैं कि मेरे डिस्टाइफल ना बिलकुस सही कहा है तो भी हाँ बाकी इम्मोर्टल चांग जी को बोलते हैं तुम तो एक इवल ब्रित के साथ पैदा हुई हो तो चांग जी मास्टर को बोलती है क्या मैंने सही किया था ये बोलकर तभी यहाँ पर जाउंजी आजाती है जो कि चांग जी को बोलती है तुमने बिलकुल सही किया और मास्टर चांग जी को जाने को कहते हैं और अब यह दोनों वात करते हैं चांग जी मास्टर लुफे को ब तो यहां उसे माफिय मागती है तो जाउंजी मास्टर को बोलती है मैं इसे नहीं पहचानती हूं उसे इंट्रिड्यूस कर वाद है और बोलते हैं कि इसे मेडिसन के बारे में बहुत नौलेस है अगर तुम इसे अपनी डिसाइपल बिना हो तो यह तुमसे काफी कुछ सिखे को बोलती है मुझे कोई पसंदी करता प्रीस आप मुझे अपनी डिसाइपल बना ले तो वह उसे लेकर यहां से चली जाती है यानि कि तिल्शुआ अब उनकी डिसाइपल है और अधर को देखते हैं जो कि प्रसचा को काफी डाटते हैं कि उनके वज़े से अज सब के सामन मास्टर लूफिय ने इनकार किया लेकिन प्रस जाओ तो बूलते हैं मैं तो शादे सर्फ चौंकसी से ही करूंगा तो यह उसे डाटते और चले जाते हैं और आप मास्टर आदे दिखते हैं कि चौंकसी तह्याँ सजी होती है तो इसने पेपर में यहाँ ठटल बनाए है औ मास्टर से बोलते हैं कि तुम ये पहले बोलना बंद करो चाउंजी कि तुम्हें रूम में ही रहना होगा वरना वहूर ते तुम्हें हमेशा परिशान करेगा और अब इधर दिखाया जाता है डेमन वांसी को वो किरान को बोलता है कि तुम प्लीज मेरे साथ चलो लेकिन किरान मना कर दीती है और बोलती हम दोनों अलग है मैं एक इमोर्टल हूun और तुम एक डेमन हूँ मैं तुमारे साथ नहीं जा सकती और वो चला जाता है और यहां का फिरान काफे सैड होती है वो याद करती है कि टाइम था जब वांजी वाइफ हूं था उसने सौड को डेमन से बचाया था लेकिन जब से उस सौड ने उस से पसेस किया है वो एक टीमन बन गया और अब इदा है तेंश्वा को देखते हैं चुक्छे मास्टर को बोलती है कि प्लीस आप मुझे अपने डिसाइपल बना ले मैं आपको अपना मास्टर बानती हूं मैं में इस चांग्जी के साथ नहीं चाना चाहती है मैं चांग्जी से अच्छी स्टुडेंट बनूंगी मैं अच्छा करूंगी लेकिन मास्टर यहां उसे डाटते और बोलते हैं कि मैं सिर्फ एक ही स्टुडेंट को रख सकता हूं वह चौंग्जी है तो तेंश्वा हैं मास्टर को बोलती तो अपने मुझे क्यों बचाया और आखिर आप मु चौंग्जी को दुवारा परिशान करने के लिए आच चुका है तो चौंग्जी बोलते कि मैं मास्टर को बलाऊंगी अगर तुमने मुझे परिशान किया तो लेकिन प्रिस जाओ बोलते हैं कि मास्टर तो बाहर गया है और आव इन दोरों की नोगजक्स शुरू हो जाती इन अ़िप्र को चौंग्जी की आवास को बन कर देते हैं तो चौंग्जी यहाँ रोने ही लगती थी लेकिना वह चिला कर माश्र को बलाती है और अब वह से बोलते हैं और शादी तो तो मेरे फादर भी मान गये आग पस्तुमने किया था उस impost तो बदल मैं लेकरी रहूं वो किरान का हाथ पकरता और बोलता है मेरे साथ चलो लेकिन कि लान उसे मना करती है और जैसे यह दोनों बाहर आते हैं पर सभी यहां बिठा कर चले जाते हैं और यह भी वांजी किरान को बोलता है तुम मेरे साथ आखिर क्यों रही चलना चाहती और उस लूफ है को तो मैं सबक सिखाऊंगा अज उसकी बज़े से तुम्हारे जान खत्रे में थी लेकिन किरान उसे रोकती है और बोलती है मैं रही चाहती तो उस पर हमला करता है और तब यहां पर मास्टर लूफे आ जाते हैं जो कि चाहल देखते हैं और अब यहां दुवारा वांजी और मास्टर लूफे के विच फाइट होती है और वांजी यहां से भाग जाता है और तब यहां पर वांजी लोग आ जाते हैं प्रेस चाह च कि कैसी मास्टर को बोलते हैं कैसी है मास्टर वोलता है क्या है ठीक है और मस्टर उसका चैक अपर लीकर आया था लेकिन मस्टर दूनों ही बच्चे हैं जिनसेन है और यह चौंग सी को बताती है कि इसे मास्टर लूफई ने चौंग सी का ध्यान रखने के लिए यहां रखा है यह भी एक इम्मोर्टल ही है और अब इधर देखते हैं डैवन किंग को इसका नाम वांग्यू है जो कि किरान और वांजी को बोलता है अब तुम दोन है कि कितने शर्म की बात है तुम जैवन से फाइट नहीं कर पाई बलकि घायल हो गई और आंग्यूमेंट बढ़ जाता है इन दोरों के विच फायद होती है लेकिन चौंग सी प्रिंसस के डेक पे तलवार रखती है अब बताओ कौन जीता प्रिंसस से बोलती है मुझे छो करना मुझे आता तो शायद मैं वांग सी से फाइट करती और अब यहां मास्टर चौंग सी को अपने सारे वेपेस दिखाते हैं और बहुत ही पावरफुल और चौंग सी को बोलते हैं कि तुम इनमें से कोई एक अपने लिए चुन सकती हो और चौंग सी यहां पर एक इनको अच्छे से यूज़ करना सीख रही है और देखते हैं कि मास्टर कर सकता हूं पर फिर भी जब मैं उसके साथ ना रहा हूं तो उसे अपनी सीफटी खुद करनी होगी और आप यहां चौंग सी मास्टर के लिए केक बना कर लाती है और वो मास्टर को बोलती है कि आप प्लीस से टेस्ट करें बताया कैसा बना है मास्टर से टेस्ट करते है और इसका टेस्ट काफे बुरा होता है लेकिन वह चौंग सी को बोलते है कि इसका टेस्ट अच्छा है और चौंग सी टेस्ट करके देखती है तो इसका टेस्ट तो बहुत बुरा होता है तो वह मास्टर को बोलते है प्लीस आप इसे रखते लेकिन मास्टर उसे नहीं रखते हैं वो बोलते हैं मैंसे खालूंगा अब चौंग जी है मास्टर को रोखना का कोसिश कर रही होती है और ये दोडों काफी क्लोस होते हैं तो मास्टर उसे वो केक कापीस दे देते हैं यहां यह दोरों काफी अकवच फिल कर रहे होता है और अब चौंग्जी यहां सुई होती है तो मास्टर देखते हैं चौंग्जी सुई हुई बूल रही होती है कि मास्टर मैं एक दिन आपके लिए बहुत अच्छा केक बनाऊंगी मास्टर स्मैल करते है मास्टर लूफे को बोलते हैं कि हम वांजी को नहीं रुख सकते है उसके पास नीलून की तलवार है चब तक कि वो तलवार उससे अलग नहीं होती उसे कोई नहीं हरा सकता और अब यहां यह दुवारा से प्लैन बनाते है और इधर आप देखते है कि किरान को Immortals ने capture में लिया हुआ है और यहाँ Immortals किरान को बोलते हैं कि तुम हमें बता दो कि वैंजी कहां है तो किरान बोलती है आप लोग ऐसा कैसे कर सकते हैं मैं एक Immortals हूँ और आप लोग ने मुझे क्यों कैथ किया है तो बागी मोटल्स बोलते तुम तो बस एक जर्या हो वैंजी तेक पहुचने का और अभी हाँ किरान लूफे को बोल दिये कि तुम कैसे इमोटल हो जो कि अपने फ्रेंड को ही एक जैमन बनने से नहीं रुक पाए अगर उस दिन तुम लोगों ने उन डेमन से फाइट क्या होता तो वाइफू को बचाने के लिए उस तलवार की जरुवत ना पड़ती और ना ही वो वाइफू से वैंजी बनता और तब ही आपर वैंसी आजाता है चोंकि यहां सब पर हमला करता है और यहां से किरान को लेकर चला जाता है कि तुम मुझे नहीं रουक सकते हो और दे ⑤ज चونंगसी को देखते हैं जो की मासटर का वेट कर रही होते है है और कि मास्टर ने उसे क्या कहा था जाने से पहले मास्टर ने उसे एक मैस कल पावर दी ता कि वो खुद को सेफ रख सके और यहां चौंगजी को याद आता है जब वह वेगर थी तब एक इमोर्टल ने उसे पावर्स दी थी खुद के सेफटी के लिए जो कि वाइफ हुई था पर उसे अब तक इस वारे में नहीं पता है कि वो वेंजी ही है और मास्टर ने उसे बताते हैं कि वेंजी पहले इमोर्टल था पर अब वो एक डीवन बच चुका है उसकी वज़ए से थीन हजार इमोर्टल की मौत हुई है इसलिए उसे सजा मिलना बहुत ही ज़रूरी है और चौंगसी को बोलते हैं कि अपना ध्यान रखना और मेरा वेट करना में जल्दी आ जाओंगा और याद जन से चौंगसी को बताती है कि डिवा डिसाइबल्स के एक टीम सीसो मांटेन पे जा रही है तो अब वो प्रिंस से मिलती है और यहां वो प्रिंस को कंवेंस कर ल हरे डुब काफी ख़श हो चाथी हैं और अब यह सब जा रहे हुते हैं तो और चांगसी को बोलते हैं तो मेरी हो तो चौंगसी बोलती है कौन तुमारी है और यहां इन दोनों की नोक्षक चलती ही रहती है तो सब लोग यहां रुक जाते हैं और आप चौंगसी प्रिंस के पास जाती है और बोलती है कि यह आप मुझे परिशान कर रहा है और यहाप प्रिस को पता है कि यह कुलून केंग का सन प्रिस जाओ है इसलिए वो बस उसे पुछता है कि आप चौंगसी को परिशान क्यों कर रहे हैं तो आप प्रिस जाओ बूलते कि मैं इसे जानता हूँ और मैं बस इसके साथ मज़ा कर जहा था और प्रस जाओ बोलते हैं कि मैं भी तुम लोगों के साथ चलने वाला हूँ और अब यहाँ प्रस जाओ दुवारा चौंगसी को परिशान कर जा है वो चौंगसी को बोलता है मुझ तुम्हे पता है मैंने तुम्हे कितना मेस किया अब तुम मेरी लेडी हो और मैं तुम शेह साधी करोंगा तो जिंजरिया प्रस जाओ को बोलती है तुम तो सबसे यही कहते हो सबको यहाँ पता है कि तुम सभी फीमेल्स के साथ फ्लर्ट करते हो तो प्रस जाओ बोलता है कि नहीं वो सब तो मेरी सिस्टर से हैं मैं सिर्फ चौंगसी को पसंद करता हूँ और यहाँ प्रिंस देखता है कि चौंगसी को परिशान कर रहा है वो चौंगसी को वहाँ से उठाता है और चौंगसी प्रिंस को बोलती है प्रिंस जाओ मुझे बस परिशान कर रहा है मेरी हेल्फ करो तो प्रिंस प्रिंस जाओ को बोलता है कि बहुत सारी फिमल्स डिसाइपल आपको ढून रही है और अब यहां से प्रिंस जाओ चले जाता है और सब को यहां आप रूम दिया जाता है प्रिंस जाओ बोलते हैं मुझे चौंगसी के पास वाला रूम चाहिए लेकिन यहाप प्रेंस ने प्रेंस जाओ को बोला कि आप मेरे साथ मेरे रूम में रहने वाले हैं जो कि चौंक से की रूम से काफी दूर है जिसे कि चौंक से काफी खुश होती है अब यह सब यहाँ घूम रहे होते हैं और इतर मास्टर लूफे को देखते हैं आज़ों के अपने मन में बोल रहे होते हैं कि वो वांसी को धूणक लेंगे और उसे इविल सोड की पायर से आजात करएंगे दुवारा वो अपने दोस्ट को लें आएंगे। ठोल्व परनिख चांट धार एहां तो यहां पर परणिश को यहां पर पसंद नहीं आ रहा चादी क्यों करना चाहते हूं और यह तुम से चादी क्यों करें और रहसी इस निए मैं इसे स्भावार इसे मुझे करना चाहता हूं और में चाहते हैं करता कि यह सोचती है और इन दोनों के वीच आर्गियूमेंट हो रहा था, तो यहां पर जिंग जिंग प्रेंसे को बोलती है, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि ये दोनों ही चौंग सी को पसंद करते हैं, जिससे सुनकर प्रेंसे को काफे गुस्सा आ जाता, वो चौंग सी को बोलती है, तुम किस प्रेंसेस को बोलती है अखिर तुम भी उसे पसंद करने लगे हो और यहां चौंक्सी को पाफे हैं को ना देती हैं और अगली सूब अठागर बाना देती है तो यह दो consistency को जरूर दे верх उससें से उसस्ता ही माफिय मांगनी को कम सी कम ten उससे ख tenant 2 और अवां पर जबते हैं तो अब प्रेंसेस चॉंग्सी को बोलती है कि मुझसे माफी मागो लेकिन चॉंग्सी बोलती है कि मैंने कुछ कलते हैं किया तुमने भी तो कल मुझे उतना कुछ सुना दिया था तो ये तुमारा सबक है तो अब इन दोनों के वीच में fight शुरू हो जाती है और याओ अप प्रस इस काफे गुसे में थी वो चॉंग जी को hurt करती है जो भी आप प्रस जाओ उसे रोकते हैं और चॉंग जी के साथ fight करने लगते हैं यहाप यह प्रेंस इस सब को रोकता है और बोलता है हमारी पावर्स ऐसे फाल्तू में यूस करने के लिए हमें नहीं मिली है और वो प्रेंस जाओ को बोलता है कि तुम इन दोनों को बढ़ाबा कैसे दे सकती हो तुम्हें यहाँ से अब जाना चाहिए हलो दोस्तों यह इस ट्रामे के एक्स्प्रेंशन का सेकंड पार्ट है इसके लास्ट पार्ट में देखा था कि सांग्जी और प्रेंसस के बीच फाइट होती है फाइट करकर जाते हैं और आप मास्टर लूफे को देखते हैं मास्टर लूफे को बताते हैं चौंग्जी डिफसाइबल्स की टीम के साथ जीसु मांटेट पे गई है और मुझे माफ कर दीजिए उसे जाने की परमिशन मैंने दी है तो यहाँ मास्टर लूफे मास्टर मूँ पे काफी गुसा होते हैं अभी तक बेंजी को हमने नहीं पकड़ा है और वो दुबारा चौंग्जी को नुकसान पहुचा सकता है और तुमने चौंग्जी को बाहर जाने का परमिशन दिया मैं इसके लिए तुम्हे जरूर पनिस करूँगा और मास्टर लूफे बोलते हैं कि मैं चौंग्जी को लाने जा रहा हूँ और थे चौंग्जी थोड़ी उदास हो दिये तब ही आम पर प्रेंस आता है तुम मझसे गुसा आओ लेकिन चौंग्जी को बलते हैं कि नहीं तुम मुझे माफ कर दो मेरी वज़े से प्रिंसस ने तुम्हे उतना कुछ सुना दिया और चौंग से बोलते हैं मैं तुम्हें प्रामिस करती हूँ कि जब मास्टर मुझे बापस लेने आएंगे तो इस वर तुम्हें कोई पनिश नहीं करेगा मैं मास्टर को बता दूँगी कि मैंने ही जित की थी आने की और फिर चौंग से बोलते हैं कि मैं मास्टर के लिए कोई गिफ्ट ले लेती हूँ ताकि उन्हें मनाना असान हो जाए प्रिया प्रिंसस मैल करता और बोलता है तुम कभी भी शांत बेच नहीं सकती हो प्रिया प्रिंससे एक वेपन दीता और बोलता है तुम अपने पास रखना इससे हम पता कर पाएंगे कि तुम कहां हूँ क्योंकि मैं तुम्हारे साथ अभी नहीं जा सकता हूँ मुझे मास्टर ने कहीं और जाने को बोला है और अब चॉंक जी इनसे यहां पर फ़र खोम रही होती है वो मॉस्टर पे लिया एक फुरू पिलेती है अभी वह किरान और वांसी को बाते करते हैं सुनती है जहां किरान वांसी को बोलती है कि मैं तुम्हेरे साथ नहीं रह सकती मैं तुमसे प्यार करती थी, तब थैप तुम बाइफू थे लेकिन आब तुम डेमन बण चुके हो और इन दोनों की बातों से चांग जी समझा दिये कि ये वहijä इमोर्टल है लेकिन अब ये से डेमन वांसी बन चुका है यां वांजी को भंची को पकर लेता है आप सो वहीं इमर्टल इसमारी जान बचाई लेकिन आप पहले जैसे नहीं है आप便स्यू कर instigate S पूंख़ मेर्स्क करने लीदे हूं यहां पर लूपन को बोलते हैं कि मुझे चंग जी से तुम मेरी बज़े से ही मिले हो और तुम चाहे कितना भी इसे प्रोटेक्ट करो और तुम इसे नहीं बचाओ पाओगे क्योंकि ये इवल्स पावर्स के साथ जन्मी है और वांसी कुरान की साथ यहां से चला जाता है और आप मास्टर चौंगसी पर काफी गुसा होते हैं क्योंकि वो बिना उनसे पमिशन ल है ती पर उसे अकेला छोड़ दिया और यहां मास्टर मूं भी बोलते हैं कि प्लीज चौंगसी को माफ करती है यह का सिकْixon करते हैं मैं चाहुन कर करके बैठने को बोलते हैं और आप मास्टर मौ को बोलते हैं आपने ये अच्छा नहीं किया चांग जी को यहां लाकर और आप तोनों को आपकी शज़ा ज़रूर मिलीगी और प्रिंस को बोलते हैं तुम अपने मास्टर के पास जाओ वो तुम्हें पनिश करेंगे और आफ चांगसी अपनी punishment को पूरा कर रही होती है तो काफी इदार्स होती है क्योंकि Master उसे घुसा है पहर देर परेस को भी Master की अइंस पनिश करते है चांगसी अब पूरी दिन ऐसे ही बैठी रहती है सब ही याँ Master मूँ आते हैं और बोलते हैं कि मास्टर ने में काप तुम में काफी हाइभ Shreemλर इंडे जो और चॉंग चिह कि मेरे खुटनों में तो दर्थ मुरह 3 मास्टर उसकी थे can cable करते हैं जिसए कि उसे पेंट से रिलीफ मिलता है और आप पूरे दो दिन हो चुके हैं चौंग सी को अपने पनिश्मेंट के और मास्टर लूप है देखते हैं कि चौंग सी अब बेहोश हो चुकी है अब नेक्स्ट मार्निंग को चौंग सी को बोलते हैं कि अब हमें बापस चलना है यहां चौंग सी मास्टर को बोलते हैं कि कि इसने Master के लिए लाया था। इदर के रान और वां सी को देखते हैं वां से करान को बोलता है तो मेरे साथ C में यहां सी रुख अना मैं तुम्हेरे साथ नहीं जाऊंगी को रृट हम यहां वां यहां वह एपने वी प्रंस से मास्टर मुस सी मिलती है इस इसमें पैनिश्मेंट में दिए उर्स मास्टर से माफ़ी मांगती है क्योंकि उसे की वज़े से उन्हें ये पनिश्मेंट मिली है तो मास्टर मू चॉंग सी को बोलते हैं किसमें तुम्हारी गलती नहीं है मैं ये पनिश्मेंट डिसरफ करता था और वो उसे बोलते हैं तुम बस अपना खयाल रखो और अब इधर डेमन बल्ट में दिखाया चाहता है जहाँ वांसी डेमन किंग वाई ये उसे मिलने आता है और वांसी डेमन किंग को बोलता है कि अब मैं एक डेमन बने नहीं रहना चाहता हूं तो मुझे बताओ मैं इस तलवार से कैसे आज़ाद हो सकता हूं 3000 Immortal Disciples को मारा है लेकिन फिर वांसी बोलता है कि मुझे फर्क नहीं परता बस मैं अब एक डेमन बने नहीं रहना चाहता हूं तो वांसी बोलता है ठीक है तुम्हारे इसमें हल्प करूंगा लेकिन उसके लिए मेरी एक शर्त है और यहां वो वांसी को बोलता है तुम्हें मेरी लिए चौंग्सी को किड्नेप करना होगा उसे डेमन बल्ट में लाना होगा तु वांसी बोलता है कि आखिर तुम उसे यहां क्यों लाने चाहते हो लेकिन वांक्यों उससे नहीं बताता है अरधर चौंग सी थेंजन से को बोल दी है क्या मास्टर अभी मुझसे बहुत गुसा है उसे नहीं बताता है उसके बाद वो जंजन से पूछ दी है क्या तुम वाईफू को जानती हो वो कौन थे और वांजी से उनका क्या कनेक्शन है तो याज जिनजिन उसे बोलती है कि वाईफू के बारे में यहाँ बोलना माना है लेकिन फिर भी वो उसे बता दिये कि वाईफू यहाँ एक इममर्टल थे उन्होंने शॉर्ट को बचाया था डेमन से लेकिन अपने वाईफ किरान को बचाने के लिए उन्होंने उस सौर्ट की पावर्स को यूस किया और उसके बाद उस सौर्ट ने उन्हें पसस कर लिया और अब वो एक डीमन बन चुके है और वो वांजी है अब और अब चौंकसी पूरी कनफर्म हो चुकी है जिस इमोर्टन उसके जान बचाई थी वाईफ हो वो ही अब वांजी है जो कि अब डैमन बन चुका है और अब इदर प्रस चाग को दिखते हैं जिसमें कि चौंकसी के लिए एक गिफ्ट पेजा होता है और अब वो अपने फादर से बात कर रहा होता है और यहां मिस्टर कुलोन उसे बोलते हैं कि तुम ये जित छोड़ी दो क्योंकि चौंकसी की शादी तुमसे मास्टर लूफे नहीं होने देंगे लेकिन प्रस चाग बोलते हैं कि फादर मैंने जब फरस टाम चौंकसी को देखा था तब से मैं उससे प्यार करता हूँ और मैं सिर्फ चौंकसी से ही शादी करूँगा मैंने अब तक आप से कुछ भी नहीं मांगा है पर मैं चाहता हूँ कि आप मेरी और चौंकसी की शादी करवाएं तब लूफे को भी मानना ही होगा और तर चौंकसी काफी उदास हो दी है क्योंकि मास्टर अब तक उससे मिलने नहीं आये है उसे लगता है कि मास्टर अब तक उससे गुसा है और ये सोचते सोचते हूँ वो सो जा दी है तब ही हाँ मास्टर आते हैं तुरम सच में शादी नहीं करना चाहती हो, तो चौंग सी बोलते हैं, की नहीं, मुझे किसी से भी शादी नहीं करनी, मैं सिर्फ मास्टर की साथ ही रहना चाहती हूँ, और तभी यहां मास्टर लूफे को बताया जाता है, यहाँ देखते हैं कुलोन किंग्स हो है वो सीनिर कोड को बोलते है कि मेरा सन जाओ चौंग सी को पसंद करता है वो चौंग जी से शादी करना चाहता है और मुझे लगता है इससे हमारे रिलेशन्स और भी अच्छे हो जाएंगे और सीनिर कोड तो चाहते हैं कि कैसे भी चौंग सी मास्टर लूफ और इम्मार्टर वॉल्ट से अलग जाएं तो उन्हें लगता है कि जब चौंग सी की शादी प्रस जाओ से हो जाएगी तो वो मास्टर जाओ के पलेस में हमिर्शा रहेगी वो इस शादी के लिए मान जाते हैं लेकिन हैं जो कैंशिन होते हैं वो बोलते हैं कि पहले तो मास्टर लूफ ही को आनी दीजी और अब मास्टर लूफ ही आ जाते हैं चोंकि को बोलते हैं क्यों नहीं चौंग सी की शादी नहीं करवानी है ना तो प्रेस जाओ से या ना है किसी और से तो कोलूंग किंग बोलते हैं कि ऐसा क्यों आखित हम चौंग जी की शादी क्यों नहीं करवाना चाहते तो मास्टर बोलते हैं कि चौंग जी अभी यंग है उसे अभी अपने पढ़ाई अपने मस्कल पावर्स को यूज़ करने पर ध्यान देना है कोलूंग किंग बोलते हैं वो तो वो शादी के बाद भी कर सकती है तो यहां मास्टर बोलते हैं कि वो मेरी डिसाइपल है और वो मेरे साथ ही रहेगी और यह मेरा फैसला है कि चौंग जी की शादी नहीं होगी तो यहां कोलूंग किंग बोलते हैं कि बाके मास्टर से अलग आप चौंग जी को चीट करते हैं कि आप चौंग जी की शादी कभी नहीं करवाएंगी तो यहां गौड किंशिल सब ममला संभालते हैं तो मिस्टर कोलन को समझाते हैं कि चौंक से भी यंग इद इसलिए मास्टर लूफे उसके साधी नहीं करणा चाते हैं और यहाँ पर सीनियर कोड भी लूफे को बोलते हैं कि तो माकर उसके शाधी क्यों नहीं करवा रहे हैं एकिन मास्टर लूफ है यहां से चले جाते हैं खोलन किनंग उसमें काफ़े गुशा होते हैं और अब हम देखते हैं कि मास्टर लूफ है को यहाएक मिरर मिलता है तो वो समझ आती है कि ये प्रस चाओ ने चौंकसी को दिया होगा और तब ही यहाँ पे चौंकसी आसाती है तो मास्टर चौंकसी को बोलती है ये गिफ्ट तो काफी अच्छा है प्रस चाओ सच में तुम्हें काफी पसंद करता है तुम्हें उससे शादी करनी है तो चौंगजी बोलती है मैं उसे नहीं चानती हूँ नहीं वो मेरा दोस्त है और नहीं मैं उसे प्यार करती हूँ वो यहाँ पर रो पर दी है और मास्टर को पीछे से हग करती है और बोलती है मुझे उससे शादी नहीं करनी उससे तो क्या मुझे कैसे से भी शादी नहीं करनी मैं बस आपी के साथ रहना चाहती हूँ मुझे कहीं भी नहीं जाना है और अब वो उस मिरर को फेक दीती है और बोलती है कि मुझे शादी नहीं करनी वो बहुत ही ज़ादा रो रही होती है तो मास्टर से समझाते हैं कि एक ना एक दिन उससे शादी करनी होगी लेकिन वो फिर भी बोलती है कि उससे कभी भी शादी नहीं करनी वो बस उनके साथ ही रहना चाहती है और आप मास्टर से बोलती है कि उससे शादी के लिए कोई भी फोर्स नहीं करेगा और वो बोलते हैं कि ये मैं लास्ट टाइम तुम से पूछ रहा हूं किया तुम प्रस जाओ से शादी करना चाहती हो तो चौंग सी बोलते हैं कि नहीं और आप मास्टर बोलते हैं कि तुम्हें कोई भी अफोर्स नहीं करेगा और चौंग सी बोलती है अगर मैं आपको छोड़कर चलीगी तो आपका ध्यान कौन रखेगा और आपको मेरी जैसी ओवेडियन डिसाइपल कभी नहीं मिलेगी तो मास्टर से बोलते है हाँ तुमने सही कहा और तुम्हें तो सिर्फ मैं ही जेल सकता हूँ तो चौंग सी भी बोलती है कि मैं ही सिर्फ आपके डिसाइपल बन सकती हूँ तो मास्टर बोलते है ठीक है यानि कि हम दोरों एक दूसरे के लिए हैं और वो से प्रमिस करते हैं कि वो चौंग जी के साथ ही हमेशा रहेंगे और इदर कुलोन के को देखते हैं जो कि प्रस जाओ पे बहुत ही ज़ादा चला रहे होते हैं और बोलते हैं कि तुम्हारे शादी चौंग जी से नहीं होगी आज सब की सामने मास्टर लूफ है ने यह कहा है कि वो चौंग जी की शादी किसी से नहीं करना चाहता है तो प्रस चाओ यहां बोलते हैं कि वो चौंग जी का फैसला कैसे ले सकते हैं मैं खुद जाकर चौंग जी से बात करूगा लेकिन यहां उसके फादर उसे काफी डाटते और बोलते है कि अब तुम चौंग जी से नहीं मिलोगे मेरी इतनी वेज़ती काफी है सबकी सामने उसने मुझे दो बार मना किया है और आप इधर चौंग सी मास्टर को बूलती है मैं आपके लिए कुछ लेकर आई हूँ और वो यहां पर एक फिश लाती है और मास्टर को बूलती है आपको याद है मैंने जब फर्स टाइम आई थी तो एक फिश को कुग किया था तो उसे के बदले आज मैं एक न्यू फिस लेकर आई हूँ चौंग सी बूलती है यह फिस मेरी तरह आविश्टाप के साथ रहेगे तो मास्टर याउस का नाम जी रखते है तो चौंग सी बूलती है यह तो मेरी नाम के तरह ही है तो मास्टर बोलते हैं कि तुम ही ने तो कहा था कि ये तुम्हारी तरह मेरे साथ ही रहेगी और अब इधार डेमन बल्ट में दिखाया चाता है जहां कि डेमन किंग वांग्यो बोल रहा होता है जब टाइम आ गया है कि हम चौंग्जी का इस्तमाल करें और ये जो आदमी है इसका फेस अभी तक रिविल नहीं किया गया है ये इम्मोर्टल्स में से ही एक है लेकिन ये डेमन का साथ दे रहा है और ये बोलता है कि चौंग्जी और मास्टर लूफ एक दूर एक दुसरे के साथ हैं और उनका रिष्टा काफी अच्छा होता जा रहा है वैं वांग्यू बोलता है ये तो पहले से ही तैथा ये उनकी किस्मत है और आप देखते हैं कि चौंग्जी सोई होती है लेकिन वो जीम देख रही होती है कि वो एंसिस्टर टेम्पल में है और यहाँ जो जैमण सील्ड है वो उसे टे़्च करने वाली है वो डर जाती है और उसकी नीद खुल जाती है और अब इधर दिखाया जाता है कि जो जैमण सील्ड है उसमें कुछ परिवर्टन हुआ है वो अपनी जगर से हिला है और यहां हॉल में सभी इमोर्टल्स होते हैं और यहां यहीं डिस्कुशन चल रहा होता है कि आखिर डेवल सिल में यह चेंजिस कैसे हुए तो यहां जो सीनियर गौड है थे वो सभी इमोर्टल्स को बोलते है अगर तुम में से कोई भी एंसेस्टर टेंपल में गया है जिसकी वज़े से यह हुआ है तो अपनी गलती मालों में उसे माफ कर दूँगा वर्डा अगर जाच में यह पता चला तो उसे माफ नहीं किया जाएगा लेकिन कोई भी डिसाइपल नहीं आता है तो अब सीनियर गॉट बोलते हैं कि ठीक है अब इसकी जाच होगी और डेमन शिल्ड को बाहर लाया जाता है यहां चौंग जी उसे देखकर काफी डर रही होती है उसे लगता है करी वो कल रात तो नहीं कहीं थे एंसेस्टर टेंपल में फिर उसे लगता है वो तो सिर्फ एक नाइट मेर था और अब यहां सीनियर गॉट सभी के हाथों को चेक कर रहे होते हैं क्योंकि जिसने भी डेमन शिल्ड को टच किया होगा उसके हाथों पे निशान होगा ब्लड का और यहां वो सभी डिसापल को बताते हैं अगर इस डेमन शिल्ड पर डेमन किंग या किसी भी इसके बन से इसका ब्लड चला जाएगा तो यह शिल्ड तूट जाएगी और जितने भी डेमन से हो कैद हैं इसमें वो सभी आजाद हो जाएगे यहां सीनियर कोट को चांग से पेशाख होता है लिकिन वो दिखते हैं कि उसके हाथों पे भी कोई निशान नहीं होता है और आप मास्टर लूफे बोलते हैं कि वो जो भी इंसान था वो अपने इंटेंशन में सकसेस्फफल नहीं हो पाया है यह शील्ड नहीं तूटी है और आप केंशन बोलते हैं कि वो जरूरी केंग का ब्लड रिलेटिव होगा वो उसका वनसर्च है अभी वो उस सील्ड को तोडने के लिए पहुच गया और अब वो दुवारा चेक करते हैं कि वह दिखाया जाता है कि चौंसी नहीं ब्लड उस सील्ड को दे रहे होती है ताकि वो तूट जाए लेकिन वो सकसेस्फफल नहीं हो पाती है कि ये चौंग सी कभी ना कभी मारे लिए मुश्तिवत बनी जाएगी कि यहाँ मास्टर मू बोलते हैं कि चौंग सी ने कहा वो यह सब नाइट मेर में देखा था उसने नहीं कि जो डेमन्स हैं वो चौंग सी का इस्तेमाल कर रहे हैं और अब जो सीनियर कोड होते हैं वो बोलते हैं कि चौंग सी को इसकी सजा मिलेगी लेकर मास्टर लूफे बोलते हैं कि किसकी हिम्मत है तो मेरे परमिशन के बिना मेरे डिसापल को पनिश करें तो आब केंशन बोलते हैं चौंगसी को उसकी इनोसेंस को फ्रूब करना होगा तो चौंगसी मस्टर को बोलती है कि वो ये करने के लिए तयार है वो फ्रूब करेगी कि वो इनोसेंट है तो यह सीनियर गट बोलती है कि चौंगसी को इम्मोर्टल्स प्रीसन में भेशा जाएगा उसे वहाँ कुछ दिन रहना होगा और यहाँ प्रेस्स चौंगसी को लेकर जाती है और यहाँ वो चौंगसी को बोल दी भी है कि तो मैं मोर्टल्स के लिए खत्रा हूँ हमारे पास इविल पावर्स है और यहाँ दोनों के वीच काफी आर्ग्यूमेंट हो रहा होता है कभी यहाँ प्रेस्स चौंगसी को छुड़ाते है यहाँ चौंगसी को बोलते हैं कि तुम मेरे साथ चलो तुम्हें प्रेसन में रहने की कोई सरुत नहीं है लेकिन चौंगसी उसे मना करती है और बूलती है तो उसे यह प्रूब करना ही होगा कि वो इनोसेंटेसली वो कहीं नहीं जाएगी तब ही यहाँ पर डेमन बांजी आता है जो कि चौंगसी को किट्नेप करके लेकर चला जाता है और प्रिंसस और प्रिंस चाओ रहा कुछ नहीं कर पाते हैं और प्रिंसस यहाँ बोलते हैं कि हमें ये निउस चल दे सीनियर गोड़ और मास्टर लूफे को बतानी होगी और देर चौंगसी को देखते हैं जो कि पाती है कि वो अब डेमन बल्ट में है यहाँ दूर दूर तक कोई नहीं है यह तरफ सूखी पेड़ है जो कि काफी डराप में दिख रहे होते हैं और अब इधर मास्टर लूफे को पता चल जाता है कि चौंगसी को वांसी ने किटनेप कर लिया है और यहाँ जो सीनियर गौर होते हैं वो लूफे को बोलते हैं कि यह तो तैह होना ही था चौंगसी के पास इबल पावर से इसलिए वांसी उसे खिट डेफ करके ले गया और प्रेस चाओ यहाँ पर डेवन बल में पहुचे होते हैं वो चौंगसी को ढूंट रहा होता है और तब यहाँ पर मास्टर लूफे आ जाते हैं जो कि प्रेस चाओ को बोलते हैं कि तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था पर इस चाओ बोलते हैं कि यहाँ तो आपको नहीं आना चाहिए था आप ही ने तो चौंक सी को इम्मर्टल प्रेसन में भेजा था मास्टर बोलते हैं इससे तुम्हारा कोई वास्ता नहीं वो मेरी डिसाइपल है और अब यहाँ पर डेवन किंग वांग्यों बोलता है कि तुम दोनों की हिम्मत तो देखो सीधा मेरे पैलेस में ही पहुच गए हो लेकिन चौंक सी यहाँ नहीं है उसे वैंसी ने किड्नेप किया है तो यहाँ माशलूप यह बोलता है बताओ वांसी कहा है डेवन किंग बोलता है उसे तो आपको खोधी ढूड़ना होगा नहीं आपको देख ना हो जाए ढूडने में और यह चो की खुमते खुमते वांसी के पास पहुच जाती है और वांसी को बोलती है कि आप तो वही हैं जिन्होंने मेरी चान बचाई आपको बहुत सालों से डून रही थी मैं आपको थैंक्स करना चाहती थी आप तो इमर्जल वाइफ हुए यह सुनकर वांसी को काफे गुसा आता है तो वह चौंक्सी को हज़ करता है आपने मझे क्यो किड्नेप किया है तो वांसी उसे बोलता कि तुम बहुत ही जादा बोलती हो अगर तुम छप रहोगी तो तुम सेफ रहोगी और जाने लगता है लेकिन चौंक्सी बेहोश हो जाती है और आप उसे होश आता है तो वांसी उसके आवास बन कर दीता है बोलता है कि तुम बहुत बोलती हो और आप चंकसी को वो सोट दिखती है जो कि नेलून की है उसे रखता है कि इसी में वो सारी पावर्स है जिसके वज़े से वाइफू वांची बन चुका है वो यहां से तलवार लेकर भागना चाहती थी लेकिन वांची उसे रोक दीता है तो आप चंकसी वांची को बोल दिया क्या आप में सकरान को वचाने के लिए मुझे किदनेप किया है अगर वो खतरे में है तो आप मुझे यहां से जाने दीजिए मेरे मास्टर आपकी हेल्प करेंगे तो वांजुक उसमें गुस्सा आता है और बोलता है कि मेरे मामलों में पनी टांग मत अराओ और तुम तो बहुत ही चालाख हो और यहां यह चौंगसी को तुवारा होट करता है और इधर इमर्टल बल्ड में देखते हैं जहां कि किन्शन मास्टर लूफी को बिताते हैं चौंगसी ना तो डैमन बल्ड में ना ही अर्थ में आनि कि वो मॉंस्टर बल्ड में है और यह सुनते ही मास्टर चले जाते हैं और इधर प्रेस जाब को देखते हैं जिसे कि उसके फादर ने ट्रोम में लॉक कर दिया है पाकि वो चौंगसी को ढूड़ने के लिए डैमन बल्ट ना जा सके और अब इधर चौंगसी को भी होशा जाता है अब ही यहां पर वांजी आ जाता है और वो चौंगसी को बोलता है कि तुम्हारा इधर उधर जाना वेकार है तुम यहां से बाहर नहीं जा सकती हो और चौंगसी देखती है कि यहां वांजी को छोट लगी हुई है उसकी तव्यत ख़राव हो रही है वो वांजी से बोलती है कि आपको क्या हुआ है तो वांजी उसे बोलता है तुम्हें तो खुश हो जाना चाहिए कि मैं मरने वाला हूं तो चौंग सी बोलती है कि मैंने ऐसा कप खा कि मैं आपको मरना चाहती हूं चांग सी बूल थी कैसा रहेगा अगर आप मुझे अच्छे से च्रीट करेंगे तो मैं भी आपको अच्छे सी च्रीट करूँ की और यहां चौंग जी वांजी की help भी करती है वांजी भी उसे बाहर जाने की permission दे दीता है और अब वांजी बाहर आती है तो सोचती है क्या मास्टर को पता होगा कि चौंग सी किडनेप हो चुकी है और इधर लूफे को दीखते है जो कि अपनी मैसकल पाबर से पता लगाने की कोशिश कर रहा है कि चौंग सी आखिर कहा है और इधर तब ही सब कुछ ठहने लगता है वांजी अपनी पाबर से सी रूखने के भी कोशिश करता है और तब ही यहां पर चौंग सी आ जाती है वो चौंगसी को बोलता है यहां से बाहर जाओ लेकिन वो नहीं जाती है और अब वांजी चौंगसी को यहां इन पथरों से बचाता है लेकिन वो बेहोश हो जाता है अब चौंगसी देखती है यहां पर वो शौड है तो जैसे उसे उठाती है तो सूचती है मैं इसे लेकर चली जाती हूं तो मुझे इम्मोर्टल प्रिसन में भी नहीं जाना होगा क्योंकि चौंगसी ने उस सौट को उठा लिया है तो उसके दमाग में भी डेविल थोट्स आने लगते हैं सोचती है क्यों ना मैं इस तलवार से वांसी को मार दूँ वो उसे मारने चाहती है लेकिन तो वांसी ऊसे बोलता है मुझे दो लगा तुम यहां से चली गई ओ पूछती है क्या था उसे बताता है कि यह सब तुम्हारे लूप ने किया है तुम्हें ढूण रहा है चांगसी बताती है कि मैं आपके लिए कुछ धवाया ढूढने गई थी और इधर माष्टर लूफ स्नेक में चेंज कर दीता है और चौंग सी को बोलता है कि तुम्हारी जान बच गई क्योंकि तुम इस तलवार को नहीं लेकर गई ये स्नेक अपने मास्ट के प्रती ओवेडियन्ट है अगर तुम इसे लेकर जा दी तो ये तुम्हें मार देता और अब अच्छा होगा कि तुम अपने फेट को एकसेप्ट कर लो तुम इवल ब्रेट के साथ चन्मी हो तुम्हें डेमन्स के साथ ही रहना होगा और अब इधर इम्मोर्टल बर्ड में दिखाया जाता है आपर सीनियर गोड मास्टर लूफे को बोलते है कि तुम चौंक सी को क्यों धून रहे हो वो तो इवल ब्रेट के साथ चन्मी है उसे तो डेमन्स बर्ड में ही होना चाहिए तो यहाँ मास्टर बोलते है कि वो मेरी डिसाइपल है और यह दोनों टीम मास्टर लूफे के साथ चौंक सी को ढूंडेंगी और चौंक सी यहाँ बैठे विटे परिशान थी वांजी उसे बोलता है कि जब मैं तुम्हारे मास्टर के साथ था तो वो मुझसे हर जीर में अच्छा था और एक बार तो मैं उसके बज़े से हर्ट हुआ था और मैं इसका बदला से जरूर लूँगा तो यहां चौंक सी बोलती है कि मैं आपके लिए दवाईया भी लाई हूं आप मेरे मास्टर से नफरत मत कीजिए वांजी उसे मजाक में बोलता है अगर यह दवाया काम नहीं की तो मैं तुम्हारे मास्टर से बदला ले होती है और यहां में पता चलता है वांजी इस तलवार को छोड़ना चाहता है और डेमन किंग ने उसे चौंक सी को किद्नेप करने के बदले उसे एक मैतट बटाया था जिससे वह इस तलवार को छोड़ सकता है और वही प्रोसेस हो रहा है लेकिन इस तलवार की पावर्स इतने जादा है चौंग वांसी को द्वारा प्रिंसस कर लीती है और इधर प्रिंस और प्रिंसस तोनों ही अपने डिसाइपल की टीम के साथ चौंग सी को बचाने डेमन बल में बहुच चुके हैं और अभी ये दोनों बात करी रहोते हैं तब ही अचानक से यहाँ एक एवल तो कि प्रिंसस को ले जाता है और अब हम देखते हैं कि प्रिंसस यहाँ वांजी के सामने होती है और वांसी यहाँ उस प्रिंसस को हट करने वाला होता है लेकिन चौंग सी प्रिंसस को बचा लेती है प्रिंसस बोलते हैं कि मुझे तुमारे हिल्प नहीं चाहिए वांजी और अब वांसी प्रिंसस को छोड़ दीता है और इधर प्रिंस की टीम को दिखाया जाता है तब ही यहाँ पर मास्टर बू अपने टीम के साथ आ जाते है और यहाँ यह दोनों एक दूस्तों को बताते हैं और यहाँ प्रिंसस के बारे में कुछ भी नहीं पता चला और अब हम देखते हैं कि प्रिंसस मास्टर लूफे को बताते हैं कि चांगसी डेमन बल्ट में है और यहाँ प्रिंसस बताती है कि वांसी ने उसे वी किद्नैप किया था लेकिन वो वहाँ से बच गई और वह मास्टर को बता दिया कि वांसी चांगसी को अच्छे से ट्रीट कर रहा है और चांगसी वांसी को अंकल बोल रही थी उसका मतलब कि वो देमन से साथ मिल गई है तो मास्टर यहाँ उसे बोलते हैं चंग सी वहां खत्रे में नहीं है और इधर देखते हैं कि फासी चंग सी को मेडिसन दीता है और वह चंग सी को बोलता है कि तुम बहुत ही अच्छी हो लेकिन तुम एक बहुत ही पावर्फल डमन बन सकती हो लेकिन चौंग सी बोलती है कि मुझे एक जमन नहीं बनना है मैं Immortal World बापस चाला चाती हूँ अपने Master के पास और आप चौंग सी बांसी को बोलती है कि अंकल आप मुझे हर्ट नहीं करेंगे बिस मुझे ढरा रहे थे और आपने मुझे क्यों किड्नेप किया क्या मेंश क्यानि कोई खत्रे में तो वांसी को बोलती है कि औप मुझे यह कुछ बभी कर लेकर चलें इससे अर्थ बिलाता और यहां किरान है यह क्यान नहीं वलकि ऑसकी पारटनर होती है जिसने कि के किरान का रूप लिया है और यहां वो डैमन को बता दिये कि उसने किरान का रुप लिए कर Immortals को यकीन दिला दिया है कि किरान खत्रे में और वांजी उसे मारना चाहता है और इसलिए अब सारे Immortals वांजी को मारना चाहते हैं यानि कि इन दोनों ने मिलकर वांजी को ट्रैप किया है और वांजी चौंग सी को बोलता है जैसा कि तुम्हारे पास इवल पावर्स है तो आगे फीचर में तुम्हें काफी प्रब्लम्स का सामना करना होगा विए चौंग सी बोलती है कि मास्टर हमेशा मेरे साथ ही रहेंगे और अब ये दोनों बाहर आते हैं यहां दो लोग बात कर रहे होते हैं कि किसी इमोर्टल लेडी को वांजी जो जैवन वांजी का उसने किडनेप किया है और इसलिए जो इमोर्टल से वो वांजी जिस लेडी से प्यार करता है उसे हर्ट करने वाले हैं और ये सुनते ही वांजी उन दोनों भी गुस्ता होतार बोलता है किसके वारे में बात कर रहे हो तुम सब अब चौंग सी वांजी को बूल दिये आपको नहीं लगता कि यहां कोई ट्रैफ है को फसाया जा रहा है दिश्ट कुरान साथ खत्रे में है वांजी उसे बोलता है कि मैं उसे बचाने जा रहा हूँ मुझे कुछ तिनों का टाइम लगीगा जब तक मैं बापस नहीं आ जाता तो मैं यहीं पे रहना आसे कहीं मत जाना चौंग सी भी उन्हें प्रामिस कर दिये जिसे कि मिस जांजी बता दिये कि वो डेमन बल्ट में चौंग सी को कैसे ढूंड सकते हैं और मास्टर चले चाते हैं जो तिन्शुआ है वो अपनी मास्टर को बोल दी है मास्टर लूफ है चौंग सी के लिए बस आपका इस्तेमाल कर रहे हैं कि आपको इससे दुख नहीं होता है लेकिन सांग सी बोलती है मैं बस उसके मदद करना चाती हूँ और यदार चौंग सी को देखते हैं जो कि उसी रास्टरंस में अग काम कर रही है और यहां का ओनर काफे खुश से वो चौंग सी को बोलता है कि आप जब तक चाहिए यहां काम कर सकती है आपके वज़े से हमारे बहुत सारे कस्टमर सब आ रहे है और तभी आपर एक आदमी होता है जो कि घायल होता है वो बताता है कि वो एक इमोर्टल है और डेमन से फाइट के बीच वो घायल हो गया है तो यहां चौंग सी अब उसकी हेल्प करती है और बोलता है कि अगर तुम्हें मेरी कोई भी हल्प चाहिए तो मुझे याद करना मैं आ जाऊंगा और अब इधर देखते हैं कि बहुत सारे लोग एक पीगर को हर्ट कर रहे होते है तो चौंग सी उन्हें रोकने की कोशिश करती है तब यहां पर देमन किंग वांग्यू आजाता है जो कि चौंग सी की हल्प करता है यहां पे और अब चौंग सी यहां से जा रही होती है तो देखती है कि वांग्यू उसका पीछा कर रहा है वो उससे पूछ तिया कि आकर तुम मेरे पीचिए क्यों आ रहे हो तो वांग्यू से बोलता है कि मैं बस तुम्हारे हल्प करना चाहता हूँ और यहां वो अपने पावर्स का यूज करता है उसने चौंग्सी पे कुछ तो मैजिक किया है इसके बारे में हमें आगे दिखाया जाएगा तो चौंग्सी उसे बोलती है कि मुझे लगता है तुम डेमन बॉल्च से हो वांग्यू बोलता है कि हाँ लेकिन मैं एक अच्छा डेमन हूँ और वो चौंग्सी को बोलता है कि मुझे पता है तुम इमोर्टल बर्ड जाना चाहती हो मैं तुम्हें वहाँ लेकर जा सकता हूँ अब ये दोनों आगे बढ़ते हैं चौंक सी देखती हैं बहुत सारे इमोर्टल घायल्स होते हैं अब यहाँ पर डेमन्स उस पे हमला करते हैं लेकिन वांग्यू यहाँ चौंक सी को बचा लेता है और अब हमें पता चलता है ये सारे डेमन्स को वांग्यू ने ही लाया है और वो डेमन्स दुवारा चौंक सी पे हमला करता है तो चौंक सी उसे फाइट कर दी है और वो वांग्यू क्रैक्स पे करती है उसकी हेल्प के लिए और तभी यहाँ पर Immortals आ जाते हैं और चौंगसी देखती है कि वो डेमन वांग्यू यहाँ से गायब हो चुका है और अब यहाँ पर प्रेंस Master Moon सबा जाते हैं जो कि चौंगसी को देखकर खुश होते हैं और तभी यहाँ Senior God आते हैं जिरे की प्रेंसस बताती है और यहाँ पर सील स्टोन का यूस करते हैं जिससे कि Immortals को मारा जाता है और अब वो चौंगसी पर हमला कर दीते हैं और तभी यहाँ पर Master Luffy आ जाते हैं जो कि उस सील को तोर दीते हैं और बोलते हैं कि चौंगसी को कोई नहीं मार सकता और उसने कुछ भी गलत नहीं किया है और सीनियर गॉट बोलते हैं कि तुम्हारे लिए Immortals के रूल्स कोई माईने नहीं रखते तुम्हारे इस डिसाइपल ने डेमन्स की हेल्प की है और यहाँ पर बहुत सारे Immortals मारे गए हैं लेकिन मास्टर बोलते हैं की इसने ऐसा कुछ भी नहीं किया और वो चौंगसी को लेकर चले जाते हैं और आप मास्टर चौंगसी को बोलते हैं क्या तुम ठीक है तो चौंगसी बोलती है की आपको कुछ देर पहले आना चाहिए आप उन इम्मोर्टिस को बचा पाते हैं और चॉंग सी यह से मिलने के लिए जाना है तो चैंग सी आपने मास्टर को बूल दिये चौंग सी जो कछ भी हुआ उन सब के बारे में बताती है यह सीनियर को अडिस से बोलते हैं कि तुम आप डैमन्स के साथ हो तुमें इसके सासा सरोर मिलेगी लेकिन हैं मास्टर लूफ है सब को रोकते हैं और बोलते हैं कि चौंग सी सिर्फ मेरी डिसाइपल है वो कोई डैमन्स नहीं है अब वो उसे बोलते हैं कि चलो लेकिन तब ही आच अंसी को याद आता है कि उसने अंकल वांजे से तु प्रामिस किया है कि वो उनका इंतसार करेगी तो आप मास्टर को बोलते हैं कि मैप के साथ नहीं जा सकती और यहाँ वो मास्टर को बता दी है कि उसने वांजे से प्रामिस किया कि वो वापस जाएगी तो यहाँ मास्टर उस पे काफी गुसा होते हैं और बूलते हैं कि उस टैमन्स के साथ रहते रहते तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या उसने तुम्हें किडनेप किया था तुम्हारी जान ख़त्रे में थी तुम उसका इंतजार करोगी वापस जाकर तो यह चौंग सी बोलती है कि उन्होंने मुझे कभी भी हर्ट नहीं किया बलकि उन्होंने मेरी जान बचाई है मास्टर प्लीज मुझे जाने दे यहां पे सीनियर गॉर्ड मास्टर लूफे के बोलते है कि देख लो इसने उस टेमन को प्रॉमिस किया है कि वो उसके पास वापस जाएगी तो मास्टर उसका हाथ पकरते हैं और उसे लेकर जाने लगते हैं मास्टर से माफी मांगती है जो सीनियर गॉर्ड होते हैं वो इम्मर्टल प्रिसन में लेकर जाओ और तब ही यहां पर बांजी आचाता है वो इससे लेकर जाता हूं और यहां मास्टर आप बांजी को रोकते हैं और बोलता है कि चौंग सी मेरी डिसाइपल है वो मेरे साथ जाएगी लेकिन वांजी उसे बोलता है कि चौंग सी मेरे साथ जाएगी और अब धर डैमन बल्ब में दीखते हैं चौंग सी बेहोश होती है तभी यहाँ पर डैमन केंग वांग यू आता है चो कि वांग सी को बोलता है कि चौंग सी को मुझे सौब दो मैं वहलो से क्यों मारूंगा और अब धर वांजी चौंक सी को बोलता है याज जूम भी तुमने किया है उसके बाद तो शायद ही तुम्हें इम्मोर्टल बल्ड में बापस जाने को मिलेगा क्या तुम्हें पता है तुम एक लौती हो उसने ऐसा किया है वांजी उसे बोलता है कि तुम एक इम्मोर्टल हो वांजी उसे बोलता है कि तुम एक इम्मोर्टल ही थे और अगर आप यहां रह सकते हो तो मैं भी आपके साथ यहां रह सकती हूँ वांजी उसे बोलता है कि तुम मुझसे अलग हो मैंने चाहता कि मैं जैसे एक डेमन बन गया तुम भी एक डेमन बन जाओ और वो चौंग सी को समझाता है कि वो कभी भी एक डेमन ना बने या चौंग सी वांसी को प्रामिस करती है वो कभी भी इतने पावर्स का गलत यूस नहीं करेगी पुरत ना ही किसी इनोसेंट को hurt करेगी और यह वांसी उसे बताते हैं तुम्हारे पास इबल पावर्स है उसी की वज़ाइ से टेवन किंग वांग क्यो तुम्हारा यूस करना चाहता है और तुम्हारा मस्टर हमेशा तुम्हे बचाता है ताकि तुम्हारी पावर्स का कोई गलत यूज ना कर सके और इदेर प्रिंस को देखते हैं जो कि अपने मास्टर केंसन को बताता है कि चांगसी ने देवन बांसी के साथ इमर्टल के साथ फाइट की और उसके साथ डेमन बल जा चुकी है जात है कि उसने पने मास्टर के ओडर को भी अनफॉलो किया मास्टर मैं उसकी हेल्प करना चाहता हूँ मैं उससे बापस लाना चाहता हूँ क्योंकि अब तो उसके मास्टर भी उससे नाराज है अगर हमने उसे अभी नहीं लाया तो कभी उसे immortal बल्ट में बापस नहीं ला पाएंगे पैक इंसे उसे बोलते हैं कि अभी हम उसकी कोई मदद नहीं कर सकते हैं और देखते हैं कि मास्टर मूँ, मास्टर लूफे को बोलते हैं कि चौंगसी का कोई गलत intention नहीं था वो तुम्हारे ओडर को अनफोला नहीं करना चाहती थी तुम्हें उसे डमन बल्ट से बापस लाना चाहिए वो तुम्हारे डिसाइपल है लेकिन जैसा कि मास्टर लूफे चौंगसी से नाराज से वो बोलते हैं कि चौंगसी मेरी डिसाइपल नहीं है अब इदर देखते हैं कि वांसी फ्लूट बसार रहा होता है तो चौंगसी को अंकल आप तो बहुत ही अच्छ आ फ्लूट बसाते हैं आप यह किसके लिए बजाते हैं हमेशा और यहां वांसी याद करता कि वारईोan से से वाइफ हो था च्रंग ची पे heart poison का use करते हैं और हार्ट poison का अज़र्ट ये होता है कि कोई विर इनसान अपने आपको control नहीं कर पाता है उसके desires हो दिये हैं उसे ही वो सोचने लगता है वो उसके सामने होता है और इस heart poisonımızı अज़र्ण को देखता है कि उसके master उसके सामने है वो उसके करीब जाती है, उनसे sorry बोलती है और अब वो master के और भी close जाती है वो master को guest करने वाली होती है लेकिन तब ही वो अपनी feelings में control करती है और वो देखती है, ये सब तो उसकी imagination थी और यहाँ जो demons होते हैं, ये चौंख सी का मझा कुडात है कि चौंग सी अपने मास्टर से प्यार करती है और यह सब चौंग सी को बोलता है कि यह तो तुम्हारे मास्टर को जानना ही चाहिए लेकिन चौंग सी ने बोलती है कि तुम में से कोई भी मास्टर को यह बात मत बताना ये डिमस चौंक जी के साथ और भी बुरा करना चाहते हैं लेकिन तभी याँ पर वाइफ हो आजाता है और वो चौंक जी को बोलता है माफ कर दे मुझे आने में देड हो गई और आप बांजी को भी पता है कि चौंक जी अपने मास्टर से प्यार करती है और वो चौंक सी को बोलता है क्या तुमने ये लूफे को बताया है लेकिन चौंक सी बोलते हैं कि मास्टर को कुछ भी नहीं पता है और आप वांजी उसे बताता है ये सब हाट परिसन का असर है तुम्हारे अंदर जो एक शाय है वो सब तुम्हें सामने दिखाई दे रही है तुम्हें अपने आपको कंट्रोल करना होगा और अब इदर देखते हैं जो सीनियर को दोते हैं वो मास्टर लूफे को बोलते हैं क्या तुम चंक सी को बापस लाने जाओगे लेकिन यहां मास्टर बेना किसी को आंसर किये ही चले जाते हैं और यहां मास्टर चंक सी को याद कर रहे होते हैं और यह क्यूट सा लाइन भी चंक सी को याद करता है और इधर वांजी को देखते हैं जो कि चंक सी को बताता है यानि कि वो अब चौंग सी के साथ रह सकता है और चौंग सी बोलती है जब मुझे यहां रहना ही है तो क्यों ना इससे इम्मोर्टल बल्ड की तरह बनाया जाए वो पानी को पूरी तरह से क्लीन कर देती है और अब वो पोदे लगाना शुरू करती है तब यहां पर वांजी आचाता है जो कि चौंग सी को बोलता है कि यह डेमन बल्ड बहुत ही बड़ा है तो सारे जगा पौदे तो नहीं लगा पाओगी और अब वो अपने मैजिक से सभी पौदों पे फोल ला देता है और यह जो डेमन बल्ड होता है यह काफी खबसूरत लग रहा होता है और चौंग सी भी इससे काफी खर्श होती है और वांजी चौंग सी को बताता है कि उसे किरान को लाने के लिए वापस जाना है और इधर मस चौंग सी और तर्शुरा को देखते हैं और यहां पर जो गार होती है वो जांगसी को बोलती है कोई भी मेडिसन यहां से ले सकती हो लेकिन हाट परिसन का नहीं क्योंकि वो बहुत ही रेड है और जांगसी तो वही लेने आई है और इधर देखते हैं कि वांगसी चांगसी को सापिंग के लिए लेकर आता है आप दोनों बात कीज़ी तब तक मैं यहां घूंगती हूँ तो मैंस कहæन वानजी को बूलती है कि यह लड़की कोन हैं वानजों से बताता है कि यह날 बहुत ही स्वीट है और अब यह सथी रहती है। मानों कि यह मेरी डाटर है और मैं जड़ है और मैं इसका अंकल हूँ और अब वांसी किरान को बोलता है कि तुम मेरे साथ डीमन बल्ब में चलो वहाँ हम दोनों साथ रह सकते हैं लेकिन फिर मसकिरान बोलते है कि तुम एक डीमन और मेरे के मॉर्टल में तुम्हारे साथ नहीं रह सकती तब ही यहां पर कामाइस बेशाते वांसी और मिस्किरान को साहटे साथ देखते हैं आप इन दोनों पर हमला पुलती हैं यहां मिस्किरान था कि गविप सूराता हूगा तो वांसी बोलता ये तो सब चौंग सीर ने किया है और अब वांसी मिस्किरान को बोलता है कि मैं तुम से शादी करना चाहता हूं लेकिन मिस्किरान अभी इसका अंसर नहीं देती है और वो चली चाहती है और यहां वांसी काफी उदास हो जाता है इधर मिस्कुरान को देखते हैं जो कि याद कर दी है कि इमर्टल्स के फाइट के वीच ने काफी जोट लगी है और उनका जो लाइफ स्टोन है वो तूट चुका है यानि जल्दी अब उनकी मौत हो सकती है और यही एक वज़ा है कि उन्हों ने वांजी के मेरस प्रोपोसल का एकसेप्ट नहीं किया और इधर इमर्टल बर्ड में दिखाया जाता है जहां कि सीनियर कोड को बताया जाता है कि वांजी मिस्कुरान के साथ है और वहां एक लड़की भी है वो शाय चौंगसी है जिसने फाइट में उनकी हेल्प की है तो हाँ सीनियर कोड मास्टर केंसी को बोलते है कि देखो यह लड़की अच्छा हमारे लिए कितनी बड़े मुसीवत बन चुकी है कि अब एक डीमनी बन चुकी है तेकिन मास्टर किन सी बोलते हैं कि बिना देखिए आप उस पे यकीन कैसे कर सकते हैं और इधर मास्टर लूफे को देखते हैं चो कि चौंग सी को काफी याद कर रहे होते हैं उन्हें हर चीका चौंग सी दिख रही होती है और अब इदर मिस जंसी को दीखते हैं. जो कि हाथ पर्सन का मेृडिसेन जोन रही होती है. लेकिन वह मांटेन से गिरने वाली होती है. और वो इस मांटेन पे पनी पैबर्स को भी यूस नहीं कर सकती है. वो गिरने से बच जाती है और उन्हें हाट परिसन का ख्यार भी मिल जाता है और वो यहां तंसरा को बूल दिये कि हमारा काम पूरा हुआ और वांजी को देखते हैं उसने जो बैडिंग ड्रेस खरी थी मिस्कुरान के लिए वो लाके चॉंग जी को दे दीता और बोलता है यह अब मेरे किसी काम का नहीं है वहां चॉंग जी समझ आते कि मिस्कुरान ने उनके प्रपोसल का कोई एक्सेप्ट नहीं किया है और वो मि मिस्कुरान नहीं किया और अब वो उन्हें बता दी है कि उनकी मौत जल्दी होने वाली है और वो नहीं चाहती कि शादी के वाद वांजी हमेशा उसने याद करके दुखी होता रहे तो विया चॉंग से मिस्कुरान को बोल दी है कि अंकल अब अपनी लाइफ में और कुछ नहीं चाहते हैं वो बस आपके साथ जेना चाहते हैं तो आप जब तक उनके साथ हैं आप उनके विश्च को पूरा कर सकते हैं वो चाहती कि आप इस पैडिंग जेस को पहने और उनसे शादी करें तो अब मिस्कुरान को भी लगता है उन्हें वांजी के इस विश्च को प जाती है चांग सी और मास्टर लूफ यह दोनों एक दूसरे को मस्ट कर जाएं वो दोनों एक दूसरे को देखना चाहते हैं और अब दर वांसी को देखते हैं जो कि फ्लूट बसा रहा होता है जिसे के मस्कुरान बहुत ही इमोश्रल हो जाती है सुनकर उन्हें लगता है कि जब उनके मौत हो जाएगी तब वांजी क्या करेगा वो आज भी उनके लिए फ्लूट बसाता है है वो उनके साथ हो या नहीं और विदर मॉर्ट में देखते हैं यहां पर प्रेंस और मास्टर मूँ को कहते हैं कि प्लिस चौंग सी को बचा लीजी उसे डेमन बॉल्ट से लेकिन मास्टर मूँ बोलता है कि तुम बस देखो मुझे यकीन है कि मास्टर मूफ है तांग सी को वापस ले आएंगी वो खूद नहीं चाहते कि चौंग सी दीमन बॉल्ट मेरे अधर मास्टर मूफ है चौंग सी को बहुत है मस्स कर रहे होते हैं और वह भूब भूब ल बनाती है उसे ही बनाते है और इधर देखते हैं कि मशकरान वो बेदिंग ढ diabetic पहन लिंग और वह वांझी के सामने आती है वो वांजी के बोल ते और काफी खश होता है और आब क behaviors इसे अ करना चाहती है फांजी इसे फॉरइट पे किस्ट करता है और यह दोनों बहुत खुश होते हैं और पर अब इन दोनों को साथ यह करचंग से भी काफी खुश हो दी है लेकिन हाट पोईजन के वज़े से वह इमेजनेशन करने लगती है कि वह अपने मास्टर के साथ है और के पास आती है कि तुम इससे पता कर सकते हो कि चौंग सी डेमन बल्ट में कहां है क्याने के माश्र लूफ ही चौंग सी को लाना चाहते हैं वापस और वह बीट कर रहे थे जांजी का और आप मास्टर लूफ है सेनेर कड़ के पास आते हैं और वह उन्हें बोलते है कि वह दोडने जा रहे हैं लेकिन हैं सीनेर को बोलते हैं वह डड़की अप एक डेमन है तो तुम उससे वही रहने दो उसके लोगों के साथ तो यहां मास्टर लूफ ही बोलते हैं कि चौंग सी मेरी डिसाइपल हैं कोई डेमन नहीं है मैं मानता हूं कि उससे गल्दी हुई है औ अब मास्टर लूफ ही उस वास्वरी का वचाना सुरू करते हैं जिससे कि यहां बहुत सारे पक्षिची होते हैं वह डेमन बल्ड में जाते हैं और इदर करा अनब वानसी को बोलती है मैं तुम्हारे अकुपे पट्री बांध रही हूं तो मुझे ढूनना और यह दोनों स्टार्ट करते ऑपानझी को ढूनता है लेकिन यहां मस्करान काफी सैद होती है वह बहुत ही एमोशनल होती है और वह वह वानध जी को बोलती है कि अपना ध्यान रखना मैं तुम्हें माफ कर देना और इससे के साथ उनका कुरा सरीर होता वह फ्लावर्स में चैस होने तोट जाता है वह बहुत ही रोता है और चौंग जी बस यह सब दीखती ही रह जाती है वह भी अपने अंकल को ऐसे देखकर बहुत ही सैड होती है और देखते हैं और अब देखते हैं कि वांजी और चौंग सी को बोलता है कि अब मेरे भी जाने का वक्त आ चुका है और वो चौंग सी को बोलता है कि तुम बहुत ही काइंड हाटे दू मुझसे वादा करो तुम हमेशा ऐसी ही रहोगी कभी किसी को नुकसान मत पहुचाना और अपनी पावर्स का कभी किसी को गलत इस्तेमाल मत करने देना मैं खुश हूँ कि मेरे आखरी वक्त में तुम मेरे साथ हो और यहां चुंग सी रो पर दी और बोलती है आपको कुछ भी नहीं होगा और इसी के साथ वाद सी के भी मौत हो जाती है चौंग सी यहां रोई जा रही होती है अभी यहांपे मास्टर लूफ़े आ जाते है, शॉंसी उन्हें होग करती और बोलती है कि मास्टर अंकल को क्या हुआ है, क्या हो भी हमें छोड़कर चले गए और यहां मास्टर लूफ़े भी सैड होते हैं क्योंकि उनका तोस्त अबस दन्या में नहीं रहा और अब हम देखते हैं कि वांसी की सो शोल थी वो इस तलवार में चली जाती है और अब मास्टर लूफे तलवार और चौंगसी की साथ इम्मोर्टल बल्ड में पहुच जाते हैं मास्टर लूफे इस सौड को सीनियर गट को सौप गईते हैं और अब मास्टर केंसिन बोलते हैं, चॉंग सी ने अपना बादा पूरा किया, यह सॉड अब इम्मोर्टल बल्ड में आ चुकी है, चॉंग सी को प्रिसन में नहीं जाना होगा, और अब हम देखते हैं कि मास्टर लूफे, सीनियर कोज और केंसिन इस सॉड को प्योर करने की सुरू करते हैं, क्योंकि यह सॉड डेमन बल्ड में था, इसलिए अब यह पवित्र है, और यह प्रोसेस काफी लंबा चलने वाला है, और यहां पर जो सीनियर को और होते हैं, वो गार्ट्स को और देते हैं कि इस जगह पर किसी को भी ना आने दिया जाए, बिना उनके पर और वो उन्हें थैंक्स भी करते हैं, क्योंकि उसने चौंग जी का ध्यान रखा, तो वान जी की सोल बोलती है, कि चौंग जी बहुत ही प्यारी है, उसका ध्यान रखना, पर क्या तुम्हें बता है कि चौंग जी तुम्हारे लिए क्या फिल करती है, क्या मास्टर चाहते ह कि चौंग जीस सिर्फ महें अपना माश्टर नहीं तुम चौंग जी के लिए उसे भी बढ़ के हो। चौंग सी तूमसे प्यार करती है। ऑब मास्टर बाबस आते कि शौंग सी को इंग्नॉर कर रह वह तैं कि यहां अभी भी मुझस्से गसा हैं। तो मास्टर बोलते है कि नहीं पर चौंग सी को लगता है कि मास्टर अभी पे उससे गुसा है वो यहां मास्टर के लिए केक बना कर भी लाती है लेकिन मास्टर नहीं खाते हैं तो चौंग सी चली जाती है और उसके जाने के बाद यहां मास्टर उसके को खाते हैं और चौंग सी काफी उदास हो दी है क्योंकि मास्टर अभी बे उससे नाराज ही है अर्धर वांसी को देखते हैं जिसे कि वो ही रेड स्नेक देखता है चोकि वांसी का है अभी आपर मास्टर आजाते हैं और अब चौंग सी को बोलते हैं कि वांसी के जाने के बाद ये स्नेक अब सिर्फ तुम्हें जानता है इसलिए तुम्हें फॉलो कर रहा है तुम इसे पने पास रख सकती हो ये प्यारा भी है और इम्मोर्टल बर्ड में रहने के कारण अब इसमें डेवन पावर्स भी नहीं है तो यहां चौंगसी मास्टर को हग कर दिये और उन्हें ठेंक्स कर दिये उसे माफ करने के लिए और मास्टर से बोलते हैं मैं बस तुम्हें खुश देखना चाहता हूँ और अब मास्टर से बोलते हैं चलो मैं तुम्हें एक जगा पर लेकर चलता हूँ और वो अर्थ पे उ हादस बोलता है हाँ मुझे पता है तुम अंकल बहुत प्यार करती हो लेकिन सायन कई pakहसा है मत्यार को नlish कोगम के सीने इसले के लेकिन उससे अलग के मेरे qi करती हूं और आप सिर्फ मेरे मास्टर ही नहीं है आप वो इनसान है और यहां चौंग से रुक्षाती है चौंग से बोलने वाली होती है कि वह जस अंसान से प्यार करती है वह उसके मास्टर ही है और अब यहां इन दोनों को काफी ओकोड फील हो रहा हुता तो अब यहां मास कि वांसी के मौत के बाद वो सट हमें चाहिए थी लेकिन वो सट को तो इम्मौर्टल्स ले गए और अगर हमें वो सट चाहिए तो उनसे फाइट करनी होगी वह अपने आद्मयों को बोलता है अर्थ पे जाओ और लोगों पर हमला करो इम्मौर्टल्स वहां आही जाएंगे और अब हम दिखते हैं कि Immortals और डेमन्स एक दोसे के सामने हैं और वांक्यू Immortals को बोलता है कि तुम हमें नहीं हरा सकते हो अब प्रंस का गुसा आता है लेकिन मास्टर मुह से रोक ले हैं और आवे देर Immortals में प्रंस सीनियर गॉट को बताता है कि देवन किंग अब आम लोगों पर हमला कर रहा है हमें जल्दी उसे रोकना होगा या पर सेनियर गॉट बोलते हैं कि मास्टर लूफे को बलाओ हमें जल्दी उस सौट को पूरी तरह से पवित्र करना होगा अगर डेमन्स ने पवित्र करने से पहले उस तलवार को ले लिया तो हम उसे बापस कभी नहीं पाएंगे और अब मास्टर चॉंगसी को बोलते हैं कि मेरे साथ चलो मैं तुम्हें कुछ और दिखाता हूँ लेकिन चॉंगसी अपना हाथ नहीं देती बलकि वो मास्टर की ट्रेस पकर दी है और उनके साथ चल दी है चॉंगसी यहाँ बहुत एंज़ॉय करती है और गिप्स भी लेती है लेकिन वो मास्टर को बोलती है कि हाँ पर जो लेम्स होते है वो तो जली नहीं रहे तो यह मास्टर अपना मैसिक करता है और सारे लेंप्स चलने लगता है जिससे कि चौंग सी काफी खर्श होती है और अब वो मास्टर को बोलती है कि उसके पास उनके लिए कुछ है वो मास्टर को आखे बंद करने को बोलती है और अब वो मास्टर को दिखा दी है उसके पास लौकेत होता जो कि वह मास्टर के लिए लाई है और वो उन्हें देती है और बोलती है कि अगर आप इसे पहन वही पास ही रखिएगा और यहां मास्टर से अपने हाथों में पहन लेते हैं और अव चॉंक सी बोलती हैं कि casually कोई भी disciple अपने master को personal चीज़े नहीं दीती है। लेकिन मैंने आपको gift दिया है। इसका मतलब हम दोनों अलग हैं। और अब वो master के और भी close जा दी है। और यहाँ वो master को confess करने वाली होती है। कि वो उन्हें पसंद कर दी है। लेकिन तभी हाँ पर message आता है। Μास्टर लो फे ही चांक्सी को बोलती है कि मुझे चाना हूगा। मेरा इंतिस सार करना। और चांक्सी को सबके लिए खत्रा बता धे हैर। लेकिन master लो फे बोलते है कि उनके होते हैं कोई चांक्सी को हॉट नहीं कर सकता है। और ना ही कोई चौंगजी का गलत यूज कर सकता है। और चौंगजी सो इतना बड़ा सक्रिफास करना चाहती है। मास्टर उसे रोकते हैं और उसे अपने साथ लेकर चले जाते हैं। और यहां सीनियर गौट मास्टर किंसी को बोलते हैं यह हमेशा हमारी बातों को इनकार क्यों करता है। क्या हमारी बात इसके लिए माइने नहीं रखती। और आप देखते हैं कि चौंगजी हैं मास्टर से माफी मांगती है। क्योंकि बिना मास्टर के परमिस्टिन के उसने सीनियर गौट के सामने वह बात रखी थी। और यहां accidentally मास्टर उसके ऊपर गिर जाते हैं और जैसे उठने लगते हैं चौंक सी यहां मास्टर को किस्ट करने वाली होती है लेकिन मास्टर यहां रुक जाते हैं और तभी यहां चौंक सी के हाट में बहुत पेन होने लगता है और बस अपने master के साथ रहना चाहती है तो कि वो जिस से प्यार करती है उसके दिल में जो अंसन है वो उसके master है और वो बोलते हैं कि मैं कभी भी आपके लिए परिशानी नहीं बनना चाहती हूं अंकल ने मुझे बताया था कि मैं इविल बृत के साथ जन्मी हूँ और जो नेल उनकी सौड है उसने मुझे चुना है उस सौड की सारी पावर्स सिर्फ मेरे लिए है और मैं एक टेमिन कभी नहीं बनना चाहती हूँ इसलिए मैंने सीनियर कोड के सामने कॉल्डेन प्रसस के बारे में बोला था और वो बोलते हैं कि मैं सिर्फ एक और फोन हूँ मैं जो कुछ भी हूँ वो आफिक के वज़े से हूँ लेकिन मास्टर से बोलते हैं कि तुम चौंक सी हो और तुम्हारा स्तित्व किसी की वज़े स नहीं है और मास्टर यह समझ चाहते हैं कि चौंक सी हाट पोईसन के वज़े से अपनी फेलिंग्स को कंट्रोल नहीं कर पा रही थी तो अब मास्टर इसे बोल दे हैं कि मैं सिर्फ तुम्हारा मास्टर हूं और तुम मेरी डिसाइपल इससे जाधा कुछ नहीं और आगे से यह सारे जो फेलिंग्स हैं वो सभी हाट पोईसन के एफेक्ट की बज़े से ही है लेकिन मास्टर यह सूचते हैं कि उन पर तो हाट पोईसन का असर नहीं था पर उनकी फेलिंग्स का क्या वो तो चौंक सी को पसंद करते हैं पर अब उन्हें एक ही तरीका सूच रहा है तो चौंक सी की हेल्प करना चाहता है ताकि उससे उसके इवल बृत को अलग कर दिया जाए और चौंक सी भी एक अच्छी लाइफ जी सके वो बोलता है कि वह मास्टर लूफ ही जितना पावरफुल बनेगा ताकि वह चौंक सी को बचा सके तो यहां उसके मास्टर बोलता ह कि जब तक तुम लूफ ही इतना पावरफुल नहीं बन जाते दुबारा इस बत को मेरे सामने मत बोलना और इधर सीनियर काट को देखते हैं जो की प्रिंसेस को बोलते हैं और अब तो जैमन्स भी तुमें प्रोटेक्ट करते हैं तो चांकसी इसे बोलती कि अपने बखवास बन करो अगर तुम प्रिंस की बात कर रही हो तो वो सिर्फ मेरा एक दोस्त है और प्रिंस जाओ भी सिर्फ मेरे एक अच्छे दोस्त है और यहां इन दोनों में आर्गुमेंट बढ़ जाता है तो प्रिंसेस उस पे हमला करने वाले होती है लेकिन यह प्रिंस जाओ आजाते हैं जो कि उसे रोक लेते हैं तो प्रिंसेस उसे बोलती है तुम हमेशा इसे क्यों बचाते हो इसे तो तुम्हारी केर भी नहीं है और अब प्रस्चाव चंगसी को बोलता है तो मैं सिर्थ तुम्हारे लिए एक दोस्त हूँ चंगसी मैं तुमसे प्यार करता हूँ तुम मुझसे शादी कर लो हम दोनों खुश रहेंगे लेकिन चंगसी बोल दिये तुम्हें पता है कि मैं तुम्हे पसंद नहीं करती हूँ तो अप्रस जाओ बोलता है क्या तुम्हे माशल लूफे को बता है कि तुम उन्हें पसंद करती हो उनके साथ उमारा future painful होगा तो कभी भी तुम से शादी नहीं करेंगे उनके उपर जिम्मेदारियां इस दुनिया को बचाने की वो सिर्फ लोगों का ध्यान रखते हैं तुम उनका इंतजार करते ही रह जाओगी पर वो कभी तुम्हें प्यार नहीं करेंगी तो चौंक से बोलती है कि अगर ये दुनिया खत्म होने वाली भी होगी तब भी मैं मास्टर का इंतजार करूँगी तो प्रेंस जाओ बोलता है कि ठीक है अब मैं तुम से मिलने कभी नहीं आऊंगा और वो यहाँ गुस्से से चला जाता है और अब सीनियर कार्ट को देखते हैं जो कि प्रेंस और प्रेंसस को बोलता है कि तुम दोन उस सौद की प्रोटेक्शन के लिए साथ जाओ और यहाँ प्रेंसस सेर होती है क्योंकि उसके पेरेंस ने भी डेमन से बचाने के लिए उसकी हेल्प मांगी थी और वो अपने पेरेंस की हेल्प नहीं कर पाई जिसे उसे काफी बुरा लग रहा था तो प्रेंससे बोलता है कि तुम एक अच्छी इमोर्टल हो तुमने अपने पेरेंस की हेल्प ना करके आम लोगों की मदद की है तुमें दुखी नहीं होना चाहिए और ये सुनक उसे भी अच्छा फील होता है और दर चंक सी को दीखते हैं जो कि गाट से दवार परमिशन लीकर सौट के पास चलिया दी है और अब वो अंकल को बता दी है कि वो प्रेंस और प्रेंस चाहँ को दोनों को अपना दोस्त मान दी है सिर्फ और वो जैसे अंसान को पसंद करती है वो तो सिर्फ उसके मास्टर ही है पर मास्टर के दिल मस के लिए कोई भी फेलिक्स नहीं है मास्टर ने तुसे साफ के दिया कि वो सिर्फ उसके मास्टर ही है और अब चंक सी अंकल को बोल दिया कि इस immortal bird में सिर्फ आफ ही हैं जिसे कि मैं ये सारी बातें बता सकती हूँ और आप master जल्दे आपको जंदा कर देंगे और आप दुबारा मेरे पास होंगे और दवे यहां पर princess आ जा दिये और यहां वो चंग सी को बोल दिये कि जैसे ही purification process पूरी होगी तुम तो अपने अंकल से कभी नहीं मिल पाओगी क्योंकि वांसी की soul तो नश्ठ हो जाएगी तो चंग से बोल दिये कि असा नहीं हो सकता है master ने तो कहा था कि वो अंकल को दुबारा जंदा करेंगे और princess यहां process को सुरू कर दी और चली जा दी है चुक ही बात करते हैं, कि जब तक master लूओ है हम चौंग से की health से उस sword को नहीं बास सकते और आवी तरह चौंग से master के पास आ दी है हो म露 चौंग से को बोलते हैं, कि हम अंकल को नहीं बचा सकते जब तक ही purification process पूरी नहीं हो जाती तो चौंग सी बोल दिये कि मुझे last time अंकल से मिलना है मुझे जाने दे लेकिन मास्टर बोलते हैं कि यह मेरा order है और वो जाने लगते हैं तो यहां चौंग सी बोल दिये कि आप अंकल को नहीं बचा रहे हैं अगर उस सौद में अंकल की जगा मैं होती तब आप क्या करते हैं और यहां मास्टर रुक से जाते हैं और वो बोल दे हैं कि इस दोना को बचाने की responsibility मेरे उपर है तो चौंग सी बोल दिये इसका मतलब आप मुझे भी मरने देते और अब मास्टर से बोल दे कि तुम यहीं पे रहना बिना मेरे ओडर की यहां से बाहर मत जाना अर्थ पर डेमेंस ने अटेक किया है तो मैं लोगों को बचाने जा रहा हूं और चौंग सी यह मास्टर को बोल दिये क्या आप मुझे मुझे एक देकी भी नहीं और यहां मास्टर उसे देखना तो जाते है फर बेना देखे चले जाते है और इन सब से चौंग सी काफी हट होती है वो बहुत दुखी होती है और अब यहां चौंग सी देखती है कई शोते वे बहुष होते हैं और उसाट के पास आधी है तो यां पर प्रंसित उसे बोल दिया कि तुम सोट रहा हो और अचानक से वे वह बहुष हो जाती है जादी की भी कोशिश कर दी है और अब अंकल को बोलती है कि मैं बास्टर को खोड़ चुकी हूँ लेकिन आपको नहीं खोओंगी और अचानक से इस सोट से आवाज आती है कि तुम मुझे बचा सकती हो तुम इस सिल्ट को तोड़ दो मैंने हमेशा तुमारा खयाल रखा है क्या तु जो चानक से बूलती है कि तुम का नो तुम मेरे अंकल नहीं हो और तभी यहांपर वोस रेड स्थрах होता है जोकर तोड़ने लगता है और वैस सील्ट तूट जाती है और यहाँ यह इवल पापर्स हो थी इस सोंट की वह चाँसी के अंदर चलि सब्सक्राइब चुण को ब्लेम करते हैं कि यह सब उसी की बज़े से हुआ है। लेकिन मास्टर को बोल दिया कि उसने कुछ भी नहीं किया तो मास्टर से बोलते हैं, मैंने तुम्हें यहाने के लिए मना किया था तब तुम क्यों आई हो। तो चौंग सी बूल दिया कि मैं सिर्फ अपने अंकल से मिलने आई थी मैं उन्हें बचाना चाहती हूँ और यह सुनकर मास्टर को काफ़ी गसा आता है वो उसे बहुत ही डाटते है और यहां चौंग सी को बहुत ही पेन होने लगता है और जैसा कि हमने लाश्ट अपिसोड में देखा था सौड की इवल पावर्स चौंग सी के अंदर चली गई है और यहां जो सौड हो दिया उससे आवाज आती है कि मुझे बचाओ और अग चौंग सी का खुद पर कंट्रोल नहीं होता है उसकी पावर्स बाहर आने लगती है और वो मास्टर को बूल दी है कि वो अब अंकल को बचाएगी तो आपर सीनियर कोटर बाकी मॉटल्स चौंग सी पर हमला कर दीते है और यहां मास्टर से बचाना चाहते है लेकिन यहां वांजी की शो लाती है जो कि चौंग सी को बचा दी है और वो चौंग सी को थैंक्स बोलता है क्योंकि चौंग सी उसे बचाना चाहती है और यहां चौंग सी और भी इमोशनल हो जाती है और यहां चौंग सी की पावर्स इतनी जादा बख चुकी है कि अब वो हर किसी के लिए खत्रा बन चुकी है और अब वो सोठ को यहां से लेकर जाना चाहती है चING-चING उसे रुकना चाहती है लेकिन वो दूर चाकर गिरती है और अब मास्टर समझ चुके है कि वो चौंकसी को नहीं बचा पाएंगे और यहां वो अपने सौर से चौंगसी पर हमला करते हैं चौंगसी की सारी पापर्स चली जा दी है चौंगसी की आखों में आसू होता हुव बहुत ही घायल हो चुकी है और यहां चौंगसी अब मरने वाली है वो मास्टर को बोलती है कि उसे कोई रिग्रेट नहीं कि वो अपने मास्टर के हाथ हो मारी गई है और वो मास्टर को धैंक्स करती है उसे एक अच्छी लाइफ देने के लिए और वो मास्टर को आखरी वाट बोलती है कि उसने मास्टर के साथ चूपी पल बिता है सब्सा máster को बचाने के लिए नहीं है चॉंबड रहें। कि वह उसे नहीं बचा पाएं। बलके इस दुनिया को बचाने के लिए उन्हों नहीं संभाल पारे होते हैं। वो गुसे में यहां उस सोट को फेक दीते हैं जिससे उन्होंने चंगसी को मारा है और इधर देखते हैं कि कुलोन किंग ने प्रेस जाओ को कैद किया हुआ है और प्रेस जाओ को भी पता चुल चुका है कि चंगसी मर चुकी है और उसे मारने वाला कोई और नहीं बलकि उसक को दिखाया जाता है जिसे कि इसके मास्टर समझाते हैं कि मेरा यकीन करो लुफे कभी भी चौंग्जी को नहीं मारना चाहता था उसने थो हमेशा चौंग्जी को बचाया है यह करना उसके लिए भी काफे मुश्किल था और प्रिंस बोलता है कि मैं उसके लिए कुछ भी नहीं कर पाया मेरे आखों के सामने वो मर गई और इदार डैमन किंग वांगी को भी पता चल जाता है कि चौंग सी मर चुकी है और आप इदार मास्टर लूफे को देखते हैं जो कि हाँ चौंग सी को दुवारा जिन्दा करना चाहते हैं जितने भी सीनियर इमोर्टल से जिन्होंने सच्चे दल से अपने ड्यूटी को किया है और एक गौद के दाफ से एक परदान है कि वो एक बर किसी को भी जिन्दा कर सकते हैं और यहां मास्टर लूफे को दुवारा जिन्दा करते हैं और चौंग सी का जन्म होता एक छूटी सी बच्ची के दौर पर इधर प्रस चाह को देखते हैं जो कि अब और भी पावर्फिल बनना चाहता है ताकि वो मास्टर लूफे को हरा सके और उनसे चौंग सी की मौत का बदला ले सके और यहां कुलोन कि अपने सिस्टर रसांसी को बोलते हैं कि मैं क्या करू इस लड़के का अब तो यह किसी की नहीं सुनने बाला और इधर मास्टर लूफे को देखते हैं कि चौंग सी को लेकर कहीं जा रहे है यहां वो किसी की घर का पता भी पूछते हैं और यह हुई इमोडल है जिसे कि चौंग सी ने बचाय था मास्टर को बोलता है कि चौंग सी ने एक वार मेरी जान बचाईती वो आपके साथ अभी नहीं है, मैं उन्हें ठैंक्स बोलना चाहता था, वो बहुत ही अच्छी थी और अब माश्चर लूफ एचांगसी को एक घर के सामने रखते हैं उन्होंने चांगसी कोई कैसे कपल को दिया है, जिनके पास उनका कोई बेबी नहीं है और वो कपल बहुत ही अच्छे हैं, और यहां वो चांगसी को प्रामिस करते हैं कि पिश्य लाइफ में उसे जो कुछ भी नहीं मिला, वो उसे इस लाइफ में मिलेगा और इस बार वो चांगसी को मरने नहीं देंगे, वो चांगसी को हर मुसीबत से बचाएंगे और उसे एक अच्छी लाइफ देंगे और अब मास्टर लूफे ही चांग से को वेपन को अच्छे से ही रखते हैं और अब वो गॉल्डन प्रोसेस को सीखना शुरू करते हैं क्योंकि चांग से इस पर भी इवल बृत के साथ ही जन्मी है और मास्टर लूफे ही चांग से को वेपन को अच्छे से ही रखते हैं और अब वो गॉल्डन प्रोसेस को सीखना शुरू करते हैं क्योंकि चांग से इस पर भी इवल बृत के साथ ही जन्मी है और मास्टर इस प्रोसेस को सीख कर चौंक्ची से उस इविल बृत को अलग करना चाहते हैं और इदर चौंक्ची को देखते हैं चोंकि अपनी फामली के साथ काफी खुश है अचानक से एक टेमन चौंक्ची पे हमला करता है लेकिन यहां मास्टर आते हैं सबस्क्राइब सब्सक्राइब 202 चेंचित्व गले में पैंडेट होता है और स्वचपा दिया है आग्या जो किसी खत्रे में थी यह तो मेंगार नमाश्चर ádको बित किए और यह парदयर को wilt जादी है कि उसने एक आत्मी को देखा जो कि हवा में और रहा था और इसी तरह 15 साल बीच जाते हैं और यहां सीनियर को आट मास्टर लूफे को बोलते हैं कि जब से चंग सी मरी है हमने किसी भी फीमिल को अपना डिसाइपल नहीं बनाया है लेकिन हैं मास्टर लूफे कुछ पी नहीं बोलते हैं और इधर चंग सी को देखते हैं जो कि अब काफी बड़ी हो चुकी है वह इम्मॉर्टल टेंपल में अपने अंकल के साथ वर्षिप के लिए आई होती है और अब यहां एंट्री होती है डर्मन किंग वांग्यों की जो कि यहां लोगों को बोल रहा हो और वो चंग सी को बोलता है कि मैं तुम्हारा दोस्त हूँ और मुझे लगता है तुम बहुती काइंड हाटेड हो और बहुती वाइस भी तो क्यों ना तुम जीजू मांटिन पे जाओ तुम भी एक अच्छी इम्मॉर्टल बन सकती हो तुम्हे वो टेस्ट देना चाहिए तो चंग सी उसे बोलती है कि मैं तो तुम्हें जानती भी नहीं हूँ तो भला मैं तुम्हारी बात क्यों मानूं तो वांग क्यों बोलता है कि अब ये तुम्हारी मरसी और अब हम देखते है कि चंग सी के फादर काफी विमार है और वो चंग सी को बोलते है कि जस दन तु मेरी लाइफ में आई मैं और तुम्हारी मदर काफी खुश थे हम बहुत ही लगी है कि तुम हमारी बेटी हो लेकिन जब से तुम्हारी मदर की मौत हुई है तुम्हारे स्टेप मौम हमेशा तुम्हें परिशान कर दिये और मेरी मौत के बात पता नहीं हो तुम्हारे साथ क् लेकिन यहां चौंग सी बोलती है कि आप सर्फ अपना ध्यान रखिए आपको कुछ भी नहीं होगा और यह सारी वाते चौंग सी के स्टेप मदद सुन रही होती है और चौंग सी अब बांकियों ने उसे जो भी बोला था उसे सोच रही होती है और सोच आदी है और यहां उसे इमोर्टल बोल्ड के विजन्स आने लगते है जो कि उसके पास्ट लाइफ के है चौंग सी इमोर्टल बोल्ड में एंसिस्टर टेंपल के सामने है अपने फादर के कामों को देख रही होती है तब ही आकर उसके अंकल बताते हैं कि तुम्हारे फादर मरने वाले है और चौंग सी अपने फादर के पास होती है और चौंग सी के फादर उसे बोलते है कि मैं तुम्हारा बायलोसिकल फादर नहीं हूँ और मैं चाहता हूँ कि तुम अपने बाइल उसकर पैरंस को ढूंडो तुम्हारे पास ये जो पैंडेंट है ये जब तुम हमें मिली थी तब से ही तुम्हारे गले में है शायद ये तुम्हारे जन्म से जुड़ा हुआ है शायद ये तुम्हें वहां ले जाए जहां से तुम्हारी शुरुआत है मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि तुम हमेशा खुश रहो और मेरे बाद मेरी इस पूरी फैमली को तुम संभालो मेरे सारे कामों को भी और तब यहां चांगसी के स्टेप मदर सिष्टा आ जा दिये जो कि चांगसी को दूर हटाते हैं चांगसी अपने फादर की मत से काफी दुखी होती है और इसे कि अपने फादर की फिनरल पे होती है अपने फादर को बहुत मिस्स करती है और इदर चांगसी के स्टेप माता को दिखते हैं जिसने चांगसी के फादर के सारे विजनेस और घर का चार्स खुद ले लिया है अबकि चांगसी के फादर ने अपना सारा विजनेस चांगसी को दिया है और यहां वो एक आदमी को घर के बहुत सारे कीमते सामान बीच रही होती है चांगसी का सारा सामान बाहर निकाल देती है और वो उस आदमी को बोलती है तुम चांगसी से शादी कर सकते हो तुम्हें इसके बदले मुझे पैसे देने होंगे और चांगसी के अंकल ये सब सुन लेते हैं और बोलते हैं कि मैं तुम ऐसा नहीं करने दूँगा तुम चांगसी का सामान नहीं लेकर जा सकते अब चांगसी भी बाहरा जाती है तो ये आदमी चांगसी को बोलता है कि तुम मुझे शादी करोगी अब ये गर मेरा है और यहाँ सब मेरा कहना मानेंगी और यहाँ वो चॉंग्सी का सारा सामान जलबा देते हैं और चॉंग्सी के अंकल को भी मारते हैं यहाँ चॉंग्सी उन्हें नहीं रुक पा रही होती है लेकिन अचांक से इसका पेंडट नीचे गिर जाता है और इसकी सारी पावर्स आट अफ़ कंच्रोल होती है और यहां वो इन सब कों के के सजा दीती है और यह सब चॅंगसी को एक टैमन्र भोलता है और यहां चॉंग सी के आंकल चॅंगसी को बहुते हैं एक तुम्हारे स्टेप मॉम कभी भी तुम्हें खुश नहीं रहने दीगी और तुम्हारे फादर चाहते थी कि तुम्हें खुश रहो इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम यहां ना रहो कहीं और चली जाओ और चांग सी तैय करती है कि वो जेजू माउंटन पे जाएगी और इमर्जल्स के लिए जो टेस्ट होता है वो उसे दीगी और उसके अंकल बोलते है कि अपना ध्यान रखना और अगर तुम्हें किसे भी चीस के जरूरत पढ़े तो तुम मुझे बुलाना और चांग सी अपने अंकल को बोलती है कि फादर के बाद सिर्फ आप ही मेरे अपने अपना खायल रखना और अब चांग सी अपने जर्णी पे निकल जाती है और यहां उसे वांग्यू मिलता है और वो बोलता है तो मुझे पता था कि तुम जरूर आओगी चलो मैं भी जी कि मैं विश्च करता हूं कि तुम्हें एक अच्छा मास्टर मिले और वांग्यू अपनी फ्रेंड को बोलता है कि चांग्सी को इम्मोर्टल बटन में जाना ही होगा तभी वो अपने लाइफ के रियल एम को पहचान पाएगी और इदर बहुत रात हो चुकी होती है तभी चा यह भी उन्हें तो यह जाती है और माश्टर बूलते हैं कि मैं तुम्हें कश्त नहीं होने दूंगा और ओंच्छा कर सके और मैं च्छोटी थी तब मैरा को देखा था लोगों को बताती ती लिकिनि किसी ने मेरा विलीव नहीं किया और वो मास्टर को बोलती है, आप मेरे मास्टर बने, वो मुझे ऐसे डिसाइबल एकसेप करें, लेकिन मास्टर लूफए बोलते हैं, ऐसा नहीं हो सकता, तो चांक सी बोलती है, चाहे एक साम कितना फिर डिफकल्ट क्यों नहीं हो, मैं उसे पास करूंगी, और मुझे आपकी की की तरह है, तो ये तूम दोनों के लिए बहुत ही बो रहत ही बोरा होगा, तो मास्टर से बोलती है कि ये मेरा काम है, तुम उसके चंता ना करो, तो अब मिस चांक सी की बोलती है, कि तुम बापस ने घर को लट जाओ मैं एक अच्छी लाइफ जीने के लिए जो कुछ भी चाहिए पैसे हर चीज मैं तुमें दे दूँगी लेकिन चौंग सी बोलती है कि जब मैं मास्टर से मिली हूँ तब से मैं एक आम आत्मी नहीं बनना चाहती मैं भी उनकी तरह एक इमोर्टर बना चाहती हूँ और लोगों की हल्प करना चाहती हूँ और उन मास्टर के सामने नेल डाउन कर दी है और बोलती है कि प्लीस मुझे अपने डिसाइपल एकस्ट कर ले और या मास्टर को वो ममेंट याद आता है जब चौंग सी उन्हें बोलती है कि मास्टर मुझे छोड़का ना जाए आपको मेरी तरह डिसाइपल कभी नहीं मिलेगी और इधर मैस चांटी चौंग सी को बोलती है तुम उसकी डिसाइपल नहीं हो तुम उसे मास्टर नहीं बोल सकती और उठो वहां से चौंग सी उठने लगती है लेकिन मास्टर से बोलती है कि नेल जाउन करो आज से तुम मेरी डिसाइपल हो और आप चौंग सी अपने मास्टर को अपना इंटरड़क्शन दी दी है और यहां मास्टर से बोलती है आज से तुम मेरी डिसाइपल हो और मेरा हर order तुम्हें follow करना होगा मैं तुम्हें जो भी सिखाऊंगा तुम्हें उसे पुरी लगन से सिखना होगा और immortal बढ़ने का तुम्हारा एक ही एम होगा कि तुम हर किसी की मदद करो कभी किसी को hurt ना करो और master यहां जौंसी को बोल दिया है तुम्हें जौंसी बोल दिया है कि तुम्हें कोई नहीं रुख सकता तुम वहीं करते हो जो तुम्हारा मन करता है और अब master लूफे को वह बोल दिया क्या खिर कौन है यह लगकी यह चौंगसी की तरह क्यों दिखती है तुम्हें लूफे बोलते है कि तुम इसके चिंता ना करो बस मैं चाहता हूँ कि तुम किसी को ना बताओ कि इसका फेश चौंग जी जैसा है और अब master लूफे चौंगसी के पास आते है और यहां चौंगसी master को बोल दिया क्या आपने इतना mind change कर लिया है senior god और बागे models के पास पहुचते है और यहां सबको बताते हैं कि यह मेरी new disciple है यह senior god और master कंसें काफी खुश होते है यह काफी time बाद master लूफे ने किसी female disciple को चुना है और चौंगसी है सबको अपना introduction देती है कि उसका नाम वांसी है लेकिन master लूफे बोलते हैं कि मैं वांसी को एक नया नाम दीता हूँ आज से वो चौंगसी है और यह सुनकर सब हैरान हो जाते हैं और यहां में पता चलता है कोई भी चौंगसी के face से उसे नहीं पहचान पा रहे होते हैं और यहां प्रिंसस उसके सपास आती है क्या तुम्हें पता चला है मास्टर लूफे ने एक नियो डिसाइपल को लाया है और उसका नाम चौंगसी है क्या तम उससे मिलना नहीं चाहोगी तो प्रिंस बोलता है कि उसका नाम सिर्फ कौंगसी है वो चौंगसी नहीं है और यहां में पता चलता है कि प्रिंसिस प्रिंस को पसंद करती है और इधर चांग सी मास्टर के साथ चलते चलते ठक ही जाती है लेकिन मास्टर से बोलती है कि तुम्हारी जर्णिया भी बहुत लंबी है और आप चांग सी मास्टर के पलस में बहुत जाती है रिहां master उसे उसका room दिखाते हैं यह चांक सी कही room है और वो चांक सी कह बोलते हैं लिए कुछ दिर बादा कर मुझसे मिलना और चांक सी अंदर entry करती है तो अपर जो सामान होते हैं उसे देखिर उसे काफी खुश होती है कि यह सब उसके लिए है और यहां वो सूचते हैं कि मास्टर बहुत ही अच्छे हैं वो बहुत ही पावर्फुल भी है उनके पास बहुत सारी पावर्ज हैं और उन्होंने उसे अच्छे साइपल एकसेप्ट किया तो अब चौंग से भी एक अच्छी इमोडल बन जाएगी और वो यहां चौंग से सारी सामान को दीख रही होती है तब यहां मास्टर आते हैं और चौंग से बोलते हैं कि क्या यह सारी सामान मेरे लिए हैं तो मास्टर बोलते हैं कि तुम इन सब का यूज़ कर सकती हो और अब वो उसे सारा पैलस दिखाते हैं और यहां चॉंची फिस्ट को देखती है, तुम मस्टर को बोलती है, क्या चाहं के फिस्ट काने वाले हैं? तुम मस्टर से बोलते हैं, कि in mortal world में तुम्हें yağने खाने की कोई स्वरत नहीं, मैं तुम्हें breathing method सिखाता हूँ इसके बाद अगर तुम्हें कभी भी भूख लगेगी तो तुम इस method का यूज़ करना और तुम्हा भी भर चाएगा और यहाँ चांग सी breathing method सीखने के वज़ाए बस master को देख रही होती है का ज़्यादा चांग सी master का thanks कर दी है उनका disciple बनाने के लिए और यहाँ master चांग सी को उतने टाइम बाद अपने पास देकर काफी खुश थे और चांग सी को बोलते हैं कि अगली class के पहले तुम जो चाहों कर सकती हो और यहाँ चांग सी सुई होती है तब ही master मू आते है और इनके impression से लगता है कि जैसे जान गएंगी यह चांग सी ही है और अब वो चांग सी को बोलते है कि मैं तमारा senior हूँ और तुम बिल्कुल उसी की तरह हो यहाँ चांग सी पूछते है कि किस की तरह है तो बोलते है कि पाकी न्यूदिसाइपल्स की तरह सिखाओ और यहाँ प्रैंसेस को तो पहले से ही जंग सी पसंद नहीं थी और चंग सी की जगए पर ये लड़की भी उसे पसंद नहीं और वह अपनी तलवायर निकाल दिया और चंग सी को बोलती है कि दिखाओ तुम क्या कर सकती हो तब य कि तुम मेरी दोस्त की तरह हो और अधर सीनियर मूँ प्रिंसिस को काफी ड़टते और बूलते कि तुम चांगसी को टागेट नहीं कर सकती हो और इदर तेंश रा को देखते हैं जो कि अपने मास्टर के लिए गिफ्ट लेती है और अभी दर मस्चांगसी को देखते हैं और ने चांगसी को बोलता हैं तुम चाहता हो कि तुम इसर्फ से क्रिष वैश और तुम मस्चांगसी को लगा तक उसके मास्टर और मस्चा मो देखते हैं कि चांगसी को पता दिऴ। इतना बड़ा है आपने मास्टर के पैलस का भूल कहीं कहा है कि चलो मैं तुम्हें हर जगा के बारे में बताता हूं कि तो मास्टर मुझी को इमर्ठल टेंपल में पी बताते हैं बूलते हैं कि यह जो Shield है, इसे निलून का कोई Blood Relative ही तोड़ सकता है और चॉंगसी इस Shield को देकर घबरा रही होती है और चॉंगसी के यहंद आने की वज़े से इस Shield में थोगा Change होता है तुमने सीनियर गॉद भी आ जाते हैं लेकिन चौंग सी बूलती है कि मैंने कुछ भी नहीं किया और तब ही हम मास्टर मुँआ जाते हैं और उस सीनियर गड़ से माफी मांगता है और बूलते है कि चौंग सी को मैं यहाली कराया था तो यह सीनियर गोड चौंग सी को पनिश करते हैं और बूलते हैं कि निल डाउन करके बैश जाओ लेकिन चौंग सी बूलती है कि मैंने तो कुछ गलत नहीं किया कोई भी नियो डिसाइपल इम्मार्टल टेंपल में जा सकता है और जैसे हो नीचे बैट ने लगती हैं मास्टल लूफ फे आ जाते हैं और बूलते हैं कि तुम्हें पनिश्मेंट की ज़रत नहीं है तुमने कुछ भी गलत नहीं किया और वो सीनियर गॉट को बूलते हैं कि कोई भी नियो डिसाइपल इम्मार्टल टेंपल में जा सकता है तो आप चौंग सी को पनिश्मेंट सिर्फ मैं दे सकता हूँ और वो चौंग सी को लेकर चले जाते हैं तो या सीनियर गॉट को बहुत ही गसा आता है और अधर्स चांग से मास्टर को जो कुछ विगाओ बता दिये और मास्टर लोग बोलते हैं कि तुम्हारे पेर का चोट कैसा है मुझे दिखाओ और चांग से बोलते हैं कि सीनियर मों ने मेरे बहुत हल्प की और अब मास्टर जाने लगते हैं तो चौंग सी बोल दिये कि मुझे बहुत ही डर लग रहा है जब तक मैं सोना जाओ किया आप यहाँ रुक सकते हैं और मास्टर से बोलते हैं कि मैं तुम्हारे साथ हूं तुम्हें घबराने की कोई सरवत नहीं और चांग जी यहां सोच आती है लेकिन वो नीद नहीं बोल ली हुथी है अपने पेरेंट्स को बहती मिस करती है और हम मास्टर से बोलते है कि इस लाइप में वो उसे कुछ पी नहीं होने देंगे और इदर सीनियर गॉड सीनियर मो को काफी पनिश करते हैं और मास्टर केंसी को बोलते है कि इस लड़की का बेग ग्राउंड पता करो अब मुझे शक हो रहा है कि यह वही लड़की तो नहीं चुईबल बृत के साथ जन्मी थी लेकिन मास्टर केंसी बोलते है कि नहीं यह ल एक नियो डिसाइपल को अपने सौट देती है उसे चांगसी के साथ फाइट करने को बोलती है तब ही यहाँ पर प्रंस आ जाता है जोकि प्रंसेस को बोलता है यह तो चांगसी के साथ अनफेर है वो अपने सौट चांगसी को देता है और चांगसी और उसके वीच फाइट श तो यहां प्रणस्स चंग्सी को बोलती है कि तुम अपने क्लासमेट के साथ इतनी क्रुएल कैसे हो सकती है तुमने उसे काफी चोट दी है और यहां मस्टर लूफ हे बोलते हैं कि घेसा रहेगा? आप मुझे कल से सिखा हैं क्योंकि चॉंक्सी को यहां भूक लगी थी और अधर प्रंसस को देखती है जो कि सीनियर गॉट को बता दी आज चो कुछ भी हुआ तो सीनियर गॉट उसे बोलते हैं तो सलरकी नभी तक कुछ भी नहीं सीखा है और फिर भी तुमारे एक स्किल्ट न्यू डिसाइपल को हरा दिया कि यह सच में कुछ अजीव है जो कि सीनियर गॉट को बताते हैं कि चॉंक्सी के पेरेंट्स अभी इस दन्या में नहीं है लेकिन उसके वारे में कुछ और भी पता चला है चॉंक्सी के पेरेंट्स ने उसे गोद लिया था और अब सीनियर कोईट मास्टर मू और प्रिंसस को बोलता है मुझे लगता है कि यह लर्की रेमन्स की कोई स्पाई है चॉंक्सी मास्टर लूफे के डिसाइपल बनी है तो इसमें नजार रखो लेकिन वो अपने फादर को बहुत मिस कर दिये वो मास्टर को बोल दिये कहीं आप मेरे फादर की तरए एक दिन मुझे छोड़ कर तो नहीं चले जाएंगे और यहां मास्टर को वो मुमेंट यहाद आता है जब चांगसी ने मास्टर को बोला था कि मुझे छोड़ कर ना जाए लेकिन वो चले गए थे इसलिए वो चांगसी को प्रमस करते कि इस पर मैं तुमें छोड़ कर नहीं चाऊंगा और चांगसी है मास्टर के लिए पेश्ट्री बना कर लाई होती है जो कि काफी अच्छी होती है तो याँ चांगसी बताती है कि उसके फादर ने उसे कोकिंग करना सिखाया था और तब ही हमापर प्रिंस आ जाता है जो कि माशलूफे को बोलता है कि मैं आपके साथ चेस केलने आया हूँ और अभी दोनों चेस केलते हैं माशलूफे प्रिंस को हरा देते और बोलते है तुमारे स्केस तो अच्छी है मैं और इसे इंप्रूब करना चाहिए तो प्रिंस बोलता है कि मैं यहां किसी और वज़े से आया हूँ और वो बोलता है कि आपने इस लड़की को चंगसी का नाम क्यों दिया है तो प्रिंस कुसे से हां से चला जाता है और हम माशलूफे चंगसी को बोलते है तुमारे आगे की क्लासस तो चलेंगी और उसके लिए तुमारे पास खुद का एक बेपन होना चाहिए और हम देखते हैं कि चंगसी माशलूफे साथ आई है अपना मैसकल बैपन चुनने के लिए माशर मू से बताते हैं कि जो तुम्हारा मैसकल बैपन होगा तुम्हें खुदी चुन लेगा लेकिन कोई भी बैपन चौंगसी के पास नहीं आता और चौंगसी एक बैपन से हाँ हट होने वाली होती है तो माशर मू उसे बचाते हैं और चौंगसी माशर को बताती है दोहा पर कोई भी मैसकल बैपन उसके लिए नहीं था तो काफी उदास हो गई थी तो यह माशर लूफे उसे चौंगसी का बैपन देते हैं और बोलते है कि शायद यह तुम्हारी डेस्टिनी है तो चौंगसी बोलते है क्या यह मैसकल बैपन किसी और का था तो माशर बोलते है कि नहीं यह सिर्फ तुम्हारा ही था और तुम्हारा ही है और यहाँ चौंगसी इस मैसकल बैपन को कंट्रोल नहीं कर पा रही होती है मैं आपको भी बचाओंगी और इस दौनिया को भी मास्टर ये सुनकर स्माइल करते हैं और जब बापा सारे होते तो चाउंडसी आं ماस्टर को बूलती है यह जो शौड है कि यहाँ पर क्यू है और यह तो वही सौड है जिससे मास्टर ने शांक सी कमा रहा था और वो उसे बताते हैं कि ये सोट उन्हें उनके मास्टर से मिला है और जब इनोंने इसका पहला इस्तमाल किया वो उनकी सबसे बड़ी गल्दी थी पर यहां उससे नहीं बताते हैं रोन्हों से अपनी चॉंग्सी को मारा था और इधे डैमन कि नीव करेक्टर की जहां की बहुत सारे डैमन्स सब्सक्राइब कर दोगों को परेशान कर रहा है कि उसे अर्थ से दूर करने के लिए वह खुच जाएंगे और यहां वह पेस्ट्री खा रही होती है तो यहां वह उसे बोलती है कि क्या मेरी कोई सीनियर भी है उसका नाम भी चौंग सी था और उसने कुछ कल्ती की थी जिसके वज़े से उसकी मौत हो गई है और चौंग सी के साथ जो भी इंसिटन्स हुए वो इन सब से समझा दी है कि मास्टर के पहले डिसाइपल ने कुछ ता गलत किया था और यहां जिंग सिंग चौंग सी को जेफिंग से इंटिद्यूस करवा दी है जेफिंग चौंग सी का सीनियर है और शेफिंग से प्यार करती हैं और चैंग संग सी को बूल दीए कि मोड में मीटिंग हो रही है चलो हमारे साथ और यहां देखते के सीनियर कड साफे को बूलते हैं कि ड्रेगन केंग ने लोगों पर हमला किया तो हमें उससे सब को बचाना है इसके ड्रेगन केंग से फाइट के लिए जो भी मास्टर लूफे के साथ जाना चाहता है वो आगे आ जाए तो हैं कुछ डिसाइपल्स ही आते हैं चौंग से भी आती है लेकिन या सी मास्टर लूफे को बताते हैं कि ड्रेगन केंग के पास बहुत सारे मॉंस्टर्स है तो तुम्हे वहाँ केरफूल रहना होगा और अब वो बूलते हैं कि मैं चाहता हूं कि तुम चाहता हूं कि इस मामली से दूर रखो वो भी एक नियू डिसाइपल है तो उसे अभी इमो हर एक चीज के बार में बताऊंगा कि कैसे आगे चलकर वो डैमन से फाइट करेगी और लोगों की हल्प और सीनियर कोट बोलते हैं कि तुम दुबारा वही गल्ती कर रहे हो नहीं ये भी डैमन ना बन जाए मुझे तो लगता है इसके पास भी इवल बृत है कि मास्टर नहीं हो दिया और मास्टर लूफे आते हैं तो वो चॉंग्सी के यहां नहीं पाते हैं और मास्टर समझ आते हैं बागी डिसाइपल्स के साथ चंग से भी गई है और इथर से बोलता है कि अपने सीफ्टी का ध्यान रखना तब यहां चौंग सी भी आ जा जा दिया और ती प्रेंस आके प्रेंस को रोकता है और प्रेंस बोलता है कि मास्टर लूफे ने मुझे बताया है कि चौंगसी हमें जोइन करीगी तो प्रेंसस चौंगसी को बोलती है कि अब तुम हमारे साथ हो तो अपने काम को सीरियसली लेना और यहां चौंग सी मेडिटेशन कर रही होती है अभी मास्टर लूफे का पार सलाता है यह चौंग सी के सेफटी के लिए और चौंग सी का लगता है कि मैंने मास्टर को नहीं बताया था पर फिर भी वो मुझसे गुष्णात नहीं है और देखते कि प्रिंस चौंग सी के पास आता है वो केले बैठी होती है तो प्रिंस उसे इमोर्टल्स बारे में बहुत सारे बाते बताता है और डेमन्स के बारे में भी और उसे बोलता है कि कल तुम्हें सेफली रहना होगा खुद को भी प्रोटेक्ट करना और लोगों को भी और यहां चौंग से बहुती है तो प्रिंस स्मयल करता और उसे बोलता है कि तुम भागी डिसाइपल से बलकुल अलग हो और अब यह दोनस चौंग सी के प्रेैटिस करवाता है के लिए बन को रादी हो और तब ही यहाँ पर जुही आ दी है जो कि खुट का चॉंग्जी से इंटिडियोस करवा दी तो चॉंग्जी उसे बताती है कि माशर लूफे की डिसाइपल है और अब जुही उसे बोल दी है कि उसका अस्वन बिमार है उसके लिए उसे कुछ हफ्स की जरुवात है लेकिन रास्ते में डेवल्स उसे परिशान कर सकते है वो चॉंग्जी से हल्प मांती है कल वो उसके साथ जाए तो चॉंग्जी से बोल दी है कि मैं अपने सीनियर से परमिशन मांगूंगी कल तुम भी हमारे साथ चल सको और इधर सेनियर को आशर लूफे को बोलते है कि चॉंग्जी ने बाकिस डिसाइपल्स को जाइन किया है या तुमने उसे जाने का ओडर दिया था हम आशर लूफे भी बोलते हैं कि हाँ उसने काफी प्रैक्टिस की है इसलिए मैंने भी उससे जाने का ओडर दे दिया और इधर नेक्स टे देखते हैं यहां चॉंग्सी उस जोई को ढून रही होती है पर वो उसे नहीं मिलती अब सभी मॉटल्स यहां लोगों की हेल्प करते हैं अब प्रैंस प्रैंस को बोलता है कि एक टीम के साथ तुम्हीं लोगों की हेल्प करू आपनी टीम को बोल दी ए लेकिन चॉंग्सी हाँ प्रैंस को बोल दी है हम उतने फाबरफुल नहीं है हम उनसे फाइट कर सके हमे अपने सीनियर्स से भी हेल्प लेनी चाहिए और देखते हैं कि ड्रेगन किंग और प्रेंस के बीच फाइट हो रही होती है और यहां प्रेंस ड्रेगन किंग का कैट कर लीता है और बोलता है कि बताओ तुम लोगों को क्यों मार रहे हो तुम डेमन किंग से मिले हुए हो लेकिन यहां ड्रेगन किंगों से बोलता है कि तुम गलत समझ रहे हो मैंने कभी भी लोगों को हर्म नहीं किया है परना डेमन किंग से मिला हुआ हूँ साइट डेमन्स खुद लोगों को नकसान पहुचा रहे हैं और मुझे फ्रेम कर रहे हैं आपने टीम के साथ या बहुत चाहती है और प्रेसे सब को बता दिया है प्रेंस और ट्रेगन कींग के विच फाइट पानी के नीचे हो रही है तो उसे यहां उसके बाहर आने का वेट करना होगा तब ही यहां पर एक टैमन आती है और चॉंक से देखती है यह तो वही जूई चाहिका बोलती है कि जरुरिख किसी उन्दर जाना हो क्चाहा परिस्धा हों चाहें गने लग्ता कि तुम्हारहा वनार प्रेंस बचाहों हो जा दिए और यहां प्रेंस को समझ में आ जाता है कि उसके दियम यहां आ चुकी है और उनके जमन के साथ फाइट हो रही है आज ड्रेगन किंग को प्रेंस को बोलता है कि मैं इनोसेंट हूं मैंने किसी को भी हर्म नहीं किया है तो मैं मुझे छोड़ दियाना चाहिए और को वश्रत कर दीर सब हरान होते हैं चॉंसी के स्किलों सको दीखकर अब हृतब जाता है कि हमार्य दर्यगन किंग माहरा है इसका मतलब कुक mils कаете उनके ऩर इन्मिक हरें और इमडियुआए तब ही नहीं रहां यहां पर प्रुंस आ जाथा सु जोड़ दियांतर तुमने जगन किंग को मार दिया प्रिंस बोलता यहां तो कोई जगन किंग है ही नहीं तो जूई बोलते कि तुम जूट बोल रहे हो और आव इन सब के बीच फैट शुरू हो जाती है यहां जूई चौंग्सी को हट करने वाली होती है अब यहां पे मस्टर लूफे आ जाते जो कि चौंग्सी को बचा लेते हैं और जूई पर टेक करते हैं लेकिन जूई को यहां बचाने के लिए डेमन किंग वांग्यू आ जाता है और वांग्यू यहां मस्टर लूफे को बोलता है वाके में तुम्हें एक अच्छी डिसाइपल मिली है अब यह मुझे पसंद है तो इसे बचा कर रखना मुझसे और वो अपने साथियों के साथ यहां से चला जाता है और यहां चौंग्सी उसे देखकर पहचान ले दी है यह तो वही आदमी है जिसने उसे जीसो मांटिन का रास्ता बताया था मस्टर उसे बोलते हैं क्या तुम ठीक हो और हम मास्टर ल इसने क्योंको को हाम कर रहे था और उसे रेम कर रहे तो चाहती थे ऑर इमोर्टल्स के वीछ फाइट हो इसलिए मैंने उसे जाने देने का फैसला लिया और मास्टर को बोलता है कि अगर मैंने गलत किया तो आप मुझे पैनिश चट कर सकते हैं लेकिन आसे लूफे बोलते ह कि तुम अपने मस्कल पावर सी खुद को भी प्रोटेक्ट कर सको और लोगों को भी और चांग सी मास्टर से यहां पूछती है कि आप मुझे अपनी पहली डिसाइबल के जगह पर सबस्टीट बना कर लाएं तो मास्टर उसे बोलते हैं कि नहीं तुम्हारी खुद की पहचा पूलते हैं कि डावन कि वागियों ने इम्मोर्टल्स और जगन के वीच फाइट करवानी चाहिए इसकी कोई तो बड़ी बज़ा होगी इसका मतलब है कि वह कुछ बड़ा करने का सोच रहा है मैं इसके तयारे पहले से ही कर लेनी चाहिए ताकि हम किसे भी मुसीवत से लोग चले मैं कुछ देर बाद आऊंगा तो सीनियर कोड पोलते है क्या तुम अपनी डिसाइपल के वज़े से देर से आ रहे हो तो मास्टेर लूफे बोलते है कि उन्हें पहले चंपसी को बताना है वह उसे भी अपने साथ लेकर जाएंगी और यहां सीनियर कोड प्रेंस बनी है इसका पता हमें आगे चलेगा और अगया चंपसी सोई होती है तो उसे उसकी पास्ट लाइफ के मुमेंट्स दिखते हैं लेकिन चंपसी को लगता है यह सब उसका ज्रीम है अपने मास्टर के साथी यह सोच कर यू काफी खुश थी आनि कि चंपसंद करने लगी है और चंपसी प्रेक्टिस कर दिया तभी यहां पर मास्टर लूफ या दे वह उसे कच स्वीट्स भी देते हैं तो मास्टर को भी वह खिला दिया है यह मास्टर उसके साथ सथ स्ञ हम सिया खुश रोगी है कि सब मास्टर से अकेले चुर कर नहीं जा रहे है और विदर देमं किंग वांग्यू कुछ अरी प्लानिंग कर रहा है और यह उसे आत्मों को दोने को बूलता है जो कि है तो है कि मॉर्टल लेकर वास्टमन बल्ट के लिए काम करता है और बोलता है कि इस वार जो खत्रा इम्मॉर्टल्स पे आने वाला है वो उससे नहीं बच सकते और यहां च मॉर्ण सिकान मास्टर का रहा पर प्रेंस बहते साथ प्रिंस कि दूस करते है और यहां प्रेंसि को लगता है पहली वाली चांग सी है लेकिन उन्हें बताया जाता है कि यह न्यू चांग सी है और यहां तर्शान किंग अवसके तारीप पी करते हैं क्योंकि एक नियू डिसाइपल होने के बावसूत भी उसने प्रिंसस के साथ मिलकर डैमन से फाइट की और साफी सीनियर इम नहीं चोड़ों कि वह भी असमा उठा ली थी किन यहां सीनियर कॉह और यह सब को डाटते है और बोलें क्या तुम सब छोटे बच्चे होग अब सीनियर कौह जैंसट और प्रिंस और प्रिंसस गोलते है कि ध्यान रखना चौंग सी कोई करबर ना करे हैं कि यह यहां पर प पाइट कर रहे थो और उनकी मौत होगी जोहीं यहां से बोडी को लेकर चली गई उसने डैमन से लिए उसके बन चुकी तो चौंग सी बोल दी वह ऐसा कैसे कर सकती उसके हस्वेन इस तुन्या को बिचाने के लिए पनी जान दी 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 लेकिन वह खोदी एक ट्रवन बन गई तो प्रंस उसे बोलता है कि इस दा बातलों को छोड़ो अगर तुम एंजोई करना चाती है तो मैं तुम्हें एक जगा बताता हूं और यह दे दीखते हैं कि चंग सी अकेली आइस से स्टेचिस बना कर खेल रही होती है और तब उस पे नसर परती है प्रंस चाओगी और व का नाम तुम्हें पत्रफ की तुम्हारे मास्टर की अथे का नाम तुम्हें दिया बोल देना अपने मास्टर से कि मैं उसे चंग सी की मौत का हर्थ लेक्र रहुंगा जा उसे बोलती है कि तुम मेरे मास्टर को हर्ट नहीं कर सकती तो परे जाओब में रास्ता बना रहा हुता है। और चांग से समझ आती है कुछ तो गरबर हुई है यहां के वो प्रेंस को बता दी है तो प्रेंसे से बताता है कि सिक्स वर्ल्ट को जोड़ने के लिए वंगली लेक में एक रास्ता था जिससे कि सर्फ इमार्टल से ट्रावल करते थे लेकिन जो नेलू ट्रेगन के नेलू न सुचती है कि इमार्टल उसके हस्वन को बचा सकते थी लेकिन वह मारा गया इसलिए वो देमेंस के साथ है और अब यहां सीनियर काट और तेशान किंग भी लेक्पे बहुच आते हैं वह समझ चाते हैं जो कुछ भी हुआ है और तभी यहां पर उसी रास्ते से डेमेंस आत लेनी पडी और वहार देमन्स और इमपार्टल्स depth केव लिच राइद शुरू हो जाती है और वहाएन यहां पर इल्यूसें स्टोन कआयुस करते हैं जिससे कयसे कभी मारा जा सकता है ठीम बीन सारे स्टोन को खतम कर दीते हैं और मास्टर किन से निर सीनियर मोंeral को तुम्हारे हस्वन ने इम्मोर्टल बार्ड को बचाते हुए अपने जान दे दी तुम्हें अपने प्यार के रिस्पेक्ट करनी चाहिए तुम्हें इस डैमन्स का साथ नहीं देना चाहिए लेकन जो है उसे बोल दी है तुम अभी उतने बड़ी नहीं हुए को तुम मुझे मास्ठी लूफे आते है जो इस सभी डैमन्स को मार देते है और रस्टिंग साथ और आपने जान बचाने के लिए और जहां से चले जाते है की तुम कैसी हो आए कि कि माश्य लुब्रे को बोलते है कि तुमने इस मुसिवत को तर दो ताली दिया धरिशान कि बोलते है तुमनी लीक में श्यूमनी व Haiti को वाटर कि मैं तुम्हारे साथ चलता हूं और वो बोलते हैं कि अपना ख्याल रखना क्योंकि यह बहुत ही डेंजरस है और यह दोनों चले जाते हैं प्रिंस चौंग से को बताता है है वेंली लेक के वाड़ा में स्प्रिच्वल पावर्स इतनी ही जादा है कोई भी हमें चाहे हो कित में तो प्रिंस पॉलता है दुम्हें को ब Cool Will just go आ सकते हैं तुम्हे तैवित खड़ाब हो डाएक चाहेगी जाएरस ब्लती कि मास्टर को गए काफी टाइम हो चुका है लिक드平ड वापस नहीं आ падते हैं मुझे उनकी फिक्र है मिस चांग सी उसे बोलती है कि ये मेडिसन ले लेना ताकि तुम्हारे तवित खड़ाब ना हूँ और तेंस्या उसे मेडिसन दे रही होती है और अब मिस चांग सी प्रंस से बात कर रही होती है तेंस्या चांग सी को बोल दी तो तुम हो मास्टर लूफे के नियो स्टुडेंट तुम नहीं जानती है मेरी मास्टर मास्टर लूफे को बहुत टाइम पहले से जानती है और तुम्हें इस तरह अपने मास्टर की फिक्र नहीं करनी चाहिए तुम थो बस अक्टिंग कर रही हो हजह इन दूनों के विछ अर्वमेंट बठ जाथा तो चॉंक सी तंशुअ को बस कर दिये तो मिस चॉंक सी आदि है सो है मेडिसन को फेक दी ती और बोल दिये मैं थो मिस चॉंक सी को मेडिसन दे रही थी पर इसने मुझे धाका दिया चौंक से भी बोल दिया कि यहीं मुझे से बास बाते किये जा रही थी और है प्रेंस मिस चौंक सी को बोलता है मुझे नहीं लगता कि चौंक सी बिना मतलब कि इसी को परिशान करेगी और देखते हैं कि सीनियर गौडर मास्टर लूफे लेवनले लेकर बोटम में जाने की कुशश करें ताकि उससे को ब्लॉक किया जाए अब देखते हैं कि सीनियर गौड पापस आ चुके है देखते हैं कि मास्टर लूफे यहां नहीं है चंग सी हमसे पूछते हैं कि मास्टर का है सीनियर गट बता दे हैं कि लूफ है ने पनी पावर्स का यूज़ करके मुझे बाहर फिक दिया और खुद वो बहुत बड़ी खत्रे में है जायद अब वो मर चुका होगा और याँ सब ही सौक ही हो जाते हैं और याँ चंग सी अब मास्टर लूफ है के पास पहुचा दी है वो देखती है कि मास्टर पूरे तद से कमचोर हो चुके है मास्टर चंग सी को बोलते है यह रस्टिंग सोइल और कलरफूर स्टोन का यूज़ करके चल्दे से उस रस्टी को ब्लॉक करो तुम यह कर सकती हूँ लेकिन चांग सी बोलते हैं कि मुझे तो यह आता भी नहीं तो मास्टर बोलते हैं कि मुझे तुम पर भरुसा है तुम कर सकती हूँ और आप चांग सी ट्राइ कर दीती है और वो मास्टर के पास आकर उन्हें बता थी कि उसने कर दिया वो मास्टर को बहुत ही ठाने की कोशिश करती है लेकिन मास्टर की शारी पावर्स खत्म हो चुकी है वो जैसे मास्टर को कैस्ट करती है मास्टर लूफए को तो होश आ जाता है और जांग से बेहोश हो जाती है वो जांग से को बाहर लेकर आते है और यहां मास्टर सबको बताते हैं कि डेवन बॉल का रास्ता ब्लोक हो चुका है यह सुनकर सभी खश्च हो जाते हैं मास्टर लूफ है यहां सीनिर गोट को बोलते हैं कि उनके उस्प्रिच्वल पावर्स बहुत ही कम हो चुकी है पहली वाली चंग्ची जैसा है और समझ जाती है कि मास्टर लूफ है ने इसके फेस को छुपाया हुआ था तब है यहां पर तेंश हुआ चंग्ची के लिए मैडिसन लेकर आई होती है वो चंग्ची को देकर हैरान ही हो जाती है तो बोल दे कि यह तो वही चंग्ची है मैं सबको बताने चा रही हूँ जंग्ची उसे रुकने की भी कुशुश करती है लेकिन वो चली जाती है और है वो सीनियर गॉट को बता दे दी है यह देमन चंग्ची बापास आ चुकी है तो नियू वाली चंग्ची है तो पहले वाली ही जैमन है अब सीनियर गॉट यहाँ पर चंग्ची को कैद कर लीते है सबहे लोग चंग्ची का फेस देकर हैरान हो जाती और चंग्ची तो समझ ही नहीं पारे कि उसके साथ ये सब क्या हो रहा है और तर जंग्ची की मास्टर लूफे को बता दी दी है चंग्ची का फेस टरबिल हो चुका सीनियर गॉट ने उसे क्याद भी कर लिया है और आप चल्दे नहीं कहे तो चंग्ची को मार दिया जाएगा और यहाँ मास्टर को रिकवर होने के लिए चंग्ची को मारने वाली होती है लेकिन मास्टर लूफे आ जाते है तो सीनियर गॉट इसे बोलते हैं कि तुम इस टैमन को क्यो बचा रहे है हमने इसका चहरा हमसे छुपा कर रखा था तो मास्टर लूफी बोलते हैं कि कोई डैमन नहीं है पहले वाली चंग्ची जैसा है यही एक बचे मास्टर लूफे ने इसके फेस को चुपाया था आगी कोई चंग्ची को नकसान न पहुचा है और मास्टर लूफे हैं सब को बोलते हैं कि अगर किसी ने चंग्ची को हट किया तो मैं उससे नहीं चोड़ूँगा वो चंग्ची को लेकर चले चाते हैं और यहां मास्टर चंग्ची को बोलते हैं कि मैं तुम्हें सब कुछ एक्सप्लेइन करूँगा वो चंग्ची को सुला कर चले चाते हैं और थे कुलरन किंग मास्टर लूफे को बोलता है ठीक है आप मान लेतिये कि वो चौनक्सी नहीं और आज हम लोग अपने जीत को सलिभरेट करने वाल है तो तुम हमें जो television करो और थे देखते हैं कि प्रंस चौनक्सी के पास आता है अपने अंकल को बचाने के लिए वो खुद एक जैमन बन गई इसलिए मास्टर लूफे अनसे मार दिया तो ये चांग सी बोल दिया कि मैं उनकी तरह नहीं बनूँगी इसका अदला वो बोरी थी तो प्रेंस उसे बोलता है कि तुम उसके बारे में कुछ नहीं जानती और मैंने चाहता उसके साथ जो भी हुआ वो तुम्हारे साथ हो तो ये तुम यहां से बापस चली जाओ तो इन चंग सी बोलती है कि मुझे नहीं जाना लेकिन मास्टर से बोलते हैं कि तुम दोनों ही मेरे लिए एक हो माच चंग सी बोलती है कि आपने मुझे सीनियर का नाम दिया उनका मैसिकल वैपन आप मुझे एजस सबस्टिट लाए है यहां पर आप मुझे उनकी जगह पर यहां लाए है लेकिन मास्टर से बोलते हैं कि नहीं ऐसा नहीं है और ऑँ मास्टर को ह personnes के और बूलती है कि ठीक है मैं मान ले दीओ कि मैं एक सबचिट रूट नहीं हूँ और मास्टर उसे बोलते हैं कि मेरे लिए इस पूरी दुनिया में जो सबसे important person है वो चंग सी है और तब यहां पर जिंग सिंग आजाती है और माशलूफे इसे बोलते हैं कि चंग सी का खयाल रखना और जिंग सिंग और चंग सी यहां पर काफी enjoy करते हैं और इधर immortal world में celebration स्टार्ट हो जाता है चंग सिंग चंग सिंग को बोलती है कि तुम भ लागता है लutas cow purchase लेशीट करते हैं जैसे वाली चंग सी करते था चांद को देगते हैं कि आ विलीब हो रहा है है यह पहले वाली चंग सी ही है जैसे कि वह पसंद करता तक अच्ग समद gifted अ básě लेकिन यहाँ पर Master Luffy सीधा से मना कर देते हैं तो उन्हें मिस चांची से शादी नहीं कर दी मिस चांची सिर्फ उनकी दोस्त है मैं Senior Caller Kulon King Master Luffy को Force करना चाहते हैं अब मिस चांची भी बोलती है हम दोनों दोस्ती बने रहे तो अच्छा रहेगा अब यहाँ पे जो तिन्शान केंगे तो बोलते हैं कि मैंने देखा है कि चांची बहुत ही अच्छी है एक अच्छे इमोटल है तो Master Luffy को बोलते हैं क्यों ना आप चांची की शादी मेरे संसे कर वाए और यह सुनकर तो चांची खबरा ही जाती है तो माचे लूफे बोलते हैं कि चांची के अभी शादी नहीं करवानी तो सीरे कोर बोलते हैं कि ऐसा क्यों अभी हम इस चांची बोलते हैं अभी चांची बहुत ही यंग है इसलिए लूफे उसके शादी नहीं करवाना चाहता और इधर देखते हैं कि प्रंस चाओ आये होते हैं और इसकी नजर चांगसी पर पर दिये चांगसी का फेस देखकर हरान हो जाता है यह उसे बताया जाता है कि यह लूफे के जिसाइपल है इसका फेस मास्टर लूफे ही ने छुपाया हुआ था जो कि अब रिबेल हो चुका है और आप प्रंस चाओ समझाता है कि यह वह पहली वाली चांगसी ही है और इधर देखकर इंसान प्रंस सबको बोलता है कि मुझे भी चांगसी पसंद है और चांगसी को भी मुझसे शादी करने में कोई प्रब्लम नहीं होगी और तभी यहां एंट्री होती है प्रंस जाओ की जो कि बोलता है कि चौंग्सी से शादी को ही नहीं कर सकता चौंग्सी मेरी फ्यांसी है उसके शादी मुझसे होने वाली है वो चौंग्सी को बोलता है अगर तुम्हें शादी से बचना है मैं जैसा बोल रहा हूं वैसा ही कर तो मुझे पुल दें कि मेरे सन्यवी जो कुछ भी किया उसके लिए माफ़ी चाहता हूं, वह अभी भी थूड़ा बच्चा ही है चाहते हैं कि चांग जी की शादी इंसान के सन से हो, यह चाहते हैं कि चांग जी इन सब से परिशान होकर वहाँ से चली जाती है और प्रंस चाह उसके पीछे तो चांग से बोलती है कि आपने मुझे बहुत परेशान कर लिया वैसे भी आपकी फ्यांसी मेरी सीनियर थी सबको बता है कि उन्होंने आपके मेरेस प्रोपोसल को एकसेप नहीं किया था आपका प्यार एक तरफा था तो प्रंस चाह बूलता है कि तुम इस नाम को डिसर्फ नहीं करती तुम बस एक सबस्चिट हो तो यहां चांग से बोलती है कि मैं कोई सबस्चिट नहीं हूँ वैसे भी सीनियर मर चुकी और ना जाने वो कैसी थी जिससे आप अभी तक नहीं भूल पाए है वैसे भी उन्होंने आपको एक्सेप्ट नहीं किया है और ये सुनकर प्रंस चाह तो रोही परता है उसे चांग सी के याद आने लगती है वो बोलता है कि तुम नहीं जानती कि वो मुझे कैसे ट्रीट करती थी तो अब चांग सी प्रंस चाह को सारी बोलती है प्रेंस जा बोलता है कि मैं जाता हूँ यहां से और दिखते हैं कि प्रेंस और प्रेंस प्रेंस को बोल दिया क्या तुम्हें भी लगता है कि यह वही वाली चौंगसी है तो प्रेंस बोलता है कि तुम्हें क्या लगता है पर उसके साथ क्या हुआ उसे immortal बल्ट से निकाल दिया गया और उसके master के भी मौथ हो गई तो अब मेरी disciple को उससे कैसे compare कर सकती हो तो अब मिस चांगसी बूल दिये कि तो मिस चांगसी को पहली वाली demon चांगसी की जगर substitute बना कर लाए हो ये तो उसके साथ unfair है और अब इस बारे में master लूफे भी सोचने लगते हैं और विधर चांगसी आ दिया तो प्रंसेस उसे बूल दी है तो क्या तम घुर्ष तुम्हारे master जल्दी शादी करने वाले है मिस चांगसी से और प्रंस चांगसी को बोलता है क्या प्रंस चांगसी ने कोई बखवास की ये इन चांगसी बोलते है कि मैं ठीक हूँ और यहाँ वो थोड़ी उदा से master के शादी वाली वात सुनकर और विधर दीखते है कि कुलोन को उनके सामने ये लड़की होती है जो कि बोलते है कि प्रंस चांगसी को मुझसे शादी करनी हूगी मैं उनका सालों से बीट कर रही हूँ और उन्हें चांगसे के सिवा कोई दिखता ही नहीं और ये एक किंग के डाड़र है और यहाँ ये कॉलोन किंग को बोलती है अगर प्रंस जाओ ने मुझसे शादी नहीं की तो मेरे फादर आपके साथ सारे एगरिमेंट तोड़ देंगे और ये लड़की ये जे जेग है क्योंकि इसे कनवेंस कर लेती है कि तुम बस एक नर्मल लड़की हो तुमसे प्रंस जाओ शादी क्यों करेगा और यहाँ पता चलता है कि कोलून किंग ने जे जेंग के साथ ही प्रंस जाव से तैग की है और देर जेंग सिंग चौंग से को बता दी है कि हर जगे ये न्यूस फैल चुकी है प्रिंस जावब तुम से शादी करना चाहता है लेकिन चौंगसी बोलती है कि वो मेरे सीनियर से प्यार करते है अब है यहाँ दिन सान प्रिंस आ जाता है जोकि चौंगसी को बोलता है क्या तुम मेरे साथ घुमने चलोगी कुछ दिर के लिए लेकिन चौंग्जी उसे सीधे से मना कर दीती है और वो मास्टर के पास चली जाती है यहाँ पे सीनियर गौड मास्टर लूफे और मिस चांजी को बोलती है कि आर्थ पे डेमेंस ते दुवारा हमला किया है चाता हूँ कि तुम दोनों एक साथ जाओ लेकिन मास्टर लूफे बोलती है कि मैं चांजी का अपने साथ लेकर जा रहा हूँ वो दोनों चले जाते हैं और मैं स्चांजी बोलती है कि आप चंता आना करें मैं भी उसके हल्प के लिए जाती हूँ और यहाँ यह दोनों विस्ट्री के सामने हैं चंगसी यहाँ पर बिश्व मांगती है और मास्टर लूफे भी यहाँ पर यह सारे माटल्स ध्यान कर रहे होते हैं पर इन्हें तोरने के लिए वह सारी इवल पावर्स होती हैं जिस पर मास्टर लूफे चंगसी को बताते हैं और अब वो इस माटल्स मास्टर के पास आते है और यह वही मोडल है जिसके जान चंगसी ने बचाई थी वो चंगसी को देखकर खुश था और वो चंगसी को बोलता है क्या मैं तुम्हें याद हूँ वह मास्टे लूफे बोलता है यह मेरे न्यू डिसाइब है और इसका नाम भी चंगसी है तो बोलता है क्या यह दोनों अलग लोग है मास्टे उसे सब बताते है और इधर प्रेंस को देखते हैं जो कि चंगसी कर रहा होता है अब यहाँ पर प्रेंसस आजाती है तो बोलती है तुम्हारे हाथ में क्या है तो वह नहीं बताता है और यहाँ वो प्रेंस के लिए एक गिफ्ट मे लाई होती है। लेकिन प्रेंस उसे नहीं लेता है। तो अब प्रेंसस बूल दी है। अंगसी ने जो तुम्हें मैडिसन का वक्स दिया था। उसे तो तुमने अब तक अपने पास संभाल कर रखा है। बताओ इसा क्यों है। लेकिन प्रेंस बूलता है इससे तुम्हारा कोई वास्ता नहीं। और यहाँ विचारी को काफी भुरा लगता है। इथर दिखते हैं कि डेंस ने लोगों पर हमला कर दिया। और अब यह सब यहाँ डेंस से फाइट करते हैं। लेकिन चांगसी यहाँ घायल हो जाती है। तो मैस चांगसी मास्टर को बूलती है। कि मेरा क्लिनिक पास में ही है। तुम चांगसी को वहाँ लेकर चलो। यहाँ उसका चीटमेंट वहीं करूंगी। और यहाँ पे बहुत सारे लोगों पर डेंस ने थुलती है। तो बता वह बूलती है। तो आप मैस चांगसी का बहुत ही खयाल रखते हो। कहीं तुम अपनी ड्यूटी को ना बूल जाना। तो मास्टर लूफी बोलते हैं कि मैं अपने डूटी कभी नहीं भूला हूँ और मैं चौंगसी का भी खयाल रखूँगा और यह दोनों चौंगसी के लिए मेडिसन त्यार करते हैं और इधर चौंगसी को भी होशा जाता है यहां मास्टर उसे मेडिसन देती हैं और बोलते हैं कि बस तुम रेस्ट करों और अभी तर मैं चौंगसी को हार्ट पॉइसन का मेडिसन दीती और बोल दी हैं यहां असपास सभी लोगों पर हार्ट पॉइसन का असर है वो सभी एक दूसरी को नुकसान पहुचा रहे हैं तब ही यहां पर बहुत सारी लोग इन सब पर हमला कर दीते हैं और यहां मास्टर लूफे इन सब को रोक दीते हैं और चौंगसी हैं इन सब को मेडिसन देती हैं जिससे कि यह सारी लोग ठीक हो जाते हैं अभी यहां पर एक डेमन मास्टर लूफे पर हमला कर दीता है और डेमन ने उन पर हाट पोईसन की उस किया जिस्से कि वह हर्ट भी हो चुके है वहाँ चौंग जी के पास चौंग जी को अभी भी खायल रखने के जरुवत है और यहां चौंग जी नहीं चाहती कि मस्टर को म चाहती है लेकिन मिस्टाउंजी मास्टर की फ्रेंड भी है तो उन्हें मानना परता है चौंग जी की भी तवित खराब होती है उसका चीट्मेंट तो मिस्टाउंजी कर सकती है और इधर कुछ ही माटास बात करें हुते कि शाधी करने वाले और यह संकरता संग संक को काफे गुसादार हो बूलती है कि रूमर्स क्यों फैला रहे हो तो चेफंग उसे रोगता है कि तुम्हारे फ्रेंड को कुछ भी नहीं होगा वह मास्टर लूफे की डिसाइपल है तो तुम इसके चंता ना करो इधर मिस्टाउंजी चंग सी का मैदिसन देती है और तेंशा को ब अब की इसके फ़्स के रहे हैं और यहां मास्टर लूफे के हट में शुरू हो जाता है यह अँब मेडिटेशन करते हैं तो यहां पर चंग सी आ जाती है माश्टा ज मैश्चें की पास जादी है कि आपके तव्यत χराब लगर से आज कौक प classify अपम कुछ असीड पी год में तो ही यहां पर मिस्सेत चांजी की कुछ दो के कि तुम्ह नहीं झाई ता उस्ऐ तो बोलनी के कि तुम अपने मुट कुछ दून का इसुम्हार से नहीं MP3 पाyle कर देन की और इसिटें को भूर लगता था मेरी कंडिशन खराब होती जा रही है और मैं चाहता हूं कि तुम ये बात किसी को ना बताओ और मैं चाहुं से बूलती है कि ठीक है मैं तुमारा चीटमेंट करूंगी और इधर ते शुआ प्रेंसस दोनों भी प्लानिंग कर दिये है कि दोनों चाहां को सवक सिखाएंगी और या ते शुआ चाहां को मेडिसन दे दिए इस बज़े से चाहां को काफी पेन होता है और च और प्रेंसस को धका दे दीती है तब यहां पर प्रेंसस को बचा लेता है और प्रेंसस को बूलता है कि मैं तुमारे अगली गर्ले नहीं हूं वो मेरी सीनियर थी तब ही आपर जिंग सिंग आजाती है और यहां वो संगसी को बता दी तो हर जगर ये बात फैल चुकी है मास्टर लूफे और मिस चांसी शादी करने वाले हैं इसलिए मिस चांसी यहां आई है और संग सिंग यहां प्रेंस को बोलती है कि अपना ध्यान र कर रहे होते हैं लेकिन हाट पॉर्जन के असर के वज़े से अपनी डिसायर्स को कंच्रोल नहीं कर पा रहे होते हैं वो दोनों साथ है तब ही यहां पर मैस चांसी आजाती है और वो बोलती है कि तुम्हें अभी कॉल्डन मेरे प्रेसर की प्रेक्टिस बंद कर देनी चाहि है तुम पर बहुत सारे रिस्पांस्पिलिटी है तुम इम्मोर्टल बर्ल्ड के सूपरवाइसर हो तुम्हें साथ आम लोगों की सेफटी भी तुम्हारी ड्यूटी है और अब मिस चांसी उसे बोलती है क्या तुम सच में चांसी को सिर्फ अपना डिसाइपल ही मानते हो ह हम दोनों ही इस बात को अच्छे से चांते हैं कि तुम चौंग सी के लिए क्या फील करते हो तुम्हें चौंग सी को यहां से जाने देना चाहिए लेकिन मार्श लूफ ही बोलते हैं बहले ही मैं हार्ट वैसन के सर के वज़ए से इसका मतलब यह नहीं कि तुम कुछ भी बो और यह सब सुनकर तो मस्चांसी को काफी बुरा लगता है और वो बोलते हैं कि ठीक है मैं समझ गई कि हम दोनों सिर्फ दोस्त हैं और इधर चौंग सी मास्टर से मिलने आई होती है इसे बोल रही होती कि चली जाओ लेकिन लास्ट टाइम मस्चांसी ने उसे बाहर निकाल और इतर सीनियर मूँ पास आते हैं और नों बोलते हैं कि मुझे चौंग्छ से मिलना लेकिन मस्चर से मना कर दी देती हैं अब मесचांसी आपके रहने के लिए आई हैं सबको यहीं लग रहा है कि आप में चांगसी को कोई भी जूठी आसते वह सिर्फ आप भरोसा करती है आप उसे दुवारा अकेला छोड़ देंगे लेकिन मास्टर लूफे बोलते हैं कि अब तुम जा सकते हो तुम्हें चांगसी की फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं हैं वो मेरी डिसाइपल है और इधर देंस्वा चांगसी को आकर बोल दी है कि त्यार हो जाओ मास्टर लूफे ने तुम्हें उनका पैलेस छोड़ने को बोला है तुम चंता ना करो तुम्हारे मास्टर का ध्याना मैं रखूंगी लेकिन चांगसी उसे बोलती है कि मुझे तुम्हारे बात पर भरुसा नहीं मेरे मास्टर मुझे ऐसे अकेला नहीं छोड़ सकते और इधर चंगसी देखती है कि मैस चंगसी का सारा सामान मास्टर लूफे के पैलेस में ट्रांस्फर हो रहा होता है तो अब वह मास्टर लूफे के पास शादी है और वह उने बोलती कि मैं आपके लिए चीज़े और फिर मुश्किल नहीं करना चाहती मैं यहां से चली जाओंगी लेकिन मास्टर यहां उस पर गुसा होते हैं और बोलते कि तुम कहीं नहीं जाने वाली यहीं तुम्हारा घर है तो चांग से बोल दिये सीनियर कोड़र बाकी सारे मोटर्स को ल मास्टर से बोलते हैं जब तुमने अपना मन बना ही लिया है तो मैं तुम्हे नहीं रोकूँगा आपके आपकों मार्डस के ऐते होता है शामान ले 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 थिए और ना नियुकत करती के अ करती यह को एक तिन मास्टर रोफॉई के आविल बन सके यह सुनियर मोड चांची का खियाल रखते हैं वह स्अपिश की तरह ही छीट करते हैं और यह मास्टर रूफॉई तरह की करते हुए देखकर खुश थे और उन पर हाट पॉइसन का से और भी जादा बढ़ रहा है इधर को लॉन किंग चाहते हैं कि मास्टर लूफ है और उसकी सेस्टर सांसी के वैदिंग तो हुई दात में प्रंस चाह और जी सिंग का भी वैर्स हो जाए लेकिन यहां प्रंस चाह इसे शादी नहीं कर सकती वह सिर्फ उनके दोस्त है और यहां मास्टर लूफ है मिस चाहँ से को थेंक्स करते हैं कि उन्होंने मेरेस पॉपोसल का एकसेप्ट नहीं किया और उन्होंने लास्ट टाइम उनसे रुड़ली बात किया था तो वह उनसके लिए भी माफी माफी म तुम मास्टर भी बोलते हैं कि ठीक है जैसा तुम चाहो कि अगर शायद cet kg मिले तो अपनी फिलिंग्स को कंच्रोल ना कर पाहूं और इतर मास्टर लूफ फे चॉंगसी को बोल और कि टुम ने मेस ऐँतों ओता है कि हौता और चांगसी डक का नियो की है और है से चंक से ठीक से बात भी नहीं करती है क्योंकि कहीं नहीं कर दियां। मुझे आपको चोड़कर नहीं जाना चाहिए के आपको छपकर नहीं चाहिए था है मुझे आपके साथ मैंने पाए नहीं हुआ प् disinfect है और भी इसे बलते हैं कि ये सब तुम्हारा एक्रीम है युज़ से बेहुश हो जाती है कि हम आशर समाझ करें दें कि यह बस हाइप परसन का असर है जिसके वज़े से वो अपनी फिलिंग्स को कंच्रोल नहीं कर पाए और चांग सी को लाकर सुला दे दें और सेंग सी को बोलते हैं कि चांग सी का ध्यान रखना और चांग सी को यह पता ना चलिए उसे मने आया था और चांग सी झांग सी को बोल तीए मस्चर मज़स मिलने आए थी लकिन ज llan को से मस्चे पर इस सब ऑसका ऑसका च्रीम ही था और समय देख तेंज का कोई बोल रहा होता है कि मैस सांग सी को मार दूं ऐढ़र अगर घीटरॉ यह वर जाएगी तो ल मुर्टल बल्ड में कुछ बड़ा होने वाला है और मिस चांजी की मुझ से सभी दुखी होते हैं मिस चांजी के ब्रादर कुलोन किंग उनकी मौत के बज़े से पूरी तैसी तूट जाते हैं मिस चांजी को बोलते हैं कि तुम्हें कभीБि मस्टर लूफे का इंतसार नहीं करना चाहिए था और अधे तैस्ति वा गुलोन किंग को बोलती है मीरे मस्टर को मारा है किसी ने और मुझे लगता है ये चांजी ने किया है ठूकि वह नहीं चादी थी कि मिस जांसी की शादीए। कि तुम ने கूंसी को क्यों मारा। कि वह पूलते हैं कि उन्होंने उसे नहीं मारा है। और सीनिहर मुपी यहां सीनियर काथ को बोलता है कि चांसी ऐसा नहीं गर सकती। चांसी को गैद कर लिया चुआता है मास्टर लूफे सीनियर गॉट को बोलते है कि मेरे डिसाइबल को छोड़ दे वो किसी को भी नहीं मार सकती और इधर प्रेंस सीनियर गॉट को बता दिये आपको तो जोही और उसके मास्टर यादी होंगे बिल्कुल उसी तरह चांसी अपने मास्टर लूफे को पसंद कर दिये तो ये पॉसिबल है कि उसने मिस चांसी को मार दिया होगा लेकिन सीनियर गॉट उसे बोलते है तुम्हें पता है तुम क्या बोल रही हो अगर तुम्हारी एक ख़बर गलत निकली तुम्हें सजा के लिए तयार रहना और इधर जी सिंग प्रशाओ को बताती है कि उनकी आंट की मौत हो चुकी है और इस संदे ही वो चला जाता है तुम्हें तैंश्वा आती है जोंकि जी सिंग को बोलती है कि मेरी मास्टर को किसी और ने नहीं बलकि चंक्सी ने मारा है और यह प्रशाओ देखते हैं कि उसके फादर चंक्सी को मारना चाहते है तो यह प्रशाओ बोलते हैं कि अभी यह प्रूब नहीं हुआ कि चंक्सी ने मेरी आंट को मारा है तो आप चंक्सी को कुछ भी नहीं कर सकते और इधर प्रस्टा अपनी आंट की मौट से काफी दुखी होता है और वो मास्टर लूफी को बोलता है कि यह सब आफी की बज़े से हुआ है आपकी बज़े से मेरी आंट की मौट हुई है और इधर प्रेस्टा सोच रहाता है कि आखिर चंगसी उसके आंट को क्यों मारीगी अभी यहां पर एक मैस कलपाथ आता है इसे फोला करते हुए पहुचता है तो वह देखता है यहां चंगसी होती है और वह देखता है कि चंगसी के पास एविल पावर्स है निकि यह उसके पहली वाली चंगसी है अभी यह मास्टर लूफे आ जाते हैं और वह उसे बताते हैं कि यह पहली वाली चंगसी ही है और मास्टर लूफे प्रेस्टा को बोलते हैं कि मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए हम दोरों इस बात को अच्छे से जानते हैं कि चंगसी ने तुम्हा तुए जाओ भूटड है मैं उससे प्यार करता हूं और आप का इससे कोई मतलब नहीं कि मैं उसे क्या बोलू और वहां बेट माच्यलूव करते है घ fringe के नहीं मार रहा था इस ने बोला था ऐबर मेरे लिए और उसे आंसर नहीं करते हैं और एदर प्रेंस परेंस जाओ को बोलता है और मूझे पता कि छांते ने में से को नहीं मारा है ब्रिस उसे बचा लो लेकिन प्रेंस जाओ बोलता है तो तुम चांते हो कि मेरे पास elen- onto ओर प्रेंस जाओ फादर को बोलता कि मुझे पुरा यगीन है कि चंग सी ने मेरी आंड को नहीं मारा है यह मेमर्जर को ढोनना चाहिए चाकि हमारे आंड को इंसाफ मिल सके और थे कोलोन के के, सिनियर कोट को बोलते है कि छांगसी को साचा कथ मिलीगी मैं सिनियर कोट बोलते है सारी班 को बबाद ही बुरे सजा दी जाती है सिनियर मुह है, आओ, प्रेस, जाओ, प्रेस और माशे Guy के पास ये मेसेज भछा देते हैं छांगसी भढ देます यहाई यह सो चंगसी को बचाना चाहते हैं लेकिन सीनियर गौड चंगसी को नीचे फेक देते हैं और अगर कोई एक फरहा से नीचे किर जाता है तो उसकी सोल पूरी तरह से डिस्ट्रोई हो जाती है यहाँ दुखी होते हैं कि चंगसी को नहीं बचा पाए लेकिन माशलूफे यहां चौंगसी को बचा लेते हैं और यहां कुलोन किंग सीनियर गॉट को बोलते हैं कि मुझे अपने सिस्टर की मौत का बदला चाहिए और मैं वो चौंगसी को मार कर लूँगा लेकिन मास्टर लूफी बोलते हैं कि कोई भी चौंगसी को हट नहीं कर सकता तो यहाँ प्रेंश जाओ बोलते हैं कि अपनी आंट की मत का बदला मैलूंगा और वो चौंगसी पे हमला करता है यहाँ मास्टर लूफी चौंगसी को बचा लेते हैं और प्रिंस चाउप ने फादर को बोलता है, उनका बदला पूरा हो चुका है तब वो चौंगसी को हट नहीं कर सकते जैसे कि कुलोन किंग को काफी घुसा आता है और प्रिंस चाउप मास्टर लूफी को बोलते हैं कि उन्होंने अपना प्रमिस पूरा किया रो चला जाता है यहां कुलोन किंग सीनियर गॉट को बोलते है कि अब मैं कभी भी आपकी ह़ल्थ नहीं करूंगा और सीनियर गॉट को यह काफ़ी गुसा आता है माचरलुफ हे पे और वो यहांसे चाने लगते हैं लेकिन माचरलुफ हे उन्ने ही रोक लेता है जैसे सेनियर गौट के अगेंस्ट नहीं जाना चाहिए था लेकिन माश्चर से बोलते हैं कि तुम्हें बचाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूं तुम बस खुद को सेफ रखो और अब माश्चर लूफ हैं सीनियर मो को ठैक्स करते हैं उन्हें मैसस पेजने के लिए कि को कैसे बचाएंगे जाउते के चाहिए उसके पास सिवल्ड पावर्स हैं या नहीं वह हर हाल में उसे सजा देनागे तुम तुम च matching ना करो मैं चाहिए हूं ग दो कि बोलते हैं कि तुम्हें अपने में प्रम स चाहता हूं उससे उसे अपने तो और साथ ही साथ मैं इसके आल्म पर सेंवने के मेरा सक मेरे बुंचे करने मेल सकता है तो अब मास्टर बूलते हैं तुमने काफी समय से golden mirror process की practice की है तो अब तुम्हें चांगसी की evil powers को उसके body से अलग करना होगा इस तरह तुम चांगसी को भी बचा लोगे और तुम अपनी duty भी कर पाऊगे और अब सभी लोग immortal's hall में जमा हो चुके हैं तुम्हें चांगसी बताना पड़ेगा कि वह मिस चांगसी से क्यों नारास थी और यहां चांगसी बोल दी है कि वह मिस चांगसी और अपने मास्टर दोनों के respect करती है और उसके दिल में अपने मास्टर के लिए सिर्फ respect है और कुछ भी नहीं कि सुनकर मास्टर को थोगा बड़ा भी लगता है और यहां चांगसी सब बता देती है कि उसने नाइट मेर में देखा था कि उसे कोई मिस सजांगसी को मारने का अज़र दे रहा था पर उसने ऐसा नहीं किया था तो सीनियर गड़ बोलते है यानि कि तुम भी एक टामान हो लेकिन अब यहां पर प्रेंस से चांगसी को डिफेंड करते हुए बोलता है तो वो सिर्फ चांगसी का एक नाइट मेर था आप उसके वेसेस पे चांगसी को सजा कैसे दे सकते हैं में मैं स्चांगसी के रियल मज़र को ढोड़ना चाहिए और यहां पर सीनियर मू और मास्टर लूफ ही दोनों ही बोलते हैं चांगसी मज़र नहीं है तो आप उसे सजा नहीं दे सकते हैं पर यह सब सुनकर तो सीनियर कोड को और भी गुसा आ जाता है कि कोई भी अब उनकी बात नहीं मान रहा है और यहां वो बोलते हैं आज मैं चांगसी को सजा देख कर रहूँगा और मैं भी देखता हूँ कि मुझे कौन रख सकता है तो आप मास्टर लूफे बोलता है कि ठीक है हम चांगसी को आइस प्रिसन में भेज़ देते हैं अगर वो एक डेमन रही तो डेमन उसे बचाने जरूर आएंगे और बरना चांगसी की इनोसेंस प्रूब हो जाएगी तो आप प्रिंस मास्टर लूफे को बोलता है आप जानते हैं कि आइस प्रिसन कितना खतर नाक है चांगसी वहां नहीं रह पाएगी लेकिन चांगसी बोलती है कि अगर मास्टर यहीं चाहते हैं मैं जाओंगी तो मास्टर को बूलते है कि मुझे आप में भरूसा है और अब चांगसी को आइस प्रिसन में लाया जाता है दूर्दाज करें चांगसी को बचाने का बस यहीं एक रास्ता था वो नाइट्मेर की जरी का इस में स्टांसी का फिंडरल होता है यहां अब बूलता है कि मैं हर हाल में हमसी का इस प्रिशन से बचाना चाहता हूं लेकिन प्रण्स जाओ बूलता है मास्टर लूफा इने कुछ सोचकर हिए चंगसी का इस बहुत हो तो कि मुझे पता है वह भी नहीं चाहते है कि जौंग कभ मैं बेशने के लिए कैसे मान गए तो मास्टियों फे बोलते हैं कि चंगसी को बचाने का इससे बढ़िया कोई रास्ता नहीं था और इधर ऐस प्रेशन में सिर्फ स्राइब को रखने का चांगसी को अलग विसंस आ रहे होते हैं कि वह डैमन वर्ड में है और इसे कोई यंग मास्टर बोल रहा है को यह सब मास्टर लुफे को बताना चाहती है तब यहाँ पर तंशान प्रेंस आ जाते हैं चांगसी को नीचे उतार दीता है बोलता कि मैं तुम्हें करना चाहता और यहाँ वो चौंग सी के साथ बतमीजी कर रहा होता है और चौंग सी यहाँ खुद का बचाना चाहती है उसके गले में जो पेंडिन्ट होता है वो नीचे गिर जाता है इसी पेंडिन्ट के वज़े से चौंग सी के सारी इवल पाबर्स कंट्रोल में होती है और जबकि ये pendant नीचे गिर चुका है तो अब चंग से तंस चंग टंस पे हमला करती है और वो ये दिख कर डर जाता है कि ये एक डामन है और यहां से भागता है और यहां सबको पता चल जाता है कि आईस प्रिसन में कुछ हुआ है और सब यहां बहुत चा जाते हैं सीनियर मुझ देखते हैं कि चंगसी हाँ वेहोश हो दी है और अब सब को पता चल चुका है कि यह पहले वाली चंगसी ही है और इसके पास भी इबल पावर्स है सीनियर कट चंगसी को मारना चाहते हैं लेकिन हम आशालूफे आ जाते हैं तो वो इवल पावर्स के साथ जन्मी है और चौंग सी बोलते हैं कि आखिर मैं हूँ कौन और मुझे इस तरह क्यों सब्ट्रीट कर रहे हैं तो माशलों से बोलते हैं कि तुम जिंदा ना करो तुम्हें मैं बचाओंगा तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूगा चौंग सी बोलते हैं कि मुझे अपने भरोसा है आप मुझे कभी भी अकेले नहीं छोड़ेंगे और अधे सीनियर कॉट माशलोफे को बोलते हैं कि अब बताओ मुझे क्या है ये पहली वाली चौंग सी ही है माशलोफे बोलते हैं कि लास्ट टाइम चौंग सी से मिलने के लिए प्रंसेस और तंशान प्रंस किया था आप उन्हें बुलाएं और दोनों आचाते हैं माशलोफे यहां तंशान प्रंस को पनिश करते हैं वो senior got को बोलते हैं कि इसने चंकसी के साथ बतना में ही सी की और अब वो उसे मारने वाले होते हैं लेकिन senior got बोलते हैं कि इसे सजा तेन्शान किंग देंगे तो तो तुम इसे छोड़ दो और senior got यहां princess को बोलते हैं से सजा नहीं ना दी जाए पर कोई इसके नहीं सुनता और यह सीनियर को और माशलूफे को बोलते हैं कि तुम्हें पता है कि चौंग सी के पास इविल पावर्स है और वो कभी भी किसी को नक्सान पहुंचा सकती है उसका अपनी पावर्स से कंट्रोल नहीं है कभी उसका यू तब तक हम चौंग सी को आइस प्रिजन में सुला देंगे जिससे कि यह खत्रा भी नहीं रहेगा कि चौंग सी किसी को हट करेगी तो सीनियर कोड भी यह एकसेप्ट कर लेते हैं माशलूफे चौंग सी को बोलते हैं तुम बस इसे एक जीम समझो मैं जल्दी तुम्हारे प हार्ट पोईसन का असर और भी जादा बढ़ चुका है उनके पास मैडिसंस भी होती है पर वो उसे फेक देते हैं क्यों को इनहें लगता है कि चौंग सी जस्त तर्ट से भी गुजर रही है उसके सामने उनका ये पेन कुछ भी नहीं और इधर तर्शुआ आइस प्रिजन म मास्टर को देख कर खुश थी कि मुझे यहां से बचा है लेकिन मास्टर बोलते कि तुम इसी को डिसर्व करती हो कोई भी तुम्हें नहीं बचा पाएगा और देखते कि मास्टर लूफ है में कॉल्डेन मेरे प्रसस की प्रैक्टिस करते हैं और इधर प्रिंस और प्रिंस पियन हो रहा होगा और शो ही अपने साथ हो दिया बोलते कि मुझे यहां से जाना हो गा करता है कि तुम हमें चांगजी का बचाना है क्योंकि नील उनकी जो शौड है उसकी मालिक सिर्फ वही है वही है जो इस सौड को यूज कर सकती है किसी के पास इतनी पापर्स नहीं कि वह इस सौड को यूज कर पाए दिवाय उसके और इधर प्रिंसस को देखते हैं जिसकी सजा पूरी हो पर प्रिंसस बोलती है कि मेरे साथ जो हुआ उसकी वज़त तुम हो और अब यहां वो आती है तो प्रिंसस का वेट कर रहा होता है लेकिन प्रिंस भी उसे बोलता है कि तुमने जो गल्दी कि है उसके लिए मैं तुमें कभी माफ नहीं करूंगा तुम अब मेरे साथ काम कर करने वाली सिर्फ मेरे कली को अब तुम मेरी दोस्त नहीं हो हमारी वज़े से चंगजी के साथ उतना कुछ हुआ था और यह सुनकर तो प्रिंसस को और भी ज़्यादा दुख होता है वह जिसे पसंद करती है अब वह भी उसे अपना दोस्त तक नहीं मानता और अब वह सीन करता उसे और भी बुरा लगता है और यहां वह तरशान प्रिंसस के साथ मिलकर तै करती है कि वह चंगसी से अपना बदला लेगी वह आइस प्रिसन में पहुचा दी है और यहां चंगसी को हट करना शुरू कर देती है वह चंगसी को बोलती कि तुम्हारे वज़े से मेरा स कि वह चंगसी को नीचे उतारती है वह चंगसी के इस हालत से काफी दुखी होती है चंगसी को बोलती है यह सब मास्टर लूफे की वज़े से हुआ है थीन साल तक उसने आइस प्रिसन में रखा और एक वार भी तुमसे मिलने नहीं आया और चंगसी कुछ भी नहीं समझ प चंगसी को अपने पूरी तरह से याद आ चादी है वह अपने मास्टर को लाइक करती थी और अपने अंकल को बचाना चाहती थी पर उससे मार दिया गया और आप से पता चल जाता है कि उसके पास वह एविल पावर्स कहां से आई है और यहां जिंग सिंग चंग सी को बोल दिये कि मुझे माफ कर दो, तुम्हें जो नाइट मेर साथे थे, वो सब मैंने किया था और अब चंग सी इन दोनों को बोल दिये कि तुम सब मतलबी हो, सब ने मिलकर मेरा यूस किया सिर्फ लेकिन जिंसिंगों से बोल दिये कि मैंने हमेशा दिल से तुम्हें अतना दोस्त माना है भले ही तो मुझे माफ ना करो पर तो मेरी दोस्त हो और आप वांक्यू चंगसी को बताता है कि वो जैमन किंग नीलून की डाटर है और उसके फादर की मौत के बाद उसके फादर की सारी पावर्स और उसकी सौड अफ चंगसी की है और जिंसिंग की हाँ चंगसी को बताती है कि नीलून के साथ ही उसके फादर की भी मौत हो गई थी और वो अपने फादर की मत का बदला लेना चाहती थी इसलिए वो इमोर्टल बर्ड में ऐसा स्वाई थी तो आप वांग्यू बोलता है हमारे पास हमारे साथ जाने ही कि सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं है अगर इमोर्टल्स को पता चल गया कि तुम नीलून की डाटर हो और जिस तरह उन्होंने तुमहें आईस प्रिसन में रखा वो तुमें मार देंगे तो आप चोंग्यू बिटे करती है bell में जाएगी और वग्यू से बोलता है तुम्हारा वैसला सही है पते ही बहुते जादा गायल हो जाती है वो चौंग जी को बोल दी है कि अब मेरे पास टाइम नहीं है वो बोल दी है कि अब मेरे फादर की भी मौत का बदला तुम्हें लेना होगा और वो बोल दी है कि मुझे हो सके तो माफ कर देना और जेफ इंग जिससे वो प्यार करती है वो चौंग जी को बोलती है कि उसे बताना कि मैं उससे सच में प्यार करती थी और मैंने उसे भी धोका दिया है मैं उससे माफी माफी मागना चाहती थी और इसे के साथ जिंग सिंग की मौत हो चाहती है चंग्सी बहुत ही ज़ादा दुख्य हो जाती है कि उसके गलोथी दोस्त भी आप मर चुकी है और इधर दिखाया जाता है कि इम्मोर्टल टेमपल से ये मास्क मैंने सिल्ट को चुरा लेता है और इधर Immortals को पता चुल जाता है कि Ice Prison पर Demons ने हमला किया है मास्टर लूफ है यहां पहुचते हैं तो ने चंग सी दिख जाती है वो चंग सी का हग करते हैं और बोलते हैं कि तुम कैसी हो और चंग सी यहां बहुत तुकी होती हैं और बोलती हैं कि मैं 3 सालों तक Ice Prison में थी हर पल मैं दर्द में थी और फिर भी मैं यहीं सूचती थी कि आप मुझे बचाने आएंगे पर आप नहीं आएं मुझे वहाँ जन सीरो में लटका दिया गया था मैं कितने दर्द में थी यह सब आप ने किया और अब चंग सी बोलते हैं कि मुझे पता नहीं था कि मुझे यह सब क्यों सहना पर रहा है मैंने अपनी पास्ट लाइफ में जो गल्दी की थी उसकी सजा अब आप मुझे दे रहे हैं इसलिए अपने मुझे आइस प्रेजन में रखा और मास्टर समझ चा दे कि चंग सी को उसकी पास्ट लाइफ के बारे में पैता चल चुका है और चंग सी बोलते हैं कि मुझे लगता था कि मैं किसी की सब्चिट्यूट हूँ और मुझे अब पता चला कि वो मैं ही थी और चंग सी मास्टर को बोलते हैं कि आप कभी भी मुझे बचाना नहीं चाहते थे मैं कभी इमॉर्टन के लिए खत्रा ना बन जाऊँ इसलिए आपने मुझे अपने पास रखा और मुझे सजा भी दी लेकिन मास्टर लूफ है उसे बोलते हैं कि तुम अच्छे से जानती हो कि मैं तुम्हेरे लिए क्या फिल करता हूं तुम्हें सोच भी कैसे सकती हो कि मैं तुम्हें दर्द दूँगा तुमसे दूर रहकर मेरा विदल टूटा है और वो चौंग सी को बोलते हैं कि मेरे साथ चलो बट पर चौंग सी बोलती है क्यों ता कि आप मुझे दुबारा मार दे तब ही यहाँ पर बागे Immortals आजाते हैं और यहाँ सीनर गोट चौंग सी को बोलते हैं कि अब मैं तुम्हें मार दूँगा लेकिन चौंग सी बोलते हैं कि अब आप मुझे नहीं मार सकते हैं और अब चौंग सी Immortals पे हमला कर देती है मास्टर लूफे सब को बचाते हैं और यहाँ पर वांग यू भी आचाता है तो कि चौंग सी को यंग मास्टर बोलता है और वो सीनर गोट को बताता है कि यह नेल उनकी डाटर है यानिक उसकी पावर्स और सौट की असली माल किन मास्टर लूफे दिवारा चौंग सी को बोलते हैं कि अगर आप मुझे बचाना चाथे हैं तो मेरे साथ चौंग सी बोलते हैं कि का पैसा नहीं कर सकते हैं मैं जानते हूं ऑर वांग युँ वो सॉइट चौंग सी को दे अले ते यू उसके साथ की द्यमन बन जाती है मास्टर लूफ वही को बोलती है कि मैं आखरी वारफ से पूछ रही हूं क्या आपने मुझे कभी पसंद किया है लेकि मास्टर लूफ यहां आंसर करते हैं वो कभी भी उसे नहीं भूले हैं मास्टर लूफ यहां बहुत ही दुखी होते हैं और इन के साथ का आग्यमेंट होने की बज़े से फाइट चुरू हो जाती है और सब रुक जाते हैं और अब यह अपना फेस्ट रिविल करता है और यह तो सीनियर मुह हैं इसे देकर चंग से भी हरान हो जाती है और उसे पद बॉल्ड में अज़ा स्पार ही था और यहां सीनियर मुझ चंग सी को यंग मास्टर बोलता है बोलता है कि तुम्हारे फादर के बाद अब इस पूरे जमन बल्ड में तुम सबसे पावरफुल हो बताता है कि वह निल के लिए काम करता था और उसके बाद अब वह चंग सी क के लिए काम करेगा वह चंग सी के लिए कुछ भी करेगा वह चंग सी को बूलता है कि तुम अपने फादर का सप्ने को पूरा कर सकती हो वह सिक्स मल्ड को एक करना चाहता था लेकिन चंग सी बूलते कि भला मैं ऐसा क्यों करूं मैं मानते हूं को नील उन मेरे वाईलोसकल पर मैंनतों ने कभी देखा भी नहीं और नाहीं उन्होंने मुझे पाला है तो मुझे उसकी विष्ष क्यों पूरी करनी चाहिए लेकिन सीनियर मों से बूलते कि अब तुम भी एक डैमन हूं और इमोर्टस ने तुम्हारे साचों किया उसके बाद तुम्हें उसका बदला लेना है तुम बस अपने बिश्पूरी करने के लिए मेरा यूस करना चाहते हो तो सीनियर मों बूलते हैं मुझे पता है तुम जल्दी मेरे बातों को समझ जाओगी और नेलून के बाद अब मैं तुम्हारा सेवक हूं तुम्हारे लिए काम करूंगा तुम्हें ये दिख कर दो तुससा था पाबर्फुल और अब वह मॉटटल्स के लिए सबसे बड़ा खत्रा है सब इमोर्टल के लिए की क्याप चौंग सी को मारेंगी लेकिन माशलूफिं यहां से चले जाते हैं और यहां पर प्रिंस आता है क्या प्रेंस प्रत्रा कर चाहते हैं जिए को मार लेकिन प्रथ्जाव बोलते कि वो मेरा प्यार है मैं उसे कभी नहीं भूल सकता तो जी जिंग बूलती है तो मेरा क्या थे तीन sालों से तुम्हारा अंधसार कर रही हुँ तो प्रेस जाओ बोलती है कि तुम अपना टाइम वेस्ट मत करो मैं तुम्हारे प्यार को डिसर्फ नहीं करता और वो चला जाता है यहां जी जिंग बहुत जादा दुखी होती है और इधर चांग सी इन सब को बोलती है कि उसे डेमन बल्ट में नहीं रहना और वो यहां से चली जाती है पर अब हम दिख दे कि चांग सी इन मार्टल टेंपल में आ चुकी है चांग सी यहां बहुत ही गस्टे में होती है क्योंकि बिना किसी गल्दी कि उसे इतने बड़े सजा दी गई इधर मास्टर लूफे आइस प्रिसल में आते है थी गल्दी कि उसे इतने बड़े सजा दी गई इधर मास्टर लूफे आइस प्रिसल में आते है तो उन्हें पता चल जाता है कि चांग सी के साथ इन तीन सालों में क्या क्या हुआ पर वो नहीं समझ पाते हैं, वो तो तीन सालों तक आइस प्रिसल में नहीं आये थी तो आखिर चौंग सी को ये सजा किस ने दी और यहां उन्हें काफी दुख होता है, चौंग सी उतने टाइंग तक इतने दर्द में थी और अधर प्रिंस प्रिंस जा को बता दीता है, चौंग सी अवे एक डीमन बन चुकी है, वो नीलून की डाटर है और वो डीमन बल्ड में जा चुकी है, तो प्रिंस जा बोलता है कि हम उससे बात करेंगे हम उसके दोस्ते हम उसका मैंड ज़रूर चेंज करेंगे और इधर चंगसी अपने मास्टर के पैलेस में और अपने रूम में आती है और यहां वो तेकरती है कि अपनों यादों के साथ साथ वो इस जगह को भी बरबाद कर दीगी वो आग लगा दीदी है यहां पर और आप वो इम्मोर्टल बर्ड के वाखी जगहों को भी बरबाद करना चाहती है लेकिन याप प्रिंस आजाता है वो चंगसी को रोकता है बोलता है कि तुम ऐसा नहीं कर सकती हो पर चंगसी उसे बोलती है कि तुम मेरे एक अच्छी दोस्त हो इसलिए मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुचाना चाहती और वैसे भी तुम बहुत ही कमजोर हो तुम मुझसे फाइट नहीं कर सकते तो प्रिंस बोलता है भले ही मैं कमजोर हूँ और चौंगसी को बोलते हैं कि मेरे साथ बापस चलो लेकिन चौंगसी बोलते हैं कि मैं आपके पास दुबारा नहीं आउंगी और अब तुम एक डैमन बन चुकी हूं तो क्या अब आप मुझे दुबारा मारेंगे तब ही आपर बाकी मटल्स आजाते हैं और ये चौंगसी को मरने चाहते हैं लेकिन तब ही आपर सीनियर मुँ आजाते हैं और अब यहां सब को पता चल जाता है कि मुँ भी एक डैमन ही है और वो चौंगसी को बोलते हैं अगर तुम डैमन बल्ट नहीं जाना चाहती तो तु नहीं बन सकती ठांग से प्रेंश जाव को को बोलता है कि मैं तुमसे प्यार करता लेकिन चौंग से मुआइँ के साथ चली जाती यहांप लगता है ऊड़ा बन चुकी और वह भी एक चोटी बच्ची ही है तब ही तो गुस्ते में यहां उसने आग लगा दी जैफिंग को बोल तो जो जाए वह मेरी बात नहीं सुनेगी वह जिंग सिंग को अपना दोस्त मानती थी इसलिए शायद वो तुम्हारी बात सुने यह चौंग सी का मैसकल ब चौंग सी के मसकल वेपन में एक पेन को डाल दीते हैं बोलते कि अब इसे चौंग सी को दे दीना किसी को पता ना चले कि मैंने तुम्हें यह कहा है और इदर चौंग सी डेवन बल्ड में बापस आ चुकी है और बोलते कि मैं अब यहीं रहूंगी पर मुझे रहने के इन हिए मरने से पहले मेरे लिए कुछ गहाथ है कि उसने तुम से माफी माज़िये और वह सचे दिल से लिए करती थीॉटिए कि यह तुम्हारे मास्टर ने दिया है जैसे चंग जी मस्कल बैपन को ले दी है उसके सारी पावर्स बैपन में जाने लगती है और यह सब इसलिए होता है क्योंकि सीनियर गॉर्डन में गॉल्डन डाला था इससे किसी की भी पावर को खत्म किया जा सकता है और जेफिंग च चाने के लिए मेरे पास बस यह एक रास्ता था लेकिन चंग जी उसे बोलती है कि तुम तो कहते हो कि तुम मेरा फोलो करोगी पर मेरे मना करने के वावजूर्ड भी तुमने जैफिंग को मार दिया वो इनोसेंट था और अब सीनियर मों वो चंग सी के मैस्कल बैपन के सार चाहता है तुम्हारा यूस किया वह इस मैस्कल बैपन के सरीए तुम्हारी पावर्स को खत्म और इधर इमोटल बेशिकों को चंग सी ने मार दिया है वह सीरा गोट को बोलता है यह से माशलूर्ड के वजे से हुआ है और इमोटल बल्ड में सुपरवाइसर की पॉसेशन नहीं रहना चाहिए क्योंकि हम में से किसी को भी उन्पे भरोसा नहीं है वो चंग सी को कभी भी मार नहीं पाएंगे तो यह मास्टर लूफे बोलते हैं ठीक है मैं पनी पॉजिशन का छोड़ रहा हूं पर ऐसा इमोटल मैं हमेशा डैमन से फाइट करूंगा और आम लोग इसने सन को बहुत ही डाटते हैं और इदर चॉंग सी सीनियर मूँ को डैमन बलकि सबसी बड़ी पनिस्मेंट दी है वो यहां बहुत ही जादा हो चुका है तो डैमन कि वांग्यू बोलता है कि जब से तुम पैदा हुई हो तब से तुम्हें बचाने वाला मास्टर लूफ है कि तुम्हें मेरी बहुत फिक्र है और चॉंग सी मूँ को बोलता है कि मैं कभी भी तुम पर भरोसा नहीं कर सकती तुम अब एक टैमन हो अब तक तुम मेरे सीनियर मूँ थे तुम पर भरोसा करती थी और तुम मुझे वेसा नाइसली ट्रीट भी करते थे तो यहां सब उन्चाओंगा तुमारे लिए मैं तुमारे लिए सीनियर नूहीं और यहां वो चॉंग सी का खयाल रखता है और यहां वो चॉंग सी को बताता है कि वो सभी एक दूसरी को यहां नुक्सान पहुचा रह commencement उनके पास सूचने समझने की श्रक्ती नहीं है और अब वो उसे अर्थ पे लेकर जाता है और वहां की कंडिशन्स भी दिखाता है जहां लोग उसे समझकर से ड़ड़े होते हैं और यहां एक छोड़ा सा बच्छा चौंगसी से हल्थ मांगता है जो कि चौंगसी को बोलते हैं कि तुम किसी भी इनोसिन को हर्म नहीं कर सकती और सीनियर मूँ यहां चौंगसी को लेकर चले जाते हैं मास्टर लूफ इस छोड़े से बच्छे को मास्टर के इनसिन के बास लेकर आते हैं और बोलते हैं आज से आप इसके मास्टर हैं और चली जाते हैं और यह चोड़ा सबस्चा काफी क्यूट है और वहां चौंग से सीनर मुं को बोलती है भले ही मैं को डेमन हूं मैं इवल पावर्स के साथ जन्मी हूं पर मैं कभी इनोसन लोगों को हर्म नहीं कर सकती तो सीनर म उसे बोलता है कि तुम बलकुल अपने फादर नीलून की तरह हो वो भी कभी किसी इनोसन को हर्म नहीं करता था लेकिन तुम्हें सिक्स पर्ल्ड को युनाइट करना होगा तभी डेमन बल्ड में रहने वाले लोग बच पाएंगे जब तक यह छे दुनिया एक नहीं हो जा क्या करना है यह तुम्हें ही सोचना होगा पर मैं हमेशा तुम्हारा साथ हूंगा और इधर एक डेमन को दिखाया जाता है कि एपनी वाइफ के साथ है और इसकी वाइफ बहुत ही बिमार है यह पनी वाइफ को जंदा रखने के लिए आम लोगों को चुरा लेता है और देऊर को फौलो करते हैं कि मैं का का डेमन केंग अगर तुम चाहती है को इक सथनाहे यहाँ की सारे डेमन साहते तुम्हारा साथ दे तुम्हें हम सब के लिए कुछ करना होगा क्यूक्य बहले रखन के लिए दार इक दामन बना चुकी ओर तुमने अभी तक डjektा मिन्म ज 있지 है घुजा दी६ के सारे दिमस तुमारे साथ तो को सुब्लमाना उब को से तुम्हま करें को तुम्हीं थे दींगा पर इसके लिए मेरी अशर्थ है पैली तो यह कि अर्थ survey जाकर लोगों को मारना हो ताकि डृमन की दो करना चाहती हो यह नहीं नहीं पास दूसरा option है तुम्हें मुझसे शादी करनी होगी चौंग सी जान दी है कि वो किसी को हर्म नहीं कर सकती वो बोल दी कि ठीक है मैं तुमसे शादी करूंगी फांग्य उसकी तरफ उतना हाथ बढ़ाता है लेकिन चौंग सी उसे रोक दी थी और बोल दी है कि ये शादी मैं सिर देवन बल्ट के लोगों को बचाने के लिए कर रही इससे जादा कुछ नहीं तो अपना हाथ दो रखना और वो यहां से चली चाती है और इधर मास्टर लूफ है को सीनर को बताते हैं डेवन जियान अर्थ पे नर्मन लोगों को मार कर उनकी एज को चुरा रहा है हमें चल वांगी बोलता कि अब वो भी एक डेमन है तो एक डेमन की हल्प करना तो उसकी द्यूटी है और यहां जियान को पता चल चुका है कि सब ही इमोर्टल्स उसके पैलस के बाहर है उस पे हमला करने वाले हैं वो अपनी सेना को तयार करता है और अपनी वाइफ के साथ बाहर आ मार सकते हैं और अधिर सीनियर मुझ चौंगसी को बोलता है कि अब तुम्हारा जानी का वक्त हो चुका है और अब वो जियान की हेल्प के लिए बहुत जाती है और यहां चौंगसी इन सबसे फाइट कर दी है लेकिन प्रस चाओ और प्रस चौंगसी को समझाते हैं कि लटाएं जाता है कि अब अभी घुस्से में तुम्हारा डिमन बने का डिसीजन वी तुमने बस घुस्से में लिया है समझा है मुझे कितना ही इरिटेट करो, मुझे हेट करो, पर मैं यह नहीं मान सकता कि तम किसी इनोसेंट को मार सकती हो, और वो चौंग सी को बोलते हैं कि मेरे साथ वापस चलो, मैंने गोल्डन मेरे प्रोसेस पूरी तरह से सीख लिया है, मैं तम्हारी बोड़े से इवल पा लेकिन यहां सीनियर मुँ आ जाते हैं, तो चौंग सी बोलते हैं कि मुझे किसी की वे जरूरत नहीं है खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए, और यहां मास्टर लूफे पे हाट पोईसन का असर बहुत ही जादा हो चुका है, उनके भी मन में इवल पावर्स आने लगते ह अब हर हाल में चौंग सी को साथ लेकर जाना चाते हैं और उनके हाट में यहां बहुत ही जादा पेन होने लगता है, चौंग सी बोलते है कि क्या हुआ आपको, पर माशलूफे बोलते है कि तुम्हे मेरे पास चलना होगा, लेकिन सेनियर मुझ चौंग सी को लेकर चला जा मास्टेर लुफे के पास आती है और वो वो उन्हें बता दि है कि च다 सबस्वाइब Кर्णा को बढता देता है déjà युकर को युदा वांग्यु करता है चंगसी को बोलता है कि मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूँगा मुझे बता है कि तुम उससे शादी नहीं करना चाहती हो तुम मुझसे शादी करो मेरे साथ चलो चंगसी को हग करता है और बोलता है कि अगर तुम मुझसे भी शादी नहीं करना चाहती तो तुम उससे शाद करती हो लेकिन चंग्सी बोलते है कि वह मुझसे शादी कभी नहीं करेंगे और प्रस्चा को बोलते हैं कि तुम्हें यहां से चले जाना चाहिए अभी यहां पर सीनियर मुआ जाता है वह प्रस्चाओ पर तलवार से हमला कर देता है जैसे कि प्रस्चाओ बहुत ही जादा घ हमेशा उसे अपना दोस्त मानती है और उसके वज़े से आज वो इतना इंसर्ड हो चुका है और इसे के साथ चाहो को वैसे ही छोड़कर चली जाती है उसे बहुत ही दुख होता है और इधर देखते हैं कि प्रस्चाओ का च्रीटमेंट चल रहा होता है अब उनके जान अब बहुत ही बीख हो चुके हैं और प्रस्चाओ को होशा आता है तो अपने फादर को बोलता है कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था मेरी वज़े से आप अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं लेकिन कोलोन किंग बोलते हैं तुमारी मौम तुमारी आंट सब मुझे च इसे दूर रखेगा वो चौंग सी खुद को कभी हर्म नहीं करेंगा इदा मास्टर लूफे मेडिटेशन कर रहे होते हैं तो प्रेंस मास्टर लूफे को जिकाने के लिए हर कुशिश करता है और यहां उसके मास्टर केंशी बोलते हैं चौंग सी अवे डेमन हैं अगर वो मास्टर लूफे कि सिवा कोई भी चौंग सी को यह शादी करने से नहीं रोक सकता इधर चौंग सी बैदिंग के लिए तयार हो चुकी है वो सीनियर मों को बोल दी है कि अब मेरा कोई रिलेटिव नहीं है इसलिए मैं तुम्हे अपना रिलेटिव मानती हूं और यह शादी हो चुके हैं वांग्यों चॉंग सीसिजी को नियू जवन घून आनाउंस करता है और वो चौंग सी को बोलता है कि मेरे साथ चलो कि चंग सी बोलती है कि मेरा तुमसे अब कोई रिष्टा नहीं और वांगी बोलता है कि अब चंग सी मेरी वाइफ है तो ये तुम्हारे साथ नहीं जा सकती तुमाज अलूफ है वांगी को बोलते है कि इससे तुम्हारा कोई रिष्टा नहीं और उस चंगसी को हाल से लेकर चले जाते हैं और अब चंगसी बोलते कि आपने मुझे यहाँ क्यों लाया है आपको कोई हक नहीं तो माशलू फे बोलते अगर तुम वांगे उस्टे शादी करना चाहती है तो मैं तुम्हें नहीं रोखूंगा पर मुझे बताओ कि क्या तुम इस शादी से खुश हो तो चंगसी बोलती अगर मैं उस्टे शादी नहीं करूँगी तो क्या आप मुझे से शादी करेंगे और हम आशे लू फे चंगसी का किस्ट करते हैं और उस चंगसी को बोलते हैं तो उसे शादी करूगी और इसे पहले कि चौंग सी येस बोल दी वोसे किस कर देँ यह दोनों एक दूसरे के लव को एक सब्सक्राइब कर लीते हैं और मोवी समझाता कि चौंग सी ने अपने लव को सब्सक्राइब इधर जूए बोलती है आफ चार। चांग से काफे घुष होते हैं सब्सक्近ū मास्टर को बोलती है कि तूम्हें क्या लगता है प्रक्राइब फीज आफ को मास्टर नी बोलू तो वो इस वी जाओ मुझे बुला सकती है और अब चौंग सी मास्टर लूफई को बोल दिये कि अगर आप मुझे शादी करेंगे तो आपको Immortal World छोड़ना होगा क्योंकि माँ अभी भी एक ट्रमन हूँ और मुझे पता है कि आप Immortal World को कभी नहीं छोड़ेंगे आपकी duty आपके लिए सबसे पहले है लेकिन मास्टर लूफई बोल दिया कि जब तक तुम मेरे साथ हों मैं किसे भी प्रब्लम को सॉल्ट कर सकता हूँ मुझे Immortal World अभी जाना होगा पर तुम मेरा इंतसार करना इस वार जब मैं बापस आउँगा तो हम दोनों हमेश्चा के लिए साथ होंगे और इधर जियान की वाइफ चौंग सी को उसके जान बचाने के लिए थैंक्स कर दी है और इसे ऐसे गिफ्ट ये लाइफ फ्लाबर दे दी है इसे खाने के बाद कोई भी आप्मी और भी सोले साल तक जंदा रह सकता है चौंग सी बोल दिया ये अब मैं जादा दिनों तक तेमन बल्ड में नहीं रहने वाली हूँ पर फिर भी वोस का गिफ्ट एक्सेप्ट कर लेती है और इधर जूगी के हस्वन की हालत और भी सादा खराब हो चुकी है तो कभी भी मर सकता है और जब जूगी टेमन बल्ड में होती है तो यहाँ वो कुछ ये लेडिस को बात करते हुए सुनती है कि जियां की वाइफ ने चौंग सी को लाइफ लाबर दे है जिससे कोई थी आदमी 16 सालों तक जंदा रह सकता है तो जूगी चौंग सी के पास बहुत चाती है और बोलती है कि क्या तुम मुझे वो लाइफ लाबर दे सकती हो चौंग सी बोलती है मैं तुम्हें क्यों दूँ इसके लिए मैं तुम्हारे जान ले सकती हूँ पर प्रीस मुझे वो लाइफ फ्लावर दे दो और च्छांक से उसे लाइफ फ्लावर दे दे देती है और यहां जो ही अपने husband को वो लाइफ फ्लावर दे देती है और उसका husband बोलता है कि मैं एक आम आदमी हूँ मेरे लिए मरना ते है तो तुम्हारे पास ये लाइफ लावर कैसे है ये तो डेमन्स के पास होता है अब जूई उसे बता देती है कि वो एक immortal नहीं बलके एक डेमन है यहाँ उसका husband उसे थोड़ा नाराज भी होता है पर वो बोलता है कि तुम immortal हो या डेमन कोई फर्क नहीं पड़ता तुम मेरी वाइफ हो और मैं तुम से प्यार करता हूँ और वो लाइफ लावर खा लेता है और देर मास्टर लूफ है ने डिसिसन लिया है कि वो immortal वर्ड को छोड़ देंगे वो अपनी पोजिशन भी छोड़ने वाले है और अधर सेनिर मूझ चौंगसी को बताता है जिए पर मास्टर था और दोनों की साथ क्या हुआ उन दोनों की कहानी बहुत ही डर्ड़नाक है मैंने चाहता कि तुम और लूफ है दोनों ही जूई और उसकी हस्बन की तरह हो जाओ और यहां वो जूही और उसके हस्वन के ला स्टोरी सुनाता है जहां मास्टर जेवन, चूट और जेकी को अपना डिसाइपल अक्सेप्ट करते हैं और इधर इस टैवन को देखते हैं जो कि चूटी की हस्वन को यहां टार्चे करता है और बोलता है कि तुम अपने पाश्ट लाइफ को भूल चुके हो पर तुम्हें पता कि इसके बज़े से कितनों लोगों को दर्द हुआ है तुमें भी वह सब को श्याद आना चाहिए जीकी और जूही दोनों ही प्रेक्टिस करते हैं कि तुम जूही के मास्टर थे और उसे भी वह पूरे स्टोरी याद दिलाता है और यहां हम देखते हैं कि जीकी अपने मास्टर को बोलता है कि वह जूही को पसंद करता है वह से शादी करना चाहता है भाno master से बोलते हैं फिए ठीक है अगर तुम में जुई पसंद है और जुई को तुम भी पसंद आते हो तो मैं तुम दोनों की शादी करवा दूंगा तैसे भी तुम दोनों अच्छे दोस्त हो। और यहां जुही को भी पता चाल चुका है वो मास्टर को बोलती है कि उसे जीके से शादी नहीं करनी और यहां वो मास्टर को अपनी फेलिंग्स बता दी है कि वो उन्हें पसंद करती है पर यहां जीके को पता चलता है जोही ने उसे शादी करने से मना कर दिया है वो भी जाला बहुत ही दुखी होता है यहां उसे पता चल जाता है कि जोही मास्टर को लाइक करती है पर दे मास्टर तंशान किंग को बोलते हैं कि जोही जी कैसे शादी नहीं करना चाहती परियाद जी की तिंशान किंग को बताता है कि मास्टर और जुहीं एक दुसरे से प्यार करते हैं और ये सुनकर तो तिंशान किंग को काफे गुसा आता है ये दोनों मास्टर और डिसाइपल है और एक दुसरे से प्यार नहीं कर सकते और यहां तंशान किंग मास्टर जेवन को बोलते हैं कि देवन्स कभी भी हम पे हमला कर सकते हैं और तुम्हारी रिस्पोंस्पिलिटी है कि तुम इमोर्टल बल को बचाओ लेकिन तुम तो अपने ही परसनल मेटर्स में उलजे हुए हो तुम्हें क्या लगता है अगर सब को पता चलेगा कि तुम अपने ही डिस्पोंस्पिल से प्यार करते हूँ तो तुम्हारी क्या ही मिस रह चाएगी तुम्हारे रिलेशनसिप से तुम अपनी ड्यूटी भी ठीक से नहीं कर पाऊगे यहां मास्टर जिफिन तेक करते हैं तो जुई को झोड़ देंगे वो तिंस्शान कीं को बोलते हैं कि उनका और जुई का कोई रिलेशन नहीं है और यहां वो जुई को इमोर्टल बॉल्स निकालने का फैसला सुना देते हैं जुही को यहां बहुत ही दुख होता है उसके मास्टर ने उसे एक्सेप नहीं किया और यहां जीकी को और भी जादा दुख होता है कि मास्टर ने जुही का दिल तोर दिया जीकी बस जुही को खुश देखना चाहता है और यहां जुही के अस्वन को सब को शियादा चुका ह और ये डेमन बोलता है तुम्हें नहीं पता तुम्हें बचाने के लिए जूही ने कितना बड़ा सक्रिफाइस किया है और अब आगे की स्टोरे में दिखाया चाता है कि नीलों से फाइट करते हुए मास्टर जेवन ने अपना लाइफ स्टोन का यूस किया था जिसलिकि उनकी मौत हो गई जूही ने ये सब अपने आखों के सामने होते देखा वो पूरी दरस्ती तूट गई थी मास्टर जेवन ने अपने आखरे वक्त में जूही को बोला कि मुझे माफ कर दीना मैंने तुम्हारे साथ कलत किया जूही को पता चल जाता है कि मास्टर भी उससे प्यार करते थे और जूही को काफी गुसा होता है इमोर्टल्स पे क्योंकि नील उन से जेवन अकेले ही फाइट कर रहे थे अगर इमोर्टल्स चाते ही तो उन्हें बचा सकते थे और यहां डैमन किंग बांगिवाता है जो कि जूही को बोलता है अगर तुम जहाओ तो अपने मास्टर को बचा सकती हो पर उसके लिए मेरी एक सर्थ है तुम्हे डैमन बना होगा और डैमन बल्ट के लिए काम करना होगा तो जुही हर आल में ऎपने मास्टर को बचाना चाहा दी है तो अग को एकडामन बना एकसेट कर लीती है और एधे जुही ऐस डेमन को हट कर दी है तुम мало हिंए कैसी हुई मेरे हस्मण को बताने की कि मैं एक डेमन हूँ पर ये बोलता है कि तुमने उसके लिए अपना सब कुछ खो दिया पर उसे कुछ भी याद तक नहीं था आखिर कब तक तुम इसे जंदा रखोगी और इदे जोई जब अपने हस्बन के पास वापस आती है तो उसका हस्बन उसे बोलता है कि जब मुझे होश राया था तब तुमने मुझे बताया कि तुम मेरी वाइफ हो पर अब मुझे सब कुछ यादा चुका है मैं इम्मोर्टल जेवन था और तुम मेरी डिसाइपल थी मैं मास्चर जेवन दुई से बहुत ही नाराज है कि उन्हें बचाने के लिए जुई एक डेमन बनी वो जुई को बोलते है कि मुझे अकेला छोड़ दो और इधर मास्चर लूफे मास्चर केंसिन और सीनियर गॉट को बता दे हैं कि अपनी पजिशन को छोड़ रहे हैं इम्मोर्टल वर्ट को भी और इधर सीनियर मुझे चौंगसी को बोलता है अब तुम्हें जुई और इसके मास्चर के स्टोरी पता है और मैंने चाहता कि तुम और लूफे ही उस तरह हो जाओ तो दोनों साथ है पर खुश नहीं लेकिन चौंगसी बोलता है मुझे अपने वांस्टर पे भरोशा है पिसले मैं उनके पास जा रही हूँ तो सीनियर मुझे बोलता है कि मैं तुम्हें हर चीज से प्रोटेक्ट करूँगा चौंगसी उसे हग कर दी और बोल दी है तुम चिंता मत करो मैं अपना खयाल रखूँगी और मुझे बोलता है कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ और इस सीनियर गॉट काफी टेंशन में होते है मास्टर लूफ है इमोर्टल वर्ट को छोड़ कर जा रहे है तब ही यहाँ पर तिंश वा आती है जो कि सीनियर गॉट को बताती है कि मास्टर लूफ है काफी टाइम से हार्ट परिजन से इंसर्ड है और शाहिद यही एक वज़ा है कि वो अपने जसायस को कभी कंच्रोल नहीं कर पाए और वो चौंसी को पसंद करते है और उसी के लिए वो इमोर्टल वर्ट को छोड़ कर जा रहे है और यहां सीनिर को टै करते हैं यह मास्टर लूफ है कि माइंड से चौंसी की सारी यादे निकाल देंगे पर मास्टर किंसी नहीं रोकना चाहते है पर सीनिर को बोलता है कि अगर में इमोर्टल वर्ट को बचाना है तो लूफ है को वापस लाना होगा और यहाँ वो मैडिसन मास्टर किंसी को देते हैं यह मैडिसन टियर्स ओफ फैनक्स है इसके सरी किसे भी इंसान के दिमाग से जिससे वो प्यार करता है उसकी सारी यादों को मिटा दिया जाता है और यहां मास्टर किंसी मास्टर लूफे के साथ ड्रिंक कर रहे होते हैं तो ड्रिंक में ही उन्होंने उस तवा को मिला कर मास्टर लूफे को पिला दिया है और देवन किंग वां क्यों सीनियर मो को बोलता है वाखे तुमने चंगसी को जाने दिया अबने हमेशा उसका साधिया पर देखो वो तुम्हें छोड़कर चली गई लेकिन सीनियर मों बोलते हैं कि मैं बस चादा हूँ कि वो खुश रहे और उसकी खुशी लूफे ही है लेकिन डेमर किंग बोलता है पर अब तक चौंग्सी ने मेरा काम नहीं किया है उसने बापस आना होगा लेकिन सीनियर मों बोलते हैं मैं कभी भी तुम्हें चौंग्सी को हर्ट नहीं करने दूँगा और नहीं उसका गलत यूज और देखते हैं जो कि रेस्टरेंट में मास्टर लूफे का वेट कर रही है चौंग्सी यहां काफे जादा एकसाइटेड होती है और इधर सीनियर को देखते हैं मास्टर लूफे अपनी सारी यादू को भूल चुके है वह चौंग्सी को भूल चुके हैं उन्हें याद है कि उनकी एक फिमल डिसाइबल थी और वो अपने पैलेस में आते दिया आपे तिन शुआ होती है जो कि मास्टर लूफे को बताती है कि वो उनकी डिसाइबल है लेकिन यहां मास्टर को बहुत ही अजीव लग रहा होता है और अगली सुबह उसकी आखे खोलती है तब भी वो देखती है कि मास्टर नहीं आये है और इसी तरह चॉंक्सी अब दो दिनों तक मास्टर का वेट करती है यहां उसके तवित खराब होने लगती है वो बेहोश होने वाली होती है तब ही आपर सीनियर मुँ आ जाता है जोकि चॉंक्सी को बचा लेता है यहां चॉंक्सी बहुत ही साधा दुखी होती है वो मुँ को बोलती है मास्टर मुझे मिलने क्यों नहीं आये क्या हो मुझे छोड़ कर चले गए उने दोबारा मुझे छोड़ दिया लेकिन सीनियर मुझे हुसे बोलता है मुझे नहीं लगता कि लूफ़े ऐसा करेगा हो सकता है कि इमोर्टल वर्ड में उसे बहुत एम्पॉर्टन्ट काम हूँ तो चॉंक्सी बोलता है कि 56 को भूलता है तो ऐसे धिरन हो इस यह अभी एंगा धि की तुम से लाना होगा इस हर्फ के तरदा हो फो यह सुनकर शूहिए बोलbreaker कि वयँ चांकशी के साथ चाहएँगी और यहां चांक्सी डाल विन्ण कि वन्ह Olan दे दी, उसलिए मैं तुम्हार लिए ये काम कर रही हूं, तो यहाँ डेमन किंग बोलता है, मैंने सुना है, यह लूफे तुमसे मिलने नहीं नहीं आया, चौंक सी बोलती है कि यह मेरा परसनल मेडल है तो इसमें ठांग में तराओ, और अधर सीनियर गॉड सब को बताते हैं कि डेमन को पने बश्च में करना चाहते हैं, अगर उन्होंने ऐसा कर लिया, तो बहुत बड़ा डिजास्टर आ जाएगा, मैं मास्टर लूफे तै करते हैं कि वो डेमन को रोकने के लिए चाहेंगे, और यह प्रस बोलता है कि मुझे भी मास्टर के साथ जाना है, लेकिन स सिनियर गॉट मास्टर लूफे को बोलते हैं कि डेमन वल्की नियू क्यों चांक सी है, तुम्हें उसे मारना होगा, मैं मास्टर लूफे भी बोलते हैं कि वो चांक सी को मार देंगे, और यह सुनका उट्र स्चाखी हो जाता है, वो समझ जाता कि कुछ तो गरबर हुई है, मास्टर लूफे चौंग सी को नहीं मार सकते तो दिन्शुआ को बोलता है कि बताओ मास्टर लूफे चौंग सी को भूल कैसे गए तो दिन्शुआ बोलती है यह तुम्हें सीनिर गोट से पुछना चाहिए और प्रिंस बोलता है कि मुझे मास्टर लूफे से बात करना है तो मेरे मास्टर से नहीं मिल सकती है तो प्रिंस बोलता है कि तुम मास्टर लूफे की डिसाइपल नहीं हो चौंगसी मास्टर लूफे की डिसाइपल है तो दिर्शा बोलती है कि नहीं अब मैं उनकी डिसाइपल हूँ और प्रिंस यहां तैकरता है कि वो माशलूफ ही को चौंगसी के बारे में बताएगा और दिर प्रिंस जाओ को देखते है जो कि काफी दुखी होता है चौंगसी ने उसके साथ लास टाइम जो किया था और यहां उसे समझ में आता है कि चौंगसी उसे बचाना चाहती थी उस समझ आता है कि चौंगसी ने उसे खुद से दूर किया पाकि डेमन्स कभी उसे नकसान ना पहुचाएं और यहां चौंक सिन सब के साथ सीप में पहुचा दी है और यहां वो हंटेट आई डैमन से फाइट करती है उसे अपने बस में कर लेती है और उसके पास जो लॉंगेटिव हर्व है उसे वो इस स्रिंग में डाल लेती है किया सीनर मूँ और जूही खुश होते हैं कि चौंक सी काम्याब हो चुकी है उसने इतने मुस्किल काम को बड़ी ही इसली कर लिया तब ही यहां इंटरी होती है मास्टर लूफ की और उन्हें देकर चौंक सी को तो कफे कुसा था पर वो बोल दी है तुमने कहा था तुम मुझसे मिलने आओगे पर मैं वहास दुमारा इंतसार करती रह गई पर तुम नहीं आए मास्टर लूफ की नहीं सौच पाते कि चौंक सी क्या बोल रही है पर यहां वो चौंक सी को बोलते हैं क्या तुम ही डेमन क्यों हो पर यहां चौंक सी बोलते हैं कि आप मुझसे मिलने क्यों नहीं आए यहां आप मुझसे दुवारा छोड़कर जाना चाहते थे और मास्टर लूफ की नहीं जा रही हो तुम देमन क्यों हो इसलिए मैं तुमिन मारने आया हूँ तो चौंक सी बोलती है कि ठीक है अगर आप मुझे दुबारा मारना चाहते है तो मार सकते हैं और यहां मास्टर लूफे चौंक सी पे वार करते है लेकि यहां जोही आ जाती है और वो इंसर्ड हो जाती है पर जो ही बोलती है कि उसके लिए उसे life flower लाना होगा चुकि सिर्फ immortal world में ही पाया जाता है तो चौंगसी तै करती है कि वो life flower को लाएगी और इधा तेन शुरुआ को चौंगसी को एक letter देती है और बोलती है कि इसे प्रस चाओ को दे देना चौंगसी इमोर्टल वोल्ट में life flower लेने आई है और इमोर्टल को यह बात पता है तो चौंगसी को मार देंगे और इधर सीनियर मों चौंगसी को बोलता है कि वहाँ ध्यान से जाना चौंगसी यहाँ पर हफ्स को धूंड़ रही हो दिया अब यहाँ प्रस चाओ जाता है लेकिन चौंगसी यहाँ खुदी इंसाट हो चुकी है वो चौंगसी को बोलता है कि आज मैं यहाँ कुलोन किंके हैसियत से आया हूँ मुझे पता चला है कि कोई डैमेज life flower को चिराने आया है इसलिए मैं उसे रोकने आया हूँ तो चौंगसी उसे बोल दिया कि अगर तुम चाहो तो तुम मुझे मार सकते हो लेकिन जुही की जान खत्रे में मैं सर्व को जुही को दे देना तो प्रस चाओ बोलता है कि तुम जानती हो मैंने ही मुझे को आजर दिया था और अच्छा होगा कि तुम मुझे से दूर ही रहो और वो चली जाती है लेकिन आप रंस चाओ और भी दुखी हो जाता है और वो चौंगसी हर्ब लेकि जुही के पास आती है लेकिन जुही वो मैडिसन नहीं लेती है और बूलती है तुम प्लीज ये मेडिसन मेरे हस्बन को दे देना इसकी हल्प से वो कुछ और साल जंदा रह पाएगा और जुही बूलती है चौंजी को की अपना ख्याल रखना यहां जुही बहुत ही ज्यादा इंसार है कभी के इसके मौत हो सकती है तब यहां चौंजी वा और सिफ अपने हस्बन के लिए यह सब कर रही है। शोंग सी बोलते है कि उसने मेरी जान बचाने के लिए अपनी जान खत्रे में डाली है जाधियों कि वह जंदार है और यहां बंग जोई को ठीक करने की कोशिश करता है और जो करना था मैने वह कर दिया और अब इस पर ड जाते हैं और वो तंश्वासी दूर हो जाते हैं और देश चंग सी को जोई के लिए बहुत पुरा लगता है वो मू को बोल दी कि हर कोई मेरे लिए जान खत्रे में डाल रहा है और सभी लोग मुझे छोड़कर चले जाते हैं पहले अंकल फिर जिंग जिंग फिर मास्टर और मिजे नहीं रहा हैं और यहाँ यहां क्या देखाते हैं और रिख पॉलते हैं कि फदर रिखता बोलता कि करता हैं और यहां वो उसके लख़्वाटर को बस वांग्यों क्मऐन की भूता हुरते हैं एक भाव बचाना चाहते थेश लिए तुम को यूनाइट करना चाहते हैं और उनके बाद ये तुम्हारा सकना होना चाहिए और यहां वो चौंगसी को फोर्स करता है सौट की सारी पावर्स को अपने अंदर डालने के लिए मौ वांगे को बूलता है कि तुम चौंगसी को फोर्स नहीं कर सकते वो चौंगसी को रोकता ह और यहां मू काफी हर्ट हो जाता है बहुत है जादा इंजर्ड हो चुका चंगसी बोलते हैं कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था और मू चंगसी को बोलता है मैं कभी नहीं चाहूंगा कि तुम स्वाट की पावर से पस्स हो जाओ जिसकि तुम्हारे अंकल थे। और आविधर इंडल माडल बल्ग में दिखाया जाता है। प्रेंस मास्टर लूफ से मिलने आया हुता है। लिकन तिन्षवाओ से रोकती है। और यहाँ वह प्रेंस का बता दी थी है। इम्मॉर्टल गॉड ने मास्टर कंसे ने मास्टर लूफ फे को टीर्स ओफ फैनॉक से मेडिसन दी है जिससे कि वो चंक्सी को भूल गया है अगर तुम उन्हें कुछ भी याद दिलाने की कोशिश करोगे फिर भी उन्हें कुछ भी याद नहीं आएगा उन्हें बस इतना य और यहां यह देमन आखिए ऑच्छा ही हुआ कि जोहीं मर गई जिससे सुन्कर चंग्सी को बहुत ही जादा घुसा आता है और वो बोलती है अब तुम्हें भी मरना होगा और वो उसे मारने लगती है कब यहां वांग्यों आ चाता है और वो अपने पार्टनर को बोलता है कि चौंग सी को गुस्सा मत दिलाओं और चौंग सी वांगी को बोलता है तुमने तुखा था कि तुम जोई को बचा लोगी तुमने उससे उतना प्यार किया उसके लिए एक डेमन बन गये हो शायद उसे ये बात पता थी फिर भी उसने तुमसे कुछ भी नहीं बोला और यह यहां में पता चलता है कि यह डेमन कोई और नहीं बलकि चीक है त्वही जोङ से बहुत प्यार करता था और उसके साथ हमीशा रहने लिए वह बी एक डेमन बन गया और यह यहां यह यह बताता है कि चौही ने अपने लास्ट टाइम में शांग सी को बोला कि वह उसके हश् शाउंजी से हो रही थी और चौंग सी ने उन्हें मार दिया तो माशलूफ है यहां से चले जाते हैं और यह दर चौंग सी वांग्यू को बोलते हैं कि तुमने मुझसे जूट बोला हांडेड आइड डेमन के मरने के बाद सी में अर्थ का गेट खुल चुका है जिसे वहां क क्यों नहीं बताया और कैसे वह गेट बंद होगा लेकिन वांग्यू बोलता है कि मैंने वह गेट बंद करने के लिए तुमसे नहीं खुलवाया है तो चाहता हूं कि लोग मरें और यहां पे मूह भी आ जाता है तो चौंग सी उसे बोलते हैं कि तुमने भी मुझसे जूट बोला है तो मूह बोलता है कि उस गेट को ठीक करने के लिए कभी भी कोई इमोर्टल आ सकता है तो तुम्हें वहां जाने के जरूट नहीं लेकिन चौंग सी बोलते हैं कि मैंने उसे खराब किया है तो महीं उसे सुधारूंगी और चली जाती है और इदा चौंग सी गेट क करने वाले होते हैं लेकिन यहां पर प्रेंस आ जाता है वह मास्टर लूफी को रोक देता है और उन्हें मेसकल स्टोन देता है गेट को बंद करने के लिए और चौंग सी को बोलते है कि प्लीस तुम्हें से चली जाओ पर चौंग से बोल दिया है तो तुम भी एक गिल्ट चौंग सी दूसरों को हर्म नहीं करना चाहती है यहां तक कि वह तो गेट को रिपेर करना चाहती थी टीचिंग के मुझे नहीं लगता कि वह देमन बोल्ट की है लेकिन आप नील उनके जाचरह आपको इसमार देना चाहिए था लेकिन प्रस तिनसवा को रोगता और बोलत वो पहले immortal world में ही थी और उसके सामने कुछ situations आई जसके वज़े से उसे demon बनना पड़ा और वो बोड़ी नहीं है और सीनियर को प्रिंस को जाने का order दे दी और विदर मास्य लूफी तेंश्वा को बोते हैं क्या तुम चौंगसी को पहले से जानती हो मुझे उसके बारे में जानना है दुआ तेश्वा बताती है कि मैं और चौंगसी दोनों ही अर्थ पर थे और आपने हम दोनों का अपना disciple बनाया चौंगसी बहुत ही आपना चाहती थी इसलिए वह डेमंश के साथ मिल गई और यहां पर सीनिया को उटाते हैं जो कि माशलूफी को बोलते ही कि तेंश्वा सही बोल रही है और यह माशलूफी बोल दे हैं कि अगर वह मेरी डिसाइपल थी इसके पास इविल पावर्स थी यह मेरी जिम्मेतारी कि मैं उसे ठीक करता और उसे कभी भी डेमन्स के साथ मिलने नहीं देता इसका मतलब ऐसे मास्टर मैंने उसे अच्छे से च्रीट नहीं किया और अब मुझे उसे बचाना चाहिए और इधर चौंक सी मूझ को बूल दी है तुम्हें अपनी सारी पावर्स मुझे नहीं देनी चाहिए थी लेकिन मुझ बूलता है कि गेट को रिपैर करने के बज़े से हमारे सारी फावर्स खत्म हो गई थी और यहां इन दोनों के साथ डेमन्स जियान और उसके वाइफ ही है जिन्होंने सारे गलत काम जोड़ दिये और एक सिंपल लाइफ को जी रहे हैं और इन दोन चाहिए जाता है कि इम्मोर्टल्स आये होते हैं उन लोगों ने चंग्सी को हैं दिखा था और उसके साथ डेमन्स जियान और उसके वाइफ को भी यहां डेमन्स जियान और उसके वाइफ बोलते हैं कि अब वो दोनों गलत रास्ते को छोड़ चुके हैं और एक सिंपल से को दोनों को मार दियते हैं और चंगसी पूलते हैं कि इसी के पास जाती हूँ को इसे दूर हो जाता है और मौ को बोलती है कि तुम पलिस मत जोड़ कर मत जाना और मौ तै करEP करता कि दो मास्टर लूफई को छोंक दोबारा लाएंगा क्योंकि छॉंक्य के खुशीं सिर्फ मास्टर लूफई ही है और यहां मुस प्रिंस से मिलता है। और प्रिंस ऐसे बता चल जाता है कि मास्टर लूफई को सेनियर गौर्डbrand उनियर बेटर सो फेनक्स मेडिसन दी है जिससे कोई भी अपनी प्यार को भूल जाता है पर मुह यहां प्रंस को बोलता है कि इसका कोई ऐंटिडोट नहीं है पर मुझे चौंक्सी को बचाने के लिए लूफए को सब को शयात दिलाना होगा और मास्टर लूफए के पास चौंक्सी वेपन भी होता है और यहां मास्टर लूफ है को वो सारी बाते बता दी है यह किस तरह वो इमर्टल बाल्ड में आई उनके डिसाइपल बनी और इवल पावर्स होने के वज़े से उसे मार दिया गया वो भी उसे के मास्टर के हाथों द्वारा जिससे वो प्यार करती थी और उसका जम द्वारा हुआ द्वारा मास्टल लूफ है ने उस अपना डिसाइपल बनाया और द्वारा उसकी इवल पावर्स की वज़े से उसे मारने की कुशिश की और वो बहुत ही गुस्से में होती है और इन दोने के वीच फाइट भी होती है मास्टर लूफे बोलते है तुम ये जो कुछ भी बोल रही हो मुझे कुछ भी याद नहीं मुझे वेवकूप बना रही हो पर यहां मास्टर लूफी बोलता है कि मैंने जिस चंगसी को देखा है वो लोगों को बचाना चाहती थी पर तुम चंगसी नहीं हो पर वो चंगसी भी सौट से भार करते हैं पर यहां चंगसी बोलती है कि आप मुझे क्यों बूल गए अपने फिर से वही किया जो अपने पहली किया था पर हम देखते हैं चंगसी नहीं यह तो मास्टर मुझे है और यहां मास्टर मुझे बोलता है कि तुम आज भी चंगसी से प्यार करते हो मास्टर लूफी जैसे उन्हें चंगसी कामारें उनके हाट में फेइन शुरू हो जाता है और यहां उन्हें चंगसी से जुड़ी कुछ ह्यार कुछ मुमेंट्स याद आते हैं और सीनियर मुझे बोलता है कि तुम चंगसी के मास्टर हो और चंगसी को बताता है कि शायद मैंने तुम्हें डेमन बनने पर मस्पूर किया और मैं कभी नहीं चाहता था कि तुम हमेशा दुखी रहो मैं तुम्हारी खुशी तुम्हारे पास लाने गया था और यहाँ वांग्यो आता है जो कि चंगसी को बताता है कि सीनियर मौ अब मर चुका है झारोसे और किसीने नहीं बलकि तुम्हारे मास्टर लूफे इने मारा है और यहाँ चंगसी बोल दिये कि अब मास्टर को नहीं छोड़ूँगी जिस तरह मुग की जान गई है मैं उन्हें पिमार दूँगी और था मास्टर लूफ है सीनिर गॉड के पास आते है और वो उन्हें बोलते है बताएए आप लोगोंने मेरे साथ क्या किया है मैं जब भी छॉंक्सी के वारे में सोचता हूँ मेरे हाट में एक अलग सा ही बेन होता है जैमन मुझे बताया कि मैं हाट पोईसन से इंसर्ड हूँ उसने अपने जान दे दी अपने आखरी वक्त ने बोला कि मैं चॉंक्सी से प्यार करता था लेकिन मैं चॉंक्सी को भोल चुका हूँ अखिर क्या कि आप लोगोंने मेरे साथ लेकिन सीनियर कॉट बोलते तो मुझे के बातों का भरसा कैसे कर सकती हूँ वो तो एक डैमन था तो मास्टर लूफी बोलते कि अगर आप मुझे नहीं बता सकते तो कोई बात नहीं इमोर्टल बॉल्ट में बहुत से लोग यह जो मुझे बता सकते हैं और यहां पर एक इमोर्टल आकर बताता है चॉंक्सी इमोर्टल बॉल्ट आई है वो मास्टर लूफी को मारना चाहती है और यहां पर यहां पर चॉंक्सी आ चाहती है मास्टर लूफे और चंगसी के बीच राई शिरू हो जा दिया पर यहां मास्टर गिंश्रें सीनेर कोड को बताती है कि चंगसी के पास नेलून की सौर है उसकी डॉटर होने की वज़े से उसकी पावर्स और भी जादा बढ़ती जा रही है यहां तक कि लूफे भी उससे अब सामना नहीं कर सकता पर यहां मास्टर लूफे चंगसी को हरा दीते हैं तो चंगसी को बोलते हैं कि हमारे बीच पहले जो भी था मुझे इस वारे में नहीं बता और मुझे यकीन नहीं कि मैंने कभी तुम से प्यार किया होगा तो यहां चंगसी बोलते हैं चो लोग मेरे पास थे उन सब को तो तुमने मार दिया मुझे क्यों नहीं मार जाए हो ऐसे भी मैं तो नीलून की डॉटर हूँ और यहां मास्टर लूफे उससे मारने वाले होते हैं यहां पर प्रेंस और प्रेंस चाहो जाते हैं जो कि चंगसी को रहा से बचा कर ली जाते हैं चंगसी है इन दोनों को थेंक्स करती है लेकिन बोलते हैं कि तुम्हें मुझे नहीं बचाना चाहिए था मेरी वज़े से तुम्हें भी वो लोग अपना दुश्वन मानेंगी चौंक सी इन दोनों को बोल दी है कि मैं बापस टमन बल जा रही हूं यह दोनों बोलते हैं कि हम भी तम्हारे साथ चाहेंगे लेकिन वो इन दोनों को मना कर दीती है बूल दी है कि आगे से तुम दोनों कभी भी मेरी हेल्प मत करना और चली जाती है और यहाँ पता चलता है कि प्रेंस को सीनियर कॉर्ड ने इमोर्टल बॉल्ट से निकाल दिया है चौंगसे की हेल्प करने की वज़े से वेदेर कुलून की को पता चल जाता है कि प्रेंस जाओ ने चौंक सी को बचाने के लिए इमर्टल बॉल्ड के एगेंस्ट कहे हैं लेकिन फिर वो प्रेंस जाओ को कुछ ने बोलता और बोलता है कि तुम को लुण के ने किंग हो और तुमने कुछ सोच कर ये डिस्टल लिया होगा और इधार मास्टर लूफ ही अन्सवा को दुवारा बोलता है कि मुझे सच जाना है और अब मास्टर लूफ वो यहां चांक सी से जोड़े और फिर बहुत सारी मोमेंट्स याद आने लगते हैं तो वो सीनियर गॉड के पास चाते हैं और बोलते हैं कि मुझे अपनी मेमरी बापस चाहिए और आप लोगों ने मेरे साथ क्या किया वो अधी गुस्से में होते हैं सीनियर गॉड तो नहीं बताना चाहते हैं फिर भी मास्टर केंसे नहां उन्हें बता देते हैं कि मैंने और सीनियर गॉड ने मिलकर तुम्हें टियर्स ऑफ फैनक्स मेडिशन दिया है जिससे कि तुम्हारे कुछ यादे मिर्च चुकी है वाशन लूफे बोलते हैं कि मुझे इसका एंटिडोट चाहिए लेकिन सीनर गॉड बोलते है कि इसका कोई लास नहीं है और इधर देमन किंग वांग यू अपने पार्टनर को बोलता नहीं कि जिस तरह से चंक्सी की अंकल ऊचुके थे यही तरह चंक्सी भी हो चाहिए यहाँ वह अपने फादर को बोलता है कि उसे चंक्सी को बचाना है और वह चंक्सी को बचा लीता है और Immortal Word पे भी कोई ख़तरा नहीं होगा उसके फादर भी उससे जाने देते हैं और वो डैमन वल पहुँचा था और बोलता है कि मुझे चौंग्जी से मिलना है किन वांग्यू से बोलता है गर तुम्हें डैमन क्यों से मिलना है तो कुछ जूर्ल्स को फोलो करना होगा और यहाँ प्रेस जाओ को काफे टर्चर करता है और बोलता है कि अब तुम जा सकते हो उससे मिलने और यहाँ प्रेस जाओ चौंग्सी के पास आदे चौंग्सी से बोल दिये तुम्हें ये चोटे कैसी लगी और वो बताता कि ये सब वांग्यू ने किया तुम्हें चौंग्सी बोलती है आखिर तुम यहाँ क्यों आयो मैंने तुम्हें मना किया था प्रेस जाओ से हग करता है और बोलता है नहीं चाहता कि सौट से तुम कभी भी पस्टर सो जाओ तुम्हें बस रोखना चाहता हूँ और कि सारी पावर्स को कभी भी अपने अंदर मत लेना वो दुवारा चौंग्सी को बोलता है कि वो उससे प्यार करता है चौंग्सी को बोलता है कि प्लीज मेरे साथ चलो चौंग्सी से बोलती है कि मैं तुम्हेरे साथ नहीं जा सकती लेकिन मैं मैं प्रॉमिस करती हूँ, मैं कभी भी सौट की पावर्स को अपने अंदर नहीं लूँगी और अब प्रंस जाओ जा रहा होता है, यह वांग्यू के पार्टनर यहां उससे हार्ट पोरिजन से इंसर्ट कर दीती है और वो प्रंस जाओ को एहसास करवा दी है, तो वो चौंग्सी से प्यार करता है अगर वो माशलूफे को मार दी तो चौंग्सी उसकी हो जाएगी इस जाओ यहां खुद को कंट्रोल करना चाहता है और हार्ट परसन का सरुस पे बहुत ही जादा हो चुका है और इदा माशलूफे अर्थ पे उसी रेस्टरंट में होते हैं तो हैं उन्हें चौंग्सी से चुड़े और फिर मोमिंट्स ध्याद आते हैं उनके हाट में पेन भी होने लगता है और अब वो उसी इमोटल से मिलता है जिसकी जान चौंग्सी ने बचाई थी और वो इमोटल बोलता है कि चौंग्सी आपके साथ नहीं है और माशलूफे बोलते हैं मुझे बताओ कि चौंग्सी रफसे मेरे साथ थी चौंग्सी आखिर कैसी इनसान है वो इमोटल बताता है चौंग्सी बहुत ही काइंड है वो हमेशा सद्की हेल्प करती थी लेकिन उसके पास इविल पावर्स थे वो आपकी डिसाइपल थी और आपने उन्हें हर बार हर खतेर से बचाया था लेकिन इम्मोर्टल बॉल को बचाने के लिए आपने चंगसी को मार भी दिया था और इस लिए चंगसी को दिखते हैं जो कि विशंग च्री के पास है वो अपनी विश्वैल को धूझ रही हो दिया आपर मास्टर लूफ है आ जाते हैं जो जो कि उसके विश्वैल उससे दीते हैं सुर चंगसी उन्हें बोल ती हैं कि तुम यहां क्या कर रहे हो? और मास्टर लूप ये चांगसी को बताते हैं कि उन्हें अहसास हो चुका है कि वो उससे प्यार करते हैं पर उनके सारी यादे मिठ चुकी है उन्हें टियर्स अफ फैनक्स मैदिशन दिया गया है और उसका कोई भी एंटीडोट नहीं है और चंगसी को बोलते हैं मैं चाहता हूं कि تم मेरे पास दुवारा आजाओ अगर तु मेरे पास रहोगी तो मेरी सारी यादे भी पापस आचाएंगी और चंगसी बोलती है उन्हें यादों में कुछ भी खास नहीं था वो सिर्फ दर्द से भरी थी मारे लिए अच्छा है कि तुम उसे भूल चुके हो और मैं तुम्हारे साथ दुवारा कभी नहीं आऊंगी तुम से प्यार नहीं करती मास्टर बोलते हैं क्या तुम मुझसे नफरत करती हो तुम से जंग से बोलते हैं मैं तुम से नहीं ख़त से नफरत करती हू क्योंकि मैंने हमेशा तुम पे ट्रस्ट किया महारे लिए कितना असान है तुम सब कुछ भूल चुके हो और तुम गिल्टे भी नहीं हो और मेरे साथ जो हुआ उसका क्या मैंने अपने कितने दोस्तों को खो दिया वैसे भी मैंने सबको हमेश्चा परिशानी में डाला है अब मैं तुम्हें और परिशान नहीं करूंगी और वो जाने लगती है लेकिन मास्टर उसे हग करते हैं और बोलते हैं कि प्लीस मत जाओ तुम तुबारा पहले की तरह साथ रहेंगे और चॉंक से उन्हें बոल दिया कि तुम हाट पॉसट से इंजर्ड हूँ जब तुम ठीक हो जाओगे तब तुम्हें आहसास हो चालेगा कि तुम क्या कर जाया हो और वो नहीं बूल दिया कि मैं तुम्हें कि लास्ट टाइम मास्टर बोल रही हूं वो प्रेंस जाओ के बोलती है कि तुम यहां से चले जाओ मुझे तुम्हारी कोई सरुवत नहीं लिकिन प्रेंस जाओ उससे हग करता है और बोलता है मैं हमेशा तुम्हेरे साथ ही रहूँगा नहीं कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें छोड़ कर नहीं जाओंगा अधर प्रेंस को देखते हैं जिसके पास मस्टर किंसेन आते हैं और वो मस्टर को बताता है कि वो मस्टर लूफे की सारी यादों को बापस लाना चाहता है इसलिए वो मैंस्टिकल माउंटेन पर जा रहा है इधर प्रंस चाओ एक इमोर्टल को फखड़ कर लाता है चौंक सी के पास बोलता है कि तुम इसे सासा दे सकती हो इसने तुम्हें बहुत ही परिशान किया है लेकिन चौंक सी बोलते है कि भला मैं इसे क्यों मारू तो ये इमोर्टल बोलता है कि तुम डैमन हो मची बनने की एक्टिंग क्यों कर रही हो पर यह सुनकर प्रेंस जाओ से मौटल को मार ही देता है और चॉंगसी हाँ उसमे काफे गुसा होती है और वो तैय करते हैं कि उसे प्रेंस जाओ को तही ठीक करना ही है गर तुम उसे प्रेंस जाको को खिलाओगी तो उसके अंदर से जितने भी इविल पावर से वो बाहर आ चाहेंगी और वो पहले जैसा हो चाहेगा और इधर प्रेंस को देखते हैं जो कि इस बर्ट को मार कर उसका बलड लेना चाहता है अब यह एक आदमी आ जाता है और इन दोनों की फाइट होती है और अब यह आदमी उसे बताता है यह अगर उसे फैनक्स का बलड चाहिए उसे जोरंग फ्रूट लाना होगा इसके बदले में यह वर्ट उसे बलड दे देगा पर यह आदमी बोलता है कि जोरंग फ्रूट की रखवाली करने वाला जो पक्षी है वो लोगों की स्प्रिट को खा जाता है इस तक कोई भी आदमी उहां से जोरंग फ्रूट नहीं ला पाया है तो तुम एक बार सोच लो और यहाँ प्रेंस बोलता है कि वो जैस से प्यार करता है उसकी खुशी के लिए वो कुछ भी कर सकता है और अब प्रेंस मास्टर किंसी की दे हुए मैडिसन खा लेता है जिसे कि अब उसे कोई नहीं देख सकता वो यहाँ से जोरंग फ्रूट ले लेता है और अब इस आदमी को देता है अब पताता है कि यह खुद भी एक फैनक्स है अपना थोड़ा सा ब्लयड यह प्रेंस को दे देता है इसे पाकर प्रेंस काँफे खुश था और यह फैनक्स प्रेंस को वो जोरंग फ्रूट बापस कर दीता है बोलता है कि मैं तो बस तुम्हारा टेस्ट ले रहा था ताकि ये बलड किसी गलत हाथों में ना जाए और इधर चंगसी भी मसकल ट्री के पास जो रंग फूट के लिए बहुत जाती है लेकिन यहाँ सॉयलेटिंग बर्ड उसके विच फाइट शुरू हो जाती है चंगसी को यहाँ एहसास होता है उसके सारे पावर्स को यह सॉयलेटिंग बर्ड खीचे जा रहा है और देर प्रंस देखता कि कोई सॉयलेटिंग बर्ड से फाइट कर रहा है और वो आकर देखता है यह तो चंगसी है वो चौंगसी को बचाता है और खुद उस स्वाले रिंग वर्ड से फाइट करता है और वर्ड हार मान कर वहां से चला जाता है लेकिन प्रेंस यहां काफी ज़्यादा गायल हो चुका है चौंगसी उसे बोलते हैं तुम्हें मेरी वज़े से प्रेंजान खत्रे में नहीं डालनी चाहिए थी लेकिन प्रेंस बोलता है कि मैं तुम्हें यहां देखकर खुश हूँ चौंगसी उसे बताती है कि वो जोरंग फ्रूट लेने आई थी तो प्रेंस बोलता है हम उसके लिए दूसरा ले लेंगे पर चांगसी देखती है कि प्रेंस भी बहुत जादा इंसर्ट हो चुका है उसे इस फ्रूट के जादा जरूरत है कि प्रेंस उस फ्रूट को नहीं लेता और यहाँ फ्रूट के एसर से चौंगसी की इविल पावर्स धीरे धीरे उसकी वाड़े से खत्म होने लगती है उसे बहुत है जादा पेन हो रहा होता है प्रेंस चाउजों की खुद वे इंसाद है और चौंगसी को संभालता है और यहाँ उसके आखों में साफ दिखता है कि वो चौंगसी से कितना प्यार करता है वो खुश है कि चौंगसी अब ठीक हो जाएगी और इदे सीनियर गूट मास्टर लूफई का चेक अप करते हैं मास्टर लूफई अभी भी हाट पोईजन से इंसाद है लिकिन मास्टर लूफई बोलता है कि वो अपना इलास ठून लेंगे और प्रिंस जाओ को बहुत सारे इमोर्टल्स ने पक्रा हुआ है कुलोन किंग भी आचाद है और इते सबी इमोर्टल्स बात कर रहे होते हैं डेवन किंग वांग्यू डेवन क्यून चौंग सी ऐसे डाल रहा है कि वो सौट की सारी पाबर्स को अपने अंदर ले ले लिए अगर ऐसा हो गया चौंग सी सबसे जादा पाबर्फिल बन जाएगी और वो सिक्स फल को यूनाइट कर देगी और उसके बाद वांग्यू चौंग सी का यूज कर पूरी दुनिया को दवाह कर देगी वो इस पूरी दुनिया पे रास करना चाहता है मैं उसे हर हाल में रूखना होगा बरते मास्टर लुफी मास्टर किंसी को बोलते हैं कि अगर उन्होंने चंगसी को रुक लिया हो ता चौंगसी क भी वी देमन क्यों नहीं बनती लेकिन मास्टर किंशन बोलता है कि तुम खुद को दोशी मत बनाओ किरे पास एक तरीका है चौंगसी को रुकने का मैं तो पता ही है चौंगसी की मदर सूजी एक इमोर्टल थी और उसने नीलून से शादी की इसने अस्तनिया को बचाने के लिए अपने हस्वे नीलून को मार दिया खुद भी मर गई अगर तुम चाहो तुम अपनी और चौंगसी की रिलेशनसिप के जरिये चौंगसी को कन्वेंस कर सकते हो कि वो सौट की फार्वर्स को अपने अंदर ना ले और अगर वो ना माने तो उसे मार दो और मास्टर लूफी बोलते तुम मुझे इतना घटिया सुझाफ कैसे दे सकते हो तुम ही का लगता है कि मैं चौंगसी को मारूंगा मैं खुद उसके साथ मर चाऊंगा और किसी को उसे हर्ट नहीं करने दूँगा इधर प्रेंस देखता है कि चौंगसी की इवल स्पृट्स तो कम हो रही है तो चौंगसी उठा कर ले जाता है और यह जो नील उनके शौड है उसे वो खाई में फेक देता है अभी यहां पर प्रेंस जाओ आजाता है प्रेंस को बोलता है कि चौंगसी को मुझे सौब तो प्रेंस बोलता है कि ऐसा नहीं हो सकता तुम एक डेमन हो चौंगसी अब बिल्कुल ठीक हो चुकी है अब यह एक डेमन नहीं है और इधर मास्टर लूफे को प्रेंस का मैसस मलता है चौंगसी उसके पास है वो मैसकल मांटेन पे है इधर प्रेंस जाओ प्रेंस को होट करता है और चौंक्सी को उससे ले लेता है मैंस्टर को मास्टर के पास ही रहने दूगा प्रिंस को बोलता है कि प्लीज तुम्हां से चले जाओ और अब मास्टर को बोलता है कि सारी इबल स्परिट से खत्म हो चुगी है वो बिल्कुल ठीक है वह एक डामैन नहीं है जिकिकी ओर्ड मैदिसन का एंटीडोट फैनेक्स ब्लड देता है बोलता है यह आखरी चीछे जो मैंने चौंगसी के लिए किया है तो आपके यादे बापस आ जाएंगी और वो बोलता है कि मैं चौंगसी को आपको सौप रहा हूं उसका खयाल रखेगा और यहां प्रेंस जाओ काफी अंज करके बापस आने लगती है ऐसे चौंगसी उन से मिली कि रिसाइपल बनी उन्होंने चौंगसी को मारा और दोवारा अगले जण में उसे अपना ही डिसाइपल बनाया उन्हें उनसे प्यार हुआ हुआ उसे शादी के लिए प्रपोस किया उनकी पूरी मैमोरी बापस को दोनों को दिखाए हैं कि यह हम दोनों का घर है यहाँ चांग सिकों फुझी करते हैं दोनों एक दुस्टे के साथ बहुत ही खोश कुल कोने लुगों की तरहें चीते को देखते हैं योकि नेल की सौट्ड को दोबारा हचल कर लीगा जिसी कि प्रिंस ने खाई में फेक दिया था और इधर प्रिंस जाओ वांक्यू को बोलता कि अब मैं तुम्हारे साथ नहीं रहने वाला मैं चौंग्यू के लिए तुम्हारे साथ था तब चौंग्यू ही यहाँ नहीं है तो मैं जा रहा हूँ और वो चला चाता है वांग्यू की पार्टनर उसे रुखना चाहा दी है लेकिन वांग्यू से बोलता कि उसे जाने दो वैसे भी वोब हमारे किसी काम का नहीं और है वांक्यू अपनी पार्टनर को बूलता है कि मुझे इस दुनिया पे रास करना है जिसके लिए इन सिक्स फॉल्ड्स को युनाइट करना होगा और ये काम सर्फ चॉंक्सी कर सकती है क्योंकि वो निल उनकी डॉडर है और मुझे हर हाल में उसे पापस डैमन बॉल्ड लाना होगा तो उसके पार्टनर बोल दी कि चॉंक्सी की तो एवल पावर सब खत्म हो चुकी है तो भला हुआ डैमन बल्ड है क्यों आएगी आपके पास तो वांक्य बोलता है जोरुग फ्रूट खाने के वज़े से चॉंक्सी की बोड़ी से कुछ पल के लिए उसकी पावर्स खत्म होई है उसके जो एवल प्रिथ है अभी भी उसके पास है दुवारा डैमन बन सकती है और इसके लिए हमें कुछ ऐसा करना होगा जिससे चॉंक्सी अपना कंट्रोल खो दे और इधर मास्टर लूफ है चॉंक्सी को उसका मस्कल वेपन दे देते हैं इसे पाकर चॉंक्सी भी खुश हो दी है और यहां चॉंक्सी सोच रही होते कि उसने इपने मस्कल वेपन का कभी भी नहीं यूस नहीं कर पाई यहां चॉंक्सी का खुद पर से कंट्रोल खोने लगता है उसके इवल पावर्स दुवारा रिस्टोर होने लगती है मास्टर लूफे आजाते है वोसे रोकना चाहते है और चॉंक्सी उने बूलते कि मेरे पास मत आना दुवारा चॉंक्सी खुद पर काभू पादी है मास्टर उससे हग करते हैं और बोलते हैं मतमें दुवारा कभी भी डैमन नहीं बननी दूंगा वो यहाँ चंकसी को सला दीते हैं और मास्टर लूफे इम्मोर्टल भल्ट में होते हैं मास्टर कंसें से पूछते हैं कि प्रिंसप कैसा है मास्टर बताते हैं बहुत ही जादा इंजर्ड है रेवी भी जिन्दा है अब उसे मुझ से जादा तुम पे भरुसा है और मास्टर किंसिन बोलते हैं कि चौंक सी अब कैसी है तो मास्टर लूफे बताते हैं उसे सोरिंग फ्रूट के असर से चौंक सी के इवल पावर्स तो उसके कंट्रोल में हैं लेकिन उसे जर से खातन करने के लिए मुझे गॉल्जन मिरर प्रोसस को पूरा करना होगा और यह लूफे को हार्ट वैसन का एंटेडोत देते हैं और मास्टर लूफे वावावास आते तो चौंक सी उन्हें हग कर दी बूलते हैं कि मैं डर गई थी मुझे लगा आप दुबारा मुझे छोड़कर चले गए लेकिन मास्टर लूफे बोलते हैं मैंने तुम्रा लिए नोट चोड़ा था। तुम्हें वह नोट नहीं मिला। मैं तुम्हार लिए गिफ्ट वे लाया हूं। उनके लिए पेस्ट्रेस लाए होते हैं। इन्हें देखकर चंग सी काफी खुश थी। वो मास्टर को केस्ट करती है। यह दोनों यहां पर साथ होते हैं। तो चानक से मास्टर लूफवें हाट पॉजण का एंडी डोट लेते हैं। और वो चंग सी को बोलते हैं। यह तुम से सच में प्यार करता हूं। यह हाट पॉज़न का सर नहीं है। और नेक्स्ट मॉर्निंग के दोनों साथ में को कि करते हैं। यह मास्टर लूफवें को प्रंस सच से मार दिया तो कवे आइस प्रिसन में कैद कर दिया। अब तो उसके पास इविल पावर्स भी नहीं है। तो तुम्हेर लिए आसान होगा उसे मारना। लूफ है बोलते हैं। कि मैं चंग सी से प्यार करता हूं। मुझे यह प्रूब करने की जरूवत नहीं है। तु तो यहां मास्टर लूफ ही बोलते हैं कि यह चंग सी अस्पेशली तुम्हें लिए नहीं बैशारे को यहां बुरा लग जाता है। चंग सी मास्टर को रोगती है। मास्टर देखते हैं कि उसके हाथों पे खरूच होगता है। चंग सी बोलती है कि यह शायद कुकिंग के के लिए बूल दिया कि मैं और मास्टर दोनों साथ ही कुकिंग कर रहे थे आतकि यह सारा फूर्ट तो उन्होंने ही बनाया है वस उनकी हेल्प कर रही थी और प्रस जाओ बोलता है कि अब मुझे यह खाना नहीं खाना और चला जाता है इदर चंग सी मास्टर को बूल दिया क हृष चाओ से जैलिस हो रहे थे तो मासर बोलते ही बाला मैं क्यू जैलिस होंगा मुझे पता है कि तुम मुझे प्यार कर दी हो और प्रस जाओ सिर्फ तुम्हारा एक अच्छा दोस्त है और आफज़ चंख सी बोल दियें कि मुझे प्रस जाओ के लिए बहुत बुरा ल नहीं करनी कई संग्स करते हैं कि यह मेरा अंसर करते हैं और आव चंक्सी के आख्के खुल दिया थे कि पूरा ते और यह पेंग ड्रेस हुए हुँदि यह मास्टर से लिइन के साथ हम दोनों पहले से हमेर हैं तो मास्टर बोल दे हैं, हाँ मैंने तुम्हें अपनी वाइफ माना है, पर हमारी वेडिंग समनी अभी तक नहीं हुई है, और वो दवारा चंग सी को प्रपोस करते हैं और बोलते हैं क्या तो मुझे शादी करोगी, चंग से भी उन्हें हा करती है, और धर प्रिंस चाओ या रहोगी, वैसे ही मेरी चॉइस है कि मैं अब डेमानी बना रहूंगा, और यहां प्राश्टा को काफे दुख हो था कि चंग सी की लाइफ में उसकी कोई जगह नहीं है, और इतर मास्टर लूप है और चंग सी को देखते हैं, इन दोनों की वेडिंग समनी कंप्लीट हो क्योंकि कुलून किंग की तवियत काफे जादा खड़ाब होती है, वो उनका ट्रीटमेंट कर दी है, और बोलते हैं कि मुझे यकीन है कि प्रंस चाओ एक दिन बापस ज़रूर आजाएंगे, तभी यहां पर एक इमोर्टल आकर बता दी है, डेमन किंग वांकियू ने कुल बोलते हैं कि अपना खायल रखना मैं जल्दी बापस आजाओंगा, इस सब को बोलते हैं कि वो कोदे डेमन बोल जाएंगे, उन सारे डिसाइपल्स को बापस लाने के लिए, और इधर प्रंस जाओ चॉंक इससे मिलने आता है, और बेना मिले है जा रहा होता है, तो चॉंक तो फॉलती है कि मेरे साथ चलो, लेकिन वो देखता है कि मास्टर लुफ एर चंग्जी के शादी हो चुकी है, तो चंग्छी को बोलता है की अब तम्हारे ही साधी हो चुकी है, तो मेरे साथ रहना अच्छा नहीं है तुमारे लिए, और एक से दबारा बोलता है कि अतना रखना और चला जाता है यहां तेंश्वा यह सब देख रही होती है अपने मन में ही चांग्सी को बोल दी है आखिर कार तुमने मास्टर से शादी कर ली तुम इंस सब को डिसर्व नहीं करती हो मैं तुम से यह सारी चीज़े छीन लूगी अभी यहां चांग्सी का अपने आ कि अगर तुम प्रैंस जाओ का बापस लाना चाहादी हो उसका मेरे पास एक तरीका है देगी जीजी बोलती है फ्रता चांग्सी को छड़कर आने के लिए कभी नहीं तैयार होगा तंश्वा बोलते है कि उसे मारने का और सुल वाइंडिंग थ्रेड ये एक लोता हत्यार है जिससे तुम चौंग सी को मार सकती हो सौल वाइंडिंग थ्रेड से चौंग सी की सौल पूरी तरह से खत्म हो जाएगी और उसकी मौत हो जाएगी और उसके मौत के बाद प्रिशा तुम्हारे पास वापस चला आएगा और तिनसे उसे बताती है कि सोल वाइंडिंग थ्रेड इम्मोर्टल टेम्पल में है तुम्हें वहाँ से उसे चुराना होगा क्योंकि सीनियर गॉड और बाकी इम्मोर्टल्स तुम्हें इसके परमिशन नहीं देंगे चीजी बोलती है लेकिन इन सब के करने के बाद अगर सबको पता चला तो वो था हमें पनिश करेंगे तो तिन्श्रा बोलती है कि चंगसी एक डेमन है और डेमन को मारने के लिए उम्हें कोई पनिश नहीं करेगा और अगर तुम्हें तब भी डड़ लग रहा है तो तुम सिर्फ मुझे वो सोल वाइनिंग थ्रेड ला कर दो चंगसी को मारने की रिस्पोंसिबिलिटी मैं लूँगी और यहां जीजी इमोर्टल टेमपल से सोल वाइनिंग थ्रेड चुरा लेती है इधर मास्टर लूफई इमोर्टल्स को बचाने के लिए जमनबल पहुच आते हैं लेकिन वांग्यू बोलता है कि अगर तुम्हें इमोर्टल डिसाइपल्स को बचाना है तुम्हें चंगसी को मुझे सौपना होगा और इधर जीजी चंगसी के पास बहुच आती है वो चंगसी का हाथ पकरती और बूलती है प्रिंस जाओ को मुझे बापस लटा दू लेकिन चंगसी बूलती है ये उसका खुद का फैसला है कि वो डेमन बल्ट में रहेगा मैं इसमें तुमारी कोई हल्प नहीं कर सकती हूँ और यहां जीजी सौल बाइंडिक थ्रेट का यूस करती है और चंगसी को भी पता चल जाता है कि जीजी ने उसे धूखा दिया है अभी यहां पर तिन्शुआ जाती है और चंगसी समच जाती है कि यह सब इन दोने मिलकर किया है और यहां चंगसी की बोड़ी पुरी तरह से कैद हो जाती है तिन्साह से बूल दिया कि तुम यहीं डिसर्ब करती हो और अब तुम्हें कोई नहीं बचा सकता यहां तक कि तुम्हारे मास्टर भी नहीं और इधर मास्टर लूफी वांक्यों को बोलते है कि वो चंगसी को कभी भी उन्हें नहीं सोपेंगे और इधर जीजी भागशा दी है तिन्साह अपने पावर्स का यूस कर दी और सॉयल वांडिंग थ्रेट की बचे से चंगसी की सोल ब्रॉक हो जाती है यहाँ एक जोड़ार धमाका होता है और चंगसी की मौत हो जाती है पर इसके एसर से तिन्सावी थोड़ी अंसवर्स हो जाती है तब ही यहाँ प्रिंस जाओ जाता है वो चंगसी की हालत देख कर शॉक हो जाता है यहाँ चंगसी अपने आखरी वक्त में उसे बोलते हैं कि प्लीस मुझे बचा लो मुझे जंदा रहना है तो प्रेंस जाओ से प्रॉमिस करता है कि वो हर हाल में उसके जान बचाएगा और दर प्रेंस जाओ डामिन किंग वांग्यू के पास आता है वो बोलता है कि चंगसी को बचा लो वांग्य बोलता है कि चंग सी ने कभी भी मेरी हयल्प नहीं की तो बहला मैं उसे क्यों बचाऊँ अगर तुम उसे बचाना चाहते हो तुम्हें मुझसे भीख मांगनी होगी प्रंस जो उसके समने छग चाता है और वांगी बोलता है ठीक है मैं इसके जान बचाओंगा और अधर मास्टर लूफी बापास लटकर आते हैं तो वो इस सब देख लेते हैं यहां पर उन्हें स्वल वाइनिंग थ्रेड भी दिख चाता है तो तिंश्वा को बोलता है कि बता तुमने चौंग सी के साथ क्या किया तो तिंश्वा बोलते है कि चौंग सी अब मर चुकी है अब तुम कुछ भी नहीं कर सकते तुमने हमेशा चौंग सी की बज़े से मुझे इगनोर किया है चंग्यू चंग्यू को बोलता है कि तुम्हें लूफे ने दुवारा मारा ये तीसरी वार है जब उसने तुम्हें मारा है लेकिन चंग्यू बोलता है कि मास्टर ने मुसे नहीं मारा बलकि तेंशुआ और जीजी ने और तुम्हें सिर्फ मैं ही बचा सकता हूँ और तुम्हें प्रामिस करना होगा कि इस पर तुम मेरा कहना मानोगी मैं जो चाहूँगा तुम्हों करोगी चांग से उसे प्रामिस करती है और अब वांगी बोलता है कि तुम्हें अपनी जान बचाने के लिए सौध की पावर्स को खुद के अंदर लेना होगा यह एक आखरी जरिया है तुम्हारी जान बचाने का यहाँ चौंगसी याद करती कि उसके अंकल ने प्रंस जाओने उसके मास्टर ने सब ने उसे मना किया था सौध की पावर्स को कभी भी नहीं अपनाई की लेकिन अब अब चान बचाने के लिए वो खुद को सेक्रिफास करने को तयार हो जाती वो यहाँ सौध की पावर्स को अपना लीती है और सौध की पावर्स ने चौंगसी को पुरी तरह से पसेस कर लिया है और इसे के साथ चौंगसी अब केस्टियल डेमन बन चुकी है जो कि सबसे जादा पावरफुल होता है चौंगसी की पावर्स अब पहले से बहुत जादा बढ़ चुकी है और इधर सीनियर गॉड और तंशान किंग को पता चल जाता है चौंगसी ने सौट को अपना लिया है और अब वो अपने फादर नील उनसे भी जादा पावरफुल बन चुकी है तो यहाँ पर जीजी आ जाती है तो सीनियर गॉड को बोलते हैं कि मुझे माफ कर दीजे मैंने सौल वाइंडिंग थ्रेट का यूज किया चौंगसी पे पर यह मैं जान उसकर नहीं करना चाहती थी मैं बस प्रिंस जाओ को बापस लाना चाहती थी पर इस सब में मेरी हिल्प की तिर्शु आने सीनियर गॉड को बोलते हैं कि तुमने कोई गलत काम नहीं किया है वो वे एक डैमन थी और उसे मार कर तुमने तो अच्छा किया तो सीनियर गॉड को बोलते हैं कि आप इसके गलती को छुपा नहीं सकते इसने Soul Winding Threat को चुराया और Chung Si को मारा है इसे साजा मैं खुद दूँगा तो Senior God बोलते हैं अखिर इसके गल्थी क्या है तो Master Luffy बोलते हैं Chung Si ने पनी सारी Evil Powers को छोड़ दिया था Earth पे एक Normal Life ची रही थी इसके पास कोई Powers नहीं थी ना ही वो किसी को नुकसान पहुचा रही थी इम्मोर्टल बल्ड के रूल के एकॉडिंग ये गलत है ना किसी गलती के किसी को मारना तो Senior God बोलते हैं कि तुम जीसी को नुकसान नहीं पहुचा सकते तुम्हें उसे पनिश नहीं करने दूँगा तो Master Luffy बोलते हैं कि देखता हूं मुझे कौन रुकता है वो बोलते हैं कि तिन्स्वा को मैंने इम्मोर्टल प्रिसन में डाल दिया है क्योंकि इन दोनों ने मिलकर चंगसी को मारा है और Senior God इसे रुकना चाहते हैं Master Luffy उन पे भी हमला करते हैं और वो बोलते हैं कि मैं आप लोगों को नुकसान नहीं पहुचा सकता और यहां Master Luffy बोलते हैं कि चंगसी मेरी वाइफ है मैं उससे प्यार करता हूं अगर वो मर गई तो मैं जिन्दा नहीं रहूंगा मैं भी मर जाऊंगा और अब आप लोगों के तैक करना है अगर आपको डेमन्स से फाइट करने के लिए मेरी सरुष है तो कोई चंगसी को नुकसान नहीं पहुचाएगा और वो यहां से गुसे में चले जाते हैं और दिर प्रंस चाओ काफे गुसे में होता हूँ उस जीसी पे हाथ उठाने वाला होता है लेकिन तभी उसके फादर कोलोन के इंगा जाते हैं तो कि प्रंस चाओ को रोक लेता और बोलता है कि मैं तो मैं जीसी को नुकसान नहीं पहुचाने दूँगा और अगर अब तुम इमोर्टल बर्ड नहीं आ सकते हो तो आज से तो मेरे बेटे नहीं हो अगर कभी भी डेवन्स और इमोर्टल्स के विच फाइट हो दिया मुझसे उमीद मत करना कि मैं तुम्हारे पिता होने की वज़े से तुम्हें छोड़ दूँगा और वो चले जाते हैं अप्रस जा को काफी दुख होता क्योंकि उसकी पूरी लाइफ को इमोर्टल्स नहीं परबात किया है तो वांग्यू से बोलता कि ये फैसला अच्छा है ऐसे भी अब तुम्हें केस्टियल डेमन बन चुकी हो यहां वांग्यू एक और्टनर्य आपने को हर्ट करता है चौंक से उसे बोल दिये ये डेमन्स की लड़ाई इमोर्टल्स के साथ है तो मुझे तुमसे एक प्रामिस चाहिए ये अर्थ पे रहने वाले इनोसिन प्यूपल को तुम कभी हर्ट नहीं करोगे तुम वांग्यू बोलता है कि आज भी तुम काइंट हाटेड हो चलो मैं तुम्हारा ये डिसेजन मान लेता हूँ तुम्हें याद दो है ना मैंने तुम्हारे जान बचाई है तुम्हें मेरे लिए सक्स वर्ट को यूनाइट करना होगा तुम्हारे फादर शादे थे जिस तरह इमोर्टल्स को सम्मान दिया जाता है उसी तरह डिमन्स को भी सम्मान दिया जाए इसलिए वो सक्स वर्ट को यूनाइट करना चाहते थे और वहाँ चौंग सी वांगे को बोलते हैं बताओ मेरे फादर ने तु सक्स वर्ट को यूनाइट करने की कुशिश की थी उनकी मौत कैसे हुई आखिर उन्हें किसने मारा तो वांगे बताता है कि तुम्हारे फादर को तुम्हारे मदर सूसी ने मारा चौंग सी बोलते हैं ऐसा कैसे हो सकता है रहने तो सुना था कि वो दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे वाँगे बोलता है कि ये बात तो सच है विकिन तुम्हारी मदर एक इमोर्टल थी तुम्हारे फादर से बहुत प्यार करती थी पर इमोर्टल बोल्ट को बचाने के लिए उन्हे तुम्हारे फादर को मारना पड़ा और अभी तर दिखाया जाता है चंगसी के पेरेंस को सूसी और नील उनके और उनके साथ चंगसी भी है तो सब साथ में काफी खुशते हैं यहां पर बांक्यू भी होता है और यहां चंगसी के पेरेंस उसे बोलते हैं तब ही यहां पर एक बढ़ आता है इसे कि च recurring nud कर्दी कर्ती है और तरर पता चता है कि मास्टर लूफ हे ठाउन वान्क को ठोब चॉंटर के पास से बहुत हैं घ्रत सेד रहे होते हैं चाहिए होसेकर काफी खुर चुछ होते हैं पर चाहिए कि हमारा मिलना शायद किस मत में ही नहीं हमारा थी तह मैं में पर बारह एक टम बंद गई तुम देमन्स के साथ और उस वक्त में सिर्फ रहूंगी और इसलिए यहीं पर मैं हम दोनों का रिष्टा खत्म कर रही हूं लेकिन मास्टर लूफ है उसे हग करते हैं कि कल क्या होने वाला हम नहीं जानते हैं इसलिए मैं चाहता हूं कि आज तुम सिर्फ मेरी वाइप बन कर मेरे स जोंगी चांकसी बलती है मैं लास्ट टाम आपको बूलना जाहती हूं जा मास्टर उसे फॉरेट पे किस्त करते और बोलते। मैं हमेश्ण छा तुमसे प्यार करूंगा मांस्टर के आँखों में आग्ड़ा होते हैं वह शांकसी को रोखना बढ़को मास्टर के साथ li Surv जो और वो बोलते हैं कि वो अपनी ड्यूटी अच्छे से करेंगे और वो इस वार गॉल्डन मेर प्रोसेस का युद चॉंक्सी पर करेंगे लागे इसकी इविल बृत खत्म हो जाए प्रिया इम्मॉर्टल्स डिसेसन लेते हैं वो चॉंक्सी को सिक्स बॉल्ट को युनाइट न उने सी से ड्रेस्टिंग सॉयल उच्छ रा लिया है और वांगी बोलता है कि आप बहुत देर हो चुकी तुम सब नहीं बच सकते इधर अर्थ पे सभी लोगों को पता है कि इम्मॉर्टल्स और डेवन्स के बीच फैंकर फाइट होनी वाली है सब लोग घबरा रहे हैं उस सब्सक्राइब करना चाहते हैं लेकिन मास्टर से डुकना चाहते हैं जैसे अपना ब्लट सील पे डाल दी है यहां एक गेट ओपन होता है जिससे कि बहुत सारे डैमन्स यहांने लगते हैं सीनियर कॉट को भी पता चल जाता है चौंग से ने मेश्कल सीट का यूज किया है वो मास्टर केंसन को बोलते हैं मैं हर रहाल में सिक्स वर्ल्ड मांटेन और मेस्कल पर्टल को बचाना होगा यह दोनों डिस्ट्रोई होगे तो यह सारी दुनिया खत्म हो जाएगी और इससे पहले कि चौंग सी सारे डैमन्स को ओर्डर दे मैस्कल पर्टल और सिक्स वर्ल मास्टर ने अपनी सौर्ट तो खुद की तरफ मोड़ा हुआ है इसका मतलब कि वो चाहकर भी चौंग सी को नहीं मार सकते पर अब मास्टर लूफे के मौत हो जाएगी और यहां चौंग सी मास्टर को बोलते हैं और मास्टर चौंग सी को बोलते हैं अब सब कुछ ठीक हो मास्टर लूफे की मौत हो जाती है और इसी के साथ सिक्स फल्ड मांटें डिस्ट्रोई होने लगता है रगट बोलते हैं किसी भी तरह से इसे रोकना होगा यहां प्रस जाओ चौंग सी को बचाने के लिए मैंसकल पॉर्टल में जाने वाला होता है पर उसके फादर उसे र प्रस जाओ को यहां बहुत दुख होता है उसने फादर को खूदिया और इधर चौंग सी देखते हैं कि वह अपने मास्टर के पैलस में है और यहां मास्टर भी उसके पास होते हैं और चौंग सी कुछ भी नहीं समझ पाती है कि अभी क्या हुआ हुआ मास्टर से बोलते ह चौंग सी मैसकल पॉर्टल में है यहां प्रेंस भी मैसकल पॉर्टल में चला जाता है बोलता है कि उसने हमेशा चौंग सी से प्यार किया और वो अपने इमोर्टल होने की डूटी कभी नहीं भूलेगा वो भी अपने सारे स्प्रिश्वल पावर्स का यूज करता है मैसकल पॉर्टल को रिकवा करने के लिए और इसी के साथ प्रेंस के भी मौत हो जा दी है मास्टर केंसिन और प्रेंस जाओ दोनों ही दुखी होते हैं और यहां मास्टर लूफे चंगसी को बोल दे हैं मौत के लिए तुम्हें गिल्टी फिल नहीं करना हो चाहिए साथ यही हमारी किसमत थी पर अब चंगसी बोल दे हैं अब मुझे इस दन्या को बरबाद नहीं करना और ना ही किसी नई दुनिया को बनाना है क्योंकि आप उसमें मेरे साथ नहीं होंगे और यहां मास्चर लूफ है चंगसी को बोलते हैं तुम्हें सिख्सवल माांटेन और मस्कल पर्डल को बचाना होगा तुम्हें मेरे लिए ये करना होगा मैं चाहता हूं कि मेरी जग़ा अब तुम लोगों को प्रोटेक्ट करो पर चंग सी बोलते हैं कि मैं तक टेमारू में ऐसा नहीं कर सकती तो मास्टर सी बोलते हैं कि तुम्हारी सारी इवल प्रिथ अफ खत्म हो चुकी है और अब तुम सिर्फ एक इम्मॉर्टल हो और ऑब यहां चौंग सी आती है मास्टर केसिनेर प्रिथ समझ चाते हैं कि चौंग सी की बूल प्रिथ आफ खत्म हो चुकी है और यहां प्रिथ जाओ, मास्टर केसिन को बोलता है कि मैं दुबारा से इम्मॉर्टल बॉल्ट को जoign करना चाहता हूं तब ही यहाँ पर वांग्यू आ चाहता है वो चौंग्सी को बोलता है कि तुम दुवारा काइंड हाटिट बन चुकी हो पर तुम्हें याद है तुमने मुझसे प्रामिस किया था यहाँ पता चलता है कि वांग्यू आ तो डेमन वॉल्ड में एक्जिस्ट करता है और ना ही वाइड है तो चौंग्सी को रेस्टिंग सोयल दे देता है और बोलता है मैं सिक्स वर्ड मांटेन को डिस्ट्रोई करना चाहता हूं पर अब मैं चाहता हूं कि तुम बस टेमन्स और इमोर्डल्स के वीच के जो दूरी हैं से खत्म कर दो तो इसलिए मैं यह रेस्टिंग स तुम्हारा जन्म इसी के लिए हुआ था और यहां चौंग्सी वांग्यू को भी उसी डेमन गेट के अंदर भेज़ दीती है जहां से वह आया है और यहां माशा किंसन को बोलती है कि वह मैसकल सीट को डिस्ट्रोई कर रही है ताकि दुवारा कोई डेमन्स को समन ना कर सके और अब जब कि सब कुछ ठीक हो चुका है तो प्रत चाओ शौंग्सी को बोलता है कि अब तुम्हारे पास इविल बृत नहीं है तुम भी इम्मोर्टल बल्ट को जोईन कर लो पर शौंग्सी बोलती है कि नहीं मैंने मास्टर से प्रामिस किया था कि मैं उनके बदले इस सौनिया को बचाओंगी तो मैंने कर दिया और अब मैं उनके पास चाह रही हूं शौंग्सी मस्कल पॉर्टल में चली जा दिया उसकी सोल अविस सौड में है कि हमेशा मैंस कल पॉर्टल को प्रोटेक्ट करेगी प्रस चाओ कि आखों में आसू होता है तो कि चौंग्सी हम इस स्टोरी सुनाई जा रही होती है इसे उसने एक डमन होंकर बेस दुनिया को बचाया मास्टर लूफ है और उसका प्यार अमर है और यहां पर हम दिखते हैं मास्टर लूफ है और चंग्सी भी होते हैं जो कि एक और डिनरी कपल है जो कि उन दोनों का दवारा जन्म लेकिन वो एक वेगर है और यहां मास्टर लूफ है और चंग्सी को देखती है और उनके तरफ भागती है और यहां बाकी वेगर्स उसे परिशान करते हैं और इस पूरे इमोर्टल वर्ल्ट के सिम्मेदारी है और आज भी अपने दोस्तों सबसे अच्छी डिसाइबल प् प्रूश को इस य Πɛंग्सी को याद कर दा और उनके नहीं जॅकत है इंद्वर प्यार कर दियों को किस्मत न को सभारा मिलाया जंई हूने बूत इस टीरी में बहुत सारी लोगों ने पने फार्स के लिए इस दुनिया को बचाने के लिए अपनी जान दी तो कईयों ने प पॉर्टल्स और गोड्स ने फॉर्स और प्यार होनों का कैसे डील किया और इसे के साथ ये स्टोरी खतम हो जाती है इसे इंट्रेस्टिंग ड्रामा को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए विडियो को लाइक करना ना भूले थैंक्स पूर बाच्छिंग इसे एक और इंट्रेस्टिंग हार टॉस्टिंग ड्रामा के साथ